इसी बड़ी बूमिका में रहे और मौझूदा दोर में भी वैसे ही प्रोजेक्ट किये गए। और अब विकास के धारा बही है। ये उन किसानों की जीत है जिने किसान सम्मान निधी मिल रहा है। और तमाम सारी योजनाओं की और कारेकरताओं के अथक परिश्रम की जीत है। सरकार आई थी, एक कॉर्परेट मुख्यमंतरी मिला था, जिसने ना धूल देखी थी, ना धूप देखी थी, ना किसान देखा था, ना पसीना देखा था, सिरफ चुनाओं चुनाओं में दिखाई देते थे। और बहुत हैरानी भी नहीं और योगी मुझे लगता है जनता को जिस प्रकार का आज मैंडेट आ रहा है। अधिपदेश में वो सत्ता के लोब के लिए आना चाहते हैं, उसके जन्मानस को नहीं जानते, उसकी तासीर को नहीं जानते, आप देखी ना प्रियंका गांधी आई थी अभी प्रचार करनी के, गौलियर चंबल नहीं बोल पाई, चंबा-चंबा कर रही थी प्रचार के तो ये मूल अंतर है कि एक स्थानी कनेक्शन और प्रत्यक विप्टी का हार जीत होगी, पर जिस प्रकार से… जनप्रते ने दिये हैं तो पचास पतिशत का आरक्षन है लोकल बोडिस के चुनाओं में, पंच, सरपंच, अद्देक्ष, नगर निकम अद्देक्ष, महापौर, पार्षद, सदस्य, ये महिलाएं हैं, और सत्ता छोड़िये, संगठन में भी भारती जनता पार्टी 33 पत हैं, इस पर मितुन जी भी है हमारे साथ, मितुन जी वो बात, जो भी हम मैजिक वाल में देख रहे होंगे, आपने भी देखा होगा, जहां से भारत जोड़ो, यातरा गुजरी, वहाँ पर 20 सीटों का फायदा, जो बिग गंस की, खुद तो वो सीट हार गए, लेकिन आसप पर्टी को शरम आती है, ये मानने में के शबराद सिंग चोहान जी, इनके मुख्य मंतरी पत्के दावेदार होंगे, आज तक भारती जिनता नहीं पार्टी नहीं मान पारी है, अभी जिकर किया गया है कि महिलाओं का साक्षरता रेट बढ़ गया है, तो इसलिए आपके उ हो जाती है, तो ठीक है आपने भारत जोड़ो यातरा की बात की, एक राज जोर है जिसमें भारत जोड़ो यातरा गई थी, वहाँ प्रचन बहुमत से जीते हैं, ठीक है, आज हम लोगों के साथ यदि जो रुजहान में आगर हमें बहुमत नहीं दिखाए दे रहा है, अग पचास से जादा लोगों की मौते हो, यह सब जन्ता के दिमाग में दर्ज है, वह मध्यप्रदेश जिसको लगातार मध्यप्रदेश में महिला क्या चार्मन नमबर एक पर बनाये रहा है, वह भी दर्ज है, मध्यप्रदेश के ग्रहमंतरी से पूछो के बलात कार क्यों हो सने लियु पर कारवाई कर रहे हैं, उसे पूछोआ पर अपरन हो रहे हैं, इसे पूछो को मडर क्यों हो रहे हैं, तो किय स Megops के लिवाट की make mi Marx, में सनातन की बात करते हैं, तो ये कुछ बात हैं जो जंता के सामने हमें ले करके जानी होंगी हम ले करके जाएंगे और मुझे यकीन है कि आने वाले समय में चलिए ठीक है आपने भी बात रखी और अब सीधा चलते हैं हमारे सायोगी सुधीर दिखशित हमारे साथ जुड़े हुए हमारे ब्यूरो चीफ और उनके साथ केंद्रे मंत्री जोतिरा दित्य सिंधिया है। ये जीत आप जैसे हर मध्यप्रदेश के नागरिक के आशिरवायत के आधार पर हो पाया है। पराजित नहीं हो सकता। और आज दुबारा वो पून रूप से परचलित हो पाया है। जो लोग इल्जाम लगाते थे, जो लोग गालियां देते थे, जो लोग अनाप शनाप आरोप लगाते थे, उन सब के मुँ बंद करने का काम। शिवराज सिंग चोहान, जोतरायत सिंध्या या बीडी शर्मा जी को करने की ज़रूत नहीं पड़ी, वो प्रदेश की जनता ने बन कर दी। और जो लोग यहां आकर परिवार की उपर लांचन लगाने का नाम काम करते थे, मैंने तवी का था उस समय में ट्विटर पे, कि इसका जवाब गौलियर चंबल की जनता दे देगी, और जो लोग कद की बात करते थे, उनको अपना कद गौलियर चंबल की जनता ने दिखा लगातार अतक परिश्रव आपने किया, मैं भी आपके साथ जब हलिकॉप्टर में गया था तो मैं देख रहा था कि अतक दोरे आप कर रहे थे और बहुत तेजी के साथ आपको इतनी जल्दी होती थी कि कैसे किस तरह जनता से मिलना है, अपनी बात रखना है, अगले देश के लिए नहीं, लेकिन देश के लिए, और यतिशोक्ती नहीं होगी अगर मैं कहूं, केवल मध्यपदेश के लिए नहीं, देश के लिए नहीं, लेकिन विश्व के लिए, आज विश्व सर्य के नित्यत्व के रूप में वो आज उभर के आए हैं, जहां पूरा सरूप आज ये नतीजह आपाया है स्तानिय स्तर पर हमारे बीजेपी का एक एक कारेकरता जिसने अथक प्रयास किया है हमारे बीजेपी पार्टी के हमारे अध्यक्ष बीडी शर्मा जी और सबसे महत्पून हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहां जी ज कॉंग्रेस बिल्कुल सही कहती थी और कॉंग्रेस को जवाब भी मिल गया बहुत बहुत दन्यवाद यह थे कंद्रे मंत्री जोतरा देट सिंधिया जिनका यह कहना था कि लगातार को प्रदेश के भविश्य को लेकर जो बाते हो रही थी उसको लेकर विजेपी ने थाबि मामले पर बाचीत करने के लिए जोतरा देति सिंधिया को आप सुन रहे थे और इस बीच एक बड़ी खबार रहली से मंत्री गोपाल भारगव जीत गए है बारतिय जनता पार्टी के यहाँ पर 72,041 वोटों से बारी जीत यहाँ पर हुई है दिमनी से केंद्रे मंत्री नर सेंद्र सिंग तोमर और यहाँ पर गोड़ा डोंगरी से बीजेपी की जीत हुई है राइपूर लिए चलेंगे हमारे सहुगे अभिशेक लगातार वहाँ पर मौझूद है बाचीत का सिलसला उनके साथ भी आगे बढ़ाएंगे अभिशेक अभी चुकी जो रिजल्ट था वो अब और क्लियर होने लगाया और इस क्लेरिटी में और क्या कुछ नजर आ रहा है आप इस वकत कहां पर रहें और क्या कुछ है हमारे दरशकों के लिए अपडेट अलगता भी आवाज नहीं पहुच पारी है, बीच ये बड़ी खबर है, आप लगातार हम दर्शकों को बता रहें, आस्वा मंत्री गोपाल भारगफ जीत गए है, एक बड़ा चेहरा है, नरेंदर सिंग तोमर दिमनी से, जहां बहुत बबाल हुआ था, इलेक्शन के टाइम पर आपको याद होगा, पत्राव तक वहाँ पर हुआ था, लेकिन जीत हुई है, नरेंदर सिंग तोमर की, बिल्कुँ लॉर, जब शुरुआती रोजान सामने आए थे, तो उस वक्त नरेंदर सिंग तोमर कुछ बोटों से पीछे चल रहे थे, तो बहुत माइने निकाले जाने लगेते इस बात के, बहुत सी चर्चाई भी हो रही थी, और सीधा, सीधा आब आपको लिए चलते हैं, हमारे साथ जुड गए हैं, इस वक्त, अब विशेख हमारे से होगी जुड गए है, ब्रिजमोन अगरवाल जी, आवाज मिल पा रही है, बहुत बदाई सर, कुछ यहां पर बदलाव हो गया, जो आप दावा कर रहे थे, वो सही सावित होता दिखाई दे रहा है, यही मिश्य क्रुप से हमने दावा किया था, कि भारती जनता पार्टी इस परस्ट बहुमत में आएगी, सरकार बनाएगी, और भारती जनता पार्टी लगब 55 सीटों पर आगे है, और मुझे लगता एकाज सीट बढ़ सकती है, कम नहीं होगी, और भारती जनता पार्टी इस परस्ट बहुमत के साथ में सरकार में आएगी, जनता ने भुपेश बगेल की भश्पाचारी, अन्याई, अत्याचारी, माफिया सरकार को उसके उपर में बुल्ड जोजर मॉडल को UPKCM योगी आदितनाज सब के बीच में ले गए, लेकिन 36 गर में कौन से ऐसे मुद्धे रहे, जो हावी रहे, जो आपको लगता है कि BJP के लिए को बहुत बड़ा ब्रेक्ट्रू जिनके कारण हुआ, जिसका जिकर आपने चुनावी मैदान में किया? देखे, 36 गर में पहली कोई ऐसी सरकार होगी, जो पब्लिक एक्षेकर को नुकसान पहुचा कर अपना जेद भरने का काम करे, मुख्यमंती अपने जेद भरने का काम करे, सराब में घोटाला, कोईले में घोटाला, जंगल में घोटाला, जमीन में घोटाला, डियमेप में पिएस्सी में युवाओं के भविस्ति के साथ में अन्याय किया गया धान में घोटाला और मोदी जी ने जो गैरेंटी दी कि हम महिराओं को बारा हजार रुपए साल का देंगे किसानों का धान 21 कुंटल 31 सो रुपए में खरी देंगे जो अत्रिक्त पैसा है वो एक मुस्त हम देंगे दो साल का बचा हुआ बोनस हम देंगे महिराओं को 500 रुपए में गैस का कनेक्शन देंगे लड़की पैदा होगी तो हम डेले लाख रुपए देंगे और विकास के रास्ते पर ले जाएंगे कि केंडरी की सरकार ने 21 लाख लोगों के लिए यहाँ पर प्रधानमंत्री आवास दिया पर अंतु भुबेज बगेल जी ने 16 लाख ग्रामीन और 5 लाख सहरी आवास छील लिए और इन सब मुद्दों को की बीजेपी की सरकार बनेगी तो सब को प्रधानमंत्री आवास दिया जाएगा इन सब मुद्दों को लेकर जंता ने बीजेपी को मेंड़ दिया है और कांग्रेस का सफाया किया 36 गर के 4 चिनारी नर्वा गर्वा गर्वा बारी कहां रह गया अगरवाल साथ ये नर्वा गर्वा गर्वा बारी जो गर्वा है वो सरकों पर है गर्वा जो है वो कांग्रेस के घर में पहुँच गया है और यो बाड़ी है वो भृष्टाचार की भेट कर गई है और नर्वा सूप गया है इन चारों को जंता ने नकार दिया क्योंकि तो गाउं गाउं में लोग देख रहे थे इसमें कितना भृष्टाचार हो रहा है खाली इसकी प्रचार प्रसार हो रहा है इसले काम कुछ भी नहीं हो रहा है और जाते जाते ब्रिज मोहन जी क्या मोधी फैक्टर चला है याँ पर क्योंकि अब पुर्जोर आवाज जो बीजेपी खेमिस से आ रही है वो यही कि मोधी जीत की ग्यारेंटी एक अकेला सब पर बारी निश्यत रूप से मोधी फैक्टर क्यला है मोधी जी सिर्फ हिंदुस्तान के नेता नहीं पूरे विश्व के नेता है और मोधी जी जो कहते हैं वो करते हैं और इसने मोधी जी की गरेंटियों पर वियाँ चत्तिसगर की जनता ने विश्वास किया है और वीजेपी को पर मेंड़िया है यह चोटा सा सवाल सर सीम कौन होगा रमन सिंग पर भरोसर आएगा पार्टी का इसके बारे में केंडी नित्य तो तै करेगा केंडी नित्य तो जो तै करेगा उसको सब सिकार करेंगे बहुत शुक्रिया सर आपका जुड़ने के लिए और बहुत बहुत बदाई एक बार फिर से 36 गड़ में आप लोगों ने यहाँ पर वो कर दिखाया जिसके बारे में बार-बार आप दावा करे थे अलाकि कॉंग्रेस पार्टी भी अभी डौर में बनी हुई है और लगातार जो रुजहान है वो अप परिणाम के तरफ जा रहे लेकिन देख रहा हूं में कि वो आकड़े उतना क्लोज आते हुए दिखाये नहीं दे रहे हैं सा बिलकुल और लगातार यह मा कवरे जा रही है पल पल अपडेट आप तक पहुँचा रहे हैं आकड़े नतीजे सबसे पहले ब्रेकिंग यहीं पर आपको मिलेगी कहीं मत जाईएगा मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी केलाश विजय बरगी है कुछ के रहे हैं इतनी बड़ी जीत हों कि यह तो मुझे भी कलपना नहीं थी क्योंकि शत्तिजगर के लोग बोल रहे थे कि अच्छे टक्कर है हम जीतेंगे पर इतनी बड़ी जीत हों कि गलपना नहीं थी और यह सब मोदी जी का कमाल है अभी शाह जी के रणली थी और नड़ा जी की संगठन की पूरी प्रेश इंदोर में तो क्लीन स्विप करती हुँ नजर आ रहे हैं वो तो मालूम था मैं पहले दिन से कह रहा था यह दिन फार्म बरा था उस दिन मैंने कहा था कि नो सीट जीतेंगे इसकी जवाबदारी मे पहले कर दिया था वीडियो जनरल इज डगले साथ मतले सुप्तार निवीज एटीन इंदोर और बड़े ख़बर धर्म जैगर में कॉंग्रस की जीत हुई है एक और सीट कॉंग्रस के खाते में धर्म जैगर से लाल जीत सिंग राटिया जीत गए हैं तो एके करके अपडे में जो नतीजे आए मध्य प्रदेश में कोई एंटी इंकम्बेंसी जैसा नजर नहीं आया कैलाश विजय बर्गी कुछ केरों इतना बड़ा उला इतनी बड़ी जीत होगी यह तो मुझे भी कलपना नहीं थी क्योंकि 37 के लोग बोल रहे थे कि अच्छे टक्कर हम अब मोदी जी का कमाल है अभी शाह जी के रणली थी और नड़ा जी की संगठन की पूरी प्रेश इंदोर में तो क्लीन स्विप करती हूं नजर आ रहे हैं वो तो मालूम था मैं पहले दिन से कह रहा था जिस इन फार्म बरा था उस दिन मैंने कहा था कि नो सीट जीतेंगे इसकी जवाबदारी मेरी बी नो सीट जीतेंगे इसकी जवाबदारी खुद बीज़ेपी राश्टी महासचुछशु क्लाधियो बर्गी के उन्ने कहा था कि नो सीट जो है वह वो बीज़ेपी जीतने वाली है और उन्हों। कि 150 का दावा उन्होंने पहले कर दिया था वीडियो जनलेश डगलेश साथ मतलेश उत्रा निव्जेटीन इंदोर और बड़े ख़बर धर्म जैगर में कॉंग्रस की जीत हुई है एक और सीट कॉंग्रस के खाते में धर्म जैगर से लाल जीत सिंग राठिया जीत गए है तो एके करके अपडेट्स आपके सामने आ रहे हैं खाते गाओं से कॉंग्रस के दीपक जोशी थार गए है एक और बीजेपी की सीट सूरे मैथिल जी हमारे साथे सूरे मैथिल जी अब कहा जा रहा है मोधी मतलब जीत की गयारंटी चातिस गड़ में जो नतीजे आए मध्य प्रदेश में कोई अंटी इंकम्बेंसी जैसा नजर नहीं आया यह सब मोधी जी का कमाल है अब चाहा जी के रण नटा जी की संगठन की पूरी प्रदीश है इन दोर में तो क्लिन स्विप करती हुँ नजर आरहे वो तो मालूम था मैं पहले दिन से किरा रहा था जिए दिन फ़ांब बहरा है उस दिन मैंने कहा था गे नो सीट जितेंगे इसके जवाबदारी मेरी बहीं। अर बढ़े खावर धर्म जैगर में कॉंग्रस के जीत हुई है। एक और सीट कॉंगरस के खाते में धर्म जैगर से लाल जीट सिंग राटिया जीत गए हैं, तो एक एक करके अपडेट्स आपके सामने आ रहे हैं, खाते गाहों से कॉंग्रेस के दीपक जोशी हार गए हैं एक और बीजेपी की सीट, सूरे मैठिल जी अब कहा जा रहा है, मोधी मतलब जीत की ग्यारंटी, इतनी बड़ी जीत होगी, ये तो मुझे भी कलपना नहीं थी, क्योंकि शत्तिसगर के लोग बोल रहे थी कि अच्छे टक्कर है हम जीतेंगे, पर इतनी बड़ी जीत होगी कलपना नहीं थी, और ये सब मोधी जी का कमाल है, अभी शाह जी के रणनी थी और नड़ा जी की उन्हें थी, और नहीं थी, एक सो पचास का नावा उन्होंने पहले कर दिया था, वीडियो चनलेल, इस डगलेस साथ मित्लेश उत्तार निवस्टेइन इंदॉर। और बड़े खबार धर्म जैगर में कॉंग्रस की जीत हुई है एक और सीट कॉंग्रस के खाते में धर्म जैगर से लाल जीत सिंग राटिया जीत गए है तो एक एक करके अपडेट्स आपके सामने आ रहे हैं खाते गाउं से कॉंग्रेस के दीपक जोशी हार गाए है एक और बीजेपी की सीट सूरे मैथिल जी हमारे साथे सूरे मैथिल जी अब कहा जा रहा है मोधी मतलब जीत की ग्यारंटी 36 गड़ में जो नतीजे आए मध्य प्रदेश में कोई अंटी इंकम्बेंसी जैसा नजर नहीं आया केलाश विजय बरगी है कुछ कहरे हूं इतनी बड़ी जीत होगी ये तो मुझे भी कलपना नहीं थी क्योंकि 37 गड़ के लोग बोल रहे थी कि अच्छे टक्कर है हम जीतेंगे इतनी बड़ी जीतों के कलपना नहीं थी और ये सब मोधी जी का कमाल है अभी शाह जी के रणनी थी और नड़ा जी के संगठन की पूरी प्रेश इन दोर में तो क्लीन स्विप करती हूं नजर आ रहे है वो तो मालूम था और बड़ी ख़बर धर्म जैगर में कॉंग्रस की जीत हुई है एक और सीट कॉंग्रस के खाते में धर्म जैगर से लाल जीत सिंग राठिया जीत गए है तो एके करके अपडेट्स आपके सामने आ रहे हैं खाते गाउं से कॉंग्रस के दीपक जोशी हार गए है एक और बीजेपी की सीट सूरे मैथिल जी हमारे साथे सूरे मैथिल जी अब कहा जा रहा है मोधी मतलब जीत की गयारंटी इंदोर में तो क्लीन स्विप करती हुँ नजर आ रहे हैं वो तो मालूम था और बड़े ख़बर धर्म जैगर में कॉंग्रस की जीत हुई है एक और सीट कॉंग्रस के खाते में धर्म जैगर से लाल जीत सिंग राठिया जीत गए है तो एके करके अपडेट्स आपके सामने आ रहे हैं खाते गाउं से कॉंग्रस के दीपक जोशी हार गए है एक और बीजेपी किसी सूरे मैथिल जी हमारे साथे सूरे मैथिल जी अब कहा जा रहा है मोधी मतलब जीत की गयारेंटी 36 गड़ में जो नतीजे आए मध्य प्रदेश में कोई अंटी इंकम्मेंसी चीज़ एमपी में प्रचंड जीत की ओर बीजेपी आप तक 170 से ज्यादा सीटों पर बढ़ाद रुजानों में सरस्ट सीटों पर सिम्टी कॉंग्रेस बुद्दी से सीम शिवराद जीते 37 गर्मे भी बीजेपी की लहर 50 से ज्यादा सीटों पर बीजेपी आगे राजनाद गाओं से रमन सिंग जीते दिल्ली के बीजेपी ओफिस में मनेगा जीत का जश्न शाम चे बजे भाजपा करे ले जाएंगे पधार मंत्री मोदी कारेकरताओं को करेंगे संबुद जीत के जश्न में डूबे बीजेपी कारकरता दिल्ली दफ्तर में जम कर आतिश बाजी बोपाल में महिलाओं ने सीएम शिवराच का किया अभी नंदन शाजापुर में चुनाओ परिनाम के बाद बवाल हंगामा कर रहे लोगों ने की पत्थर बाजी पुलिस पिल छोड़े आसू गैस की गोड़िद चुनाओ मतलब न्यूज जेटीन मतगरणा के दिन दिग्जो ने जताया न्यूज जेटीन पर भरुसा CM शिवराज सिंधिया नरेन सिंग तोमर सहेद कई नेताओं ने देखा चैनल तो एक बाद फिर से आपका स्वागत है आप देख रहे हैं न्यूज एटीन मद्रदेश 36 गर और न्यूज एटीन लगातार आपको दिखा रहा है मतगर्ना से जुड़ी हुई हर एक अपडेट सबसे पहले कहां हो रहा है जश्न कहां उतर गए हैं चेहरे वो तस्वीर भी आपको न्यूज एटीन नेटवर्क दिखा रहा है और लगातार दिगज भी चाहे वो सीम शिवराज हो सिंधिया हो ननिस सिंग तो मर हो न्यूज एटीन पर ही अपनी निगाहे बनाए हुए हैं क्योंकि चुड़ाओ मतलब न्यूज एटीन ये एक तो 62 सीटे रुज़ानों में काफी बड़ा निफरेंस है ये तब ने पहला नतीजा न्यूज एटीन पर तो चुनाओ मतलब न्यूज एटीन और इसलिए हम आपको कह रहे हैं नाट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित बिलकुल लगता कवरेट जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुज़ान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिज़र्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्ध प्रदेश उमद्गला की दस बड़ी बात हैं बुधरी से सीएम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्ध प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीग पर बीजेपी की बढ़त नज़र आ रही है बुदरी से C.M. शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमन ने जीत हासिल की बुरान पुर से जीती हैं अर्चना चितनिस, ये मत गरना की बरी बाते होशंगाबाद से सीता सरंश्रमा ने जीत हासिल की है काँघ्गज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर, ये एक बड़ा फैक्टर, 36 गर की दुफबात है, 36 गर में 54 सीटो पर बीजेपी की बलहत है, प्लचंद बहुमत की ओ, 36 गर में भी बीजेपी है अपड़ा सीटापूर से मंत्रिया मचीद भगत आ रहे हैं, कोंडा गाउं से मोहन मरकाम हा ने देखे, बड़े इस चेहरों ने इस राम पर हार हासल की है, राजनन्द गाउं से लेकिन डॉक्टर अमन सेंग को मिली है, जीत, बिलहां से धरम लाल कौशिक आ गे हैं बिलकुल और अमभी का पूर से जिपटी सीएम टीय सिंग्डेयों पीछे चल रहे है, बहुत बली कबर पाटन से सीएम भूपेश बगेर आगे हैं, जीत के और है वो राम पूर से ननकी राम कबर पीछे चल रहे हैं, दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से साहू भी पीछे चल रहे हैं ये एक बड़े फेक्टर है जो आपको दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह रहा है कितना किसका आख़रा सुमिद बिल्कुल राहूल गांधी यहाँ पर टाटा बाइबा करते हुए 33 सीट है एक अनिक एक हाथ में सीट है चल रही है 33 पर कॉंग्रेस है और एक पर अन्य चपपन सीटों पर चपपन इंच कसीना यहां भी आ चुका है 41 पर बीजेपी आगे है 15 जीट चुकी है टोटल 56 सीटों पर बीजेपी यहाँ पर आगे बरती हुई नजरारी है राहूल गांधी का कटाउट आपको नजराएगा 33 सीटों पर कॉंग्रेस यहाँ पर आगे है एक अन्य जी और हमारे साथ तमाम खास पैमान जुड़े हुए हैं कॉंग्रेस से बीजेपी से भी लगातार हम जो नतीजे आ रहे हैं उन पर विश्टेशन कर रहे हैं जानने की कोशिच करें नेहा बग्गा जी सब बता दीजिए मध्यप्रदेश की इतनी बड़ी जीत और 36 गड़ में इतना बड़ा उलटते क्या वाकई उम्मीद थी देखे एक बात तो जनता ने तीनों ही राज्यों में इस पश्ट कर दिया है कि मोधी की गैरेंटी की भी गैरेंटी है और जिस प्रकार से भारती जनता पार्टी जन जन की भावनाओं का ध्यान रखती है जिस प्रकार से योजनाओं का लाब अंतिम पंक्तियों बैठे हु बदाई देना चाहती हूँ कि उन्होंने जिस प्रकार से परिश्रम किया है आज वो फलीवूत होता हुआ दिख रहा है बाजपा जो कैडर बेस्ट ऑगनाइजेशन है आज उसका कैडर जो परिश्रम करता है वो जमीन पर दिखाई दे रहा है और निशित तोर पर जो यातरा भारती जनता पाटी ने इन राज्यों में चलाई है जब जब सत्ता में रही है जनता ने उस पर मोहर लगाने का काम किया है और तमाम सारी आप योजना है देखिए चाहे आयुशमान प्रदानमंतरी की आयुशमान भारत योजना हो प्रदानमंतरी आवास हो किसान सम्मान दी हो, अन्न की योजना हो, ये किस प्रकार से घर घर तक पहुची हुई है, आज ये परिणाम में सपष्ट दिखाई दे रहा है, जनता चाहती है कि उनके बीच में नेता भी हो और नीती भी रहे, और ये केवल और केवल भारती जनता पाटी है, जी निहा जी, हिंदी होटल बहुत बड़ी खबार, सुमा वली से करेरा ना भी बीजेपी की जीत हुई है, करेरा सीट भी बीजेपी ने जीत लिया है, तकहतपुर से बीजेपी के धर्मजीत सिंग यहां से जीत चुके हैं, लगातार बीजेपी की जीत की खबरें भी अब आने लगी है, जो रुझान थे अब वो नतीजों में तब्दील होते हुए नजर आ रहे हैं सुमा वली में बीजेपी ने जीत हासिल कर ली है एंदल सिंग कंसाना ये देखी इसमाइल के साथ उनका कट आउट और इसमाइल की एमोजेपी और हमारे साथ लगातार खास वेमान भी जुड़े हुए तकतपूर से बीजेपी के धर्मजीत सिंग जीते हैं और एक और बड़ी ख़बर आपको बताएंगे बितरवार में कॉंग्रेस को मिली हार लाखन सिंग यादव हारे है तो कॉंग्रेस के लाखन सिंग यादव को शिकस्त मिली है सुमावली से बीजेपी उमीदवार को जीत मिली है और हर सीट का हाल हम आपको बता रहे है बिल्कुल, बिल्कुल बितरवार जी, सवाल मेरा आपसे है सर क्या हिंदी भाशी राज्यों ने कॉंग्रेस को नकार दिया है सर दिगी यह आपका विशलेशन हो सकता है नी विशलेशन ही में सवाल है आपसे आपके सवाल में जो आप हिंदी भाशी राज्य बता रहे है हम तो सभी राज्यों को भारत का हिस्सा मानते हैं आपको एक देश मानते हैं, आप उसको अलग से बताना चाहती हैं तो आपका बार बार नेरेटिव चलाया जाता है, ठीक है जीद गए हार गए सब अपनी जगह है, अटल बहारी बाच पही भी चुनाओं हार गए थे, बलरामपूर से वो जीते, लखनाओ से आरे मफरा से उनकी जमानी चत्त हो गई थी, तो इन्होंने आज तर जो किया, जो कहा, वो फि सब्सक्राइब करेंगे, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि मद्द प्रदेश में अगर इन्होंने, मद्द प्रदेश की राजडानी दिल्ली बताने वाली जो एक छात्रा उसको पटवारी का पाटर बना दिया, तो वो सही हो गया, यह बिल्कुल ठीक नहीं है, कि मद्द प्रदेश के मुरायाओं में किसानों को गोली मारे गई, तो जीत गया, जीत गया, तो ठीक हो गया, बिजली के वरस्था क्या हाल था यह सब हमने देखा है निया जी मैं आपके बार जाए जी कुछ कहना चाहिए जी जी कही है अभी आपने हिंदी बेल्ट की बात कही तो मितुन जी थोले नहराज हो गए लेकिन बात तो सही है राहूल गांधी जी बार बार कहते थे कि पनी नहीं के अलावा अगर आपकी पांग्रिस की मैं सिर्फ आपको व्यक्तिकत हमना नहीं कर रही हूं अगर कॉंग्रिस सीखे ना बीजेपी से किसरा जमीन पर काम किया जालेख तो शायद तो शायद आतीज़ा कालने नहीं पर के लावा इस किग्षण पर जावेश्या प्रत्याशी आप जी राजीव जी राजीव जी जी देखेए अभी हमारे कॉंग्रेस के मित्र कह रहे थे जीदान माझी ने क्या कहा बाराटा लेकिन इंडिया गट बंधन के लोग सानातन को गालिया देते हैं उसको कारे रावाने न इत्ति जुपन ने आजिक शर्वारी की सिर्व प्र नेंगा देए इसे बड़ान को ये सन्देश है! मैं अपना सवाल ही बदल देती हूँ ठीक है अब मेरी बात सुनीजी आप हिंदी भाषी राज्यों ने नहीं नकारा कॉंग्र्स को बस लेकिन दच्छिन भारत में जो काम्याबी आपको मिलती दिख रही है वैसी काम्याबी यह वैसी मोहबत की दुकान का उसर आपका इन राज्यों में क्यों नहीं हुआ जरा वो कारण जो आपने अब तक विशलेशन किये होंगे या जाना होगा जरा वो बतावी जी जिस पर मोदी जी की गारेंटी पर जंता ने यकीन नहीं किया मैं आ रहा हूं मद्द प्रदेश में 208 वह जंता नहीं यकीन नहीं किया नादर मोदी जी की गरीब कर देड़ान योजनाओं को यह जीत का सुरे पूर्ण रूप से पार्टी के कारिकर्ता और हमारे सेंटर नेत जाता है सारी जो भी हमने योजनाय लागू की है जो भी हमने घुशना पत्र में वादा किया ये गारंटी मोदी की गारंटी है इसमस्वा सारी लागू होगी है कॉंग्रेस के सारी मुंदी है अब मैं छोता हूँ एक दो रह गया वो भी हार जाना चाहिए था कैसे रह गया हो हमारे विष्ट मंदी कौन होगी इंजार करिया विष्ट कॉंग्रेस पहले जिनसे अपने आप में घुशी हुई थी पूरे पांच साल तक सिरफ में मेरा वो कैसे खुश रखना उसी में लगी रही 36 गड़ी के जनता के साथ नहीं ली 36 गड़ी की जनता ने पूला कस के कॉंग्रेस का बदला लिया पर कई कई सारी बात है कहते हैं लेकिन लाजीम जी आप से सवाल रहेगा कि जब सीम के चrencies aquí क्यों किह देता है कि हाई कमान ते करेगा या सणसदी बोड़ ते करेगा क्यों नहीं रखा गया CM के चेहरे को आगे देखे हर चुनाओं में अलग अलग रनीतिया रहती है अगर कभी हमारी रनीति रहती है कि डॉक्टर साब को आगे किया जाएगा कभी रनीति रहती है कि हम सामोई नेतरत में चुनाओ लड़ेंगे कॉंग्रेस पार्टी ने इस बार कहा कि हम सामोई नेतरत में पहले बैनर लइन था भूपेश है तो भरोशा है प्रदेश का मुख्या कौन होगा इतना तो हमारा मुख्या कौन होगा इतना तो हम बनता है देखिए प्रजात अंत्र में जनता द्वारा चुना जाता है अलग अलक्त शेत्रों से ये कोई अमेरिकन फेडरल सिस्टम नहीं कि एक आदिमी के लिए जनता चुने सामोहिक नेत्रों में चुनाव लडा जाता है सामोहिक रूप से जो विधायक दल है वो तै करता है और पार्टी का केंदर नेत्री तो तै करता है इसमें जनता की बाद ये तो जनादेश है मुझे तो ये अश्यर लग रहा मेरे कांग्रेस के मित्र बार बार जनादेश जो जनादेश दिया है राजीव जी कहीं ऐसा तो नहीं है कि एक चेरे को आगे कर दिया तो शायद परिणाम कुछ और होते या आपके अनुकूल ना होते ऐसा सोचा होगा वी जेपी अच्छा कंग्रेस पार्टी लीडर वाइस पार्टी भारती जनादेश पार्टी ये जब काडर चुनाओ लडता है तो किस एक के नाम पर चुनाओ नहीं लड़ा जाता है हमारी जो नीती और नियत है जो डाक्टर शेमा प्रसाद मुकर जी ने राष्टवात की प्रकर निव रखी जो पंडित दिंद्याल उपाइधाय जी ने जो अंतियोदाय की ओजना रखी वो हमारे मुलबंतर है और भारत हमारे देश है हम भारत मातों को परम चawaaj जो अलग रखा है जिसमें मसीन और मतपतर लेखा पर जो मतो की संख्या है उसमें थोड़ा अंतर है लेकिन इन सभी कि गिंति हो जाएगी एक बार जो परयाप्त रूप से जो मसीने हैं जिसमें कहीं कोई विवाद नहीं है उनकी गिंती एक बार पूरी हो जाती है उसके बार फिर इनकी गिंती भी कर लेंगे नियमानोस सार जो भी प्रावदानों का इसके अलावा कहीं से कोई मतगर्णा रोकने जैसी या काउंटिंग में कोई व्यवधान हो मतगर्णा के इंदर पे ऐसी कोई सोचना अभी तक नहीं है साजापुर की जो भटना है उसमें जो मतदान का जो मार्जिन है वो कम था तो उन्होंने जो पोस्टल बैलेट जो रिजेक्ट होते हैं उससे कम संख्या अगर हार जीती होती है तो पोस्टल बैलेट्स जो रिजेक्ट होते हैं उसको रिवेरिफाई करते हैं तो कारवाई अभी चल रही है तो बल्कुल निर्वाचन आयो की अपरेस कांफरेंस थी उनका कहना था कि कहीं कोई गरबड़ी के ऐसी जानकारी फिलाल नहीं है निहा जी मैं आपके पास आ रहा हूँ निहा जी मेरा सवाल यहीं रहेगा आपसे जो 36 ज़र को लेकर था कि CM के चेहरे को आगे नहीं किया गया नारा दिया गया MP के मन में मोदी मोदी के मन में MP और उसके बाद आप देख रहे हैं जिस प्रकार का मैंडेट हा रहा है इसका स्पष्ट मतलब है कि जनता ये जानती है कि भारती जनता पार्टी आएगी तो जन कल्यान होगा भारती जनता पार्टी आएगी तो गरीब कल्यान होगा भारती जनता पार्टी आएगी तो सर्वसमावेशी समाज होगा भारती जनता पार्टी आएगी तो जातियों में नहीं बाटा जाएगा भारती जनता पार्टी आएगी तो केवल चार ही जातियां चलेंगी एक गरीब, एक महिला, एक किसान और एक युवा ये बहुत सपश्ट था जनता के मन में कि हमें किस पार्टी को लेकर आना है उसका नेतरत्व जो तै करेगा वो हमें सुईकार होगा इसलिए जनता ने इस प्रकार का मैंडेट दिया है और कैडर बेस्ट पार्टी इस प्रकार से चुनाओ लड़ती और हर चुनाओ की अपनी स्ट्राटेजी होती है विपटश इसलिए सवाल उठाता है नेहा जी कि क्या आपके पास PM मोदी के लावा कोई चेहरा नहीं बिलकुल है और इसलिए आप देख रहे हैं कि आप जिन दिगजों की बात कर रहे थे वो दिगज केवल अपनी सीट नहीं जीते संभाग के संभाग जीत कर ला रहे हैं पूरे प्रदेश में उसका इंपक्ट हुआ है एक संभाग छोड़ी है आजू-बाजू की सीटों पर भी इंपक्ट हुआ है और इसलिए इतना भव्य दिव्य जो परिणाम दिख रहा है यह उसी का कारण है यही कैडर की ताकत होती है यही जो सामोहिक नेतरत्व जब काम करता है यह दिखाई देता है मैं तो यह पूछना चाहती हूँ कि अगर कॉंग्रस के पास इतनी स्पश्कता थी तो जो भुपेश भगेल पूरे होडिंग पर दिखते थे चुनाओ जैसे से नस्दीक आया वो इतनी छोटी सिमट क्यों गई क्यों ने इस पश्कता से का कि भुपेश भगेली हमारे मुख्यमंतरी होंगे जो कमलनात अपने आपको स्वेंबू बता रहे थे जब उनके चुनाओ कैम्पेइन के लिए सुर्जेवाला जी ने आके मध्यप्रदेश में कैम्प किया तो उनोंने क्यों कहा कि हमारा नितरत तै करेगा भी तै नहीं हुआ है क्यों राजस्तान में गहलोत और पाइलेट जी के बीच में लगाता है टककर चलती रही उसमें कैम्पेइन में टिकलियों की तरह क्यों लगाने पड़े सारे नेताओं को तो यह स्टाटेजी का पार्ट है चाहे कॉंग्रस हो चाहे भाजपा अपने अपनी रणनीती होती है अपने तरीके से प्रोजेक्शन किया जाता है पर्मा जी बहुत शांत बैठे में आप यह कौन सी रणनीती है पूरा चुनाओ अभियान आप 36 गड़ का देखेंगे अभी जो भाजपा के नेताव 36 गड़ के उचागुचक के सरे लेने का प्रयास कर रहे हैं पूरे चुनाओ अभियान में गायब थे 36 गड़ में पूरा फोकस भाजपा का सिर्फ नेत्रितों और केंदर की मोधी सरकार पचास मंत्रियां दो महिने के अंदर मुर्शुक मंदाविया केंदरी स्वास्प मंत्री थे पूरी तरह से इडी और आईडी केंदरी एजेंसियों ये बाजपा के नेता पटकठा लिखते थे और अगले दिन जो है इडी ट्वीट करती थी और जो सडियंत्र रचे गए लेकिन अभी हमें यहां फिलाल एक बेक ट्रुक्रा पड़ रहा है जल लोट रहे कई मर जाए मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी तो चुनाव मतलब न्यूज एटीन और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आठ बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित बिलकुल लगता कवरेट जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुज़ान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिज़र्ट दिखाया दस बरी बात हैं मद्द प्रदेश उम्द गाना की दस बरी बात हैं बुधरी से सीम शिवरासिंग चोहान भारी मतों से जीतें अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिलकुल PCC अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर BJP का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा फैक्टर 36 गर की दुफबात है 36 गर में 54 सीटों पर BJP की बलहत है सीटापूर से मंत्रिया मचीद भगत आ रहे हैं कॉंडा गाउं से मोहन मरकाम हा रहे हैं बड़े इस चेहरों ने इस रहाम पर हार हासल की है राजरंद गाउं से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहां से धरम लाल कौशिक आगे है बिल्कुल और अंबिकापूर से जिपटी सीएम टीए सिंग्देव पीछे चल रहा है बहुत बली कबर पातन से सीएम भुपेश बगेर आगे हैं जीत की ओर है वो राम पूर से नंकी राम कबर पीछे चल रहे हैं दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से तामर्दो साहू भी पीछे चल रहे हैं ये एक बड़े फैक्टर है जो आपको दिखा रहा है सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित बिल्कुल लगता कबरें जारी है जब तक की आखरी नतीजा नहीं आजाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुजहान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिज़र्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्ध प्रदेश उम्ध गर्ना की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते मद्ध प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सियमशिवरा सिंग चोहां जीते हैं दिमनी से नरेंडर सिंग तोमन ने जीत हासल की भुषानपुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मत गर्ना की बड़ी बाते होशंगा बाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमल लाज जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक मोहन मरकाम हाने देखे बड़ेस चेहरों ने इस रहां पर हार हासिल की है राजनंद गाओ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिल्हासित राम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम टीय सिंग्देव पीछे चल रहा है बहुत भगवा पर्चम और ये देखिए यहां पर आ गए हैं प्टारमंसी मोधी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स के जरीए ये दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लहरा है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहे दस बड़ी बात हैं मद्द प्रदेश उमद गला की दाखरी बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्द प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंदर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुदान पुर से जीती है अर्चना चितनिस ये मत्गर्ना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीथा सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक काम हाने देखे बड़े इस चेहरों ने जहां पर हार हासिल की है राजरंद गाओ से लेकिन डॉक्टर रामान सेंग को मिली है जीत बिल्हासित राम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम्टी सिंग्देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ पर चम और यह देखिए यहां पर आ गए हैं प्टारमंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स के जरीए यह दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर चम एक बार फिर लहरा है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी र रिजर्ड दखाया दस बड़ी बात हैं मद्द प्रदेश उमद गरना की दस बड़ी बात हैं बुदरी से सीम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्द प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुदरी से सीम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुदान पुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगरना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटो पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ पर काम हाने के बड़े इस चेहरों सब्सक्राइब कमाल हो गया है वहाँ पर भारतिये चंदा पाटी ने बड़ा दी है अब हम देखें कि एक तो बासक सीटे रुजानों में काफी बड़ा निफ्रेंस है ये तब से पहला नतीजा इनूज हो जीबड़ तो सबसे पहला रुजान और सबसे पहला नतीजा न्यूज 18 पर आप में देखा और चुनाओ मतलब भरोसा भरोसा मतलब न्यूज 18 और न्यूज 18 लगातार दिखा रहा है आपको हर तस्वीर हर अपडेट सुमित बिलकुल पलपल का बेट हर एक सीट पर हमारा रिपोर्टर तेनाथ है हमारे सेयोगी तेनाथ है और कौन कहां से जीत रहा है देखिए अन्तागर से बीजेपी के विक्रम उसेंडी जीत चुके हैं अन्तागर से बीजेपी के विक्रम उसेंडी की जीत हुई है यहाँ पर एक और बड़ा रिजल्ट अन्तागर सीट से बीजेपी की जीत हुई है विक्रम उसेंडी यहाँ से जीत चुके हैं 55 सीटों पर बीजेपी आगे 34 पर कॉंगरिस आगे चल देखिए लगातार बीजे लिखेव जी कुछ कहना चाहरा थे आप ब्रेक्से पहले जी देखिए जदेश का अपमान नीं होना चाहिए कि आपने ये काम नहीं क्या जश्त abra cu करना चाहिए यह जो मिला है इसे नमरता से कॉंग्रेस को स्विकार करना चाहिए कि यह जो जनादेश है यह कॉंग्रेस के खिलाफ है भारती जन्दा पार्डी की नीती और नियत पर मुहारे उस पर बटन लगाई गई जन्ता ने अभी चुनाओ के पहले भुपेश बगेल जी बहुत सा रिहोर्डिंग्स लगा के रखे थे शतीस गड़ में बेरोजगारीदर 00.40 परतिशत बड़े-बड़े अर्थे सास्त्री बड़े-बड़े विध्यार थी जो बेघावी विध्यार थी वो बेऊश हो जाते थी ऐसी स्तिती तो कहीं पर नहीं दुनिया में देखिए बेरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या है मैं नमरतास कर स्विकार करता हूँ पूरे विश्व की समस्या है रोजगार का भाव है जो जीवा का उपारजन की एक समस्या है लेकिन उसमें इतना बड़ा जूट ये चुनाव इस बात का परिणाम है कि आप जनता को जूट बोलकर लाइट दिखा कर टीवी में दिखा कर जूट बोलकर आप अवाम को जीत नहीं सकते आपको काम करके दिखाना होगा मद्द प्रदेश के मेंडेट ये कहता है कि मद्द प्रदेश ने काम करके दिखाया तो जनता ने मोहर लगाई है 36 गल ने ये जनादेश दिया है कि आप अगर केवल फोटो सेशन करेंगे और जूट बोलेंगे तो जनता को भी मौका मिलता है एक दिन का मौका मिलता रहो एक दिन में जनता कुरसी खसका देती है और ने कुरसी लगा देती है बिपर फ्रेंच जी उसे स्विकाह करेंगे नहीं करेंगे भोई बताएंगे बार्ति जनता पार्टी के साथी चुनाओं के पहले ये मुद्दे इनको याद नहीं आए उस मुद्दे पर वोट मांग लेते हैं उस मुद्दे पर चल्चा कर लेते हैं चाविज भाई ये ये अतिहासीक सत्य है कि भूपे सरकार में 36 गड़ में ये नितियायो का रिपोट है ये 36 गड़ नहीं आए नितियायो को ये पर आले 22.2 पर चल्चा कर रावन सिंग के समय सितंबर 2008 में जो पिछले से अम्रता से स्विकार रजगार सत्य है बेरोजगारी 26 लाट चल्चा कर के राजिवी प्लीस 27 लाक महिलाएं जो है समर्द हुई ये यह थियासिकत थे बाजपा की तरह हमने पाखन नहीं किया नहीं हमने सडियंत्र नहीं रचे अरे आपको जनादेश्क को सुखार करना चाहिए प्रवाम करना चाहिए नमर्पास से अगर पकड़ा इडी तो इडी को काली दीजिए अर्द सेनिक बल के उपर अभी भुपेश बागिल जी ने आरोप लगाए कि भ्याजपा का पैसा ट्रांसपर कर रही है जो जो सीय ये से यह बी एसे यह सी या प्यू जो लोग शहीद हो रहे हैं उस खाकी वर्दी पर आपने अरोप लगाया क्या जमता ने इसे लिया क्या संदज़ गया जमता के बास की कांगरस पार्टी बटाला इकरता स्रेल का पुलवामा चाहिए और आज़को इतनी नहीं इस आपके पास जवाब था कि लोगतंत्र है कुछ भी हो सकता है लेकिन कनाया ने एक ट्वीट किया है आपके थोड़ी देर पहले कि जो हार हुई वो माध्यपदेश के पबलनाथ की वज़ा से हुई लेकिन नर्सिंग्पुर से केंद्रे मंत्री पिलाज सिंग पटेल जीते हैं ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं नर्सिंग्पुर से केंद्रे मंत्री पिलाज सिंग पटेल जीते हैं बिलकुल बहुत बड़ी खबार है नर्सिंग्पुर विधान सिंग्पुर से केंद्री मंत्री पिलाज सिंग पटेल जीत चुके हैं लाखन सिंग्पटेल इनके सामने बीजेपी की पृत्याशी थे लेकिन लाखन सिंग्पटेल की एक बार फिर से हार हुई पिछले विधान सभाचुना में अधी लाखन सिंग पतेल खड़े हुए थे प्रलाग पतेल के छोटे भाई जालम सिंग पतेल के सामने लेकिन जालम सिंग पतेल की टिकेट काती गई प्रलाग पतेल को टिकेट दी गई और प्रलाग पतेल की जीत हुई है पनी जीत हुई है जी मितिन जी इस tweet पर क्या कहेंगे सब्सक्राइब कुमार के tweet की बात कर रही है इसा कोई tweet इनके twitter timeline पे अब डिलीट कर दिया है लेकिन मैंने खुद देखा है अब मैंने ये मैं बिल्कु मानती हूँ ठीक है आपको नहीं दिख रहा होगा मैं मानती हूँ ठीक है कमलनात के एहंकार के चलते कई बार उन्होंने पार्टी आला कमान की भी नहीं सुनी ये आपका आरोप नहीं मेरा आरोप नहीं है कि मैं सवाल पूछ रही हूँ ठीक है जो मध्यप्रदेश में परिणाम हुआ और ये भी कहा गया उत्तर प्रदेश में समाज़ादी पार्टी की ओर से कि लगातार गडवन्नम का सम्मान भी नहीं किया कॉंग्रेस ने अपनी एंकार में उलजी रही क्या कॉंग्रेस को क्य अगर प्रदेश अद्धिक्ष रहते हुए यदि हम लोग सक्ता लेकर के आयते और हमारे केंद्री नितरत में यदि कमलनाच जी को राश्री नितरत ने भी उनको डिकलेर किया था कि वे मुख्यमंत्री होंगे उस बाज का भी अंदेशा दिया गया था तो अगर कमलनाच ज अगर प्रदेश रहते हुए इस परफॉर्मेंस को अगर नहीं दिखा पाएं तो हरके कारों का हम विश्लेशन करें लेकिन वह भारती जंता पार्टी जिसका कहना है कि MP के मनमें मोदी थे तो अब अपना वादा में बाई क्योंकि मद्द्ध प्रदेश में मोदी जी जब अपना वादा पूरा करना चाहिए यदि मैंडेट में ये नजर आता है आने वाले समय में कि MP में मन के MP के मनमें नहीं नहीं का मानना है कि शुवराट चाहन जी की गारेंटी जी ये लाडली लहर है या मूदी मैजिक देखिए ऐसा कैसा चलेगा कि मीठा मीठा गब गप और कड़वा कड़वा थूथू जनता का मैंडेट 2023 में भारती जनता पार्टी को मिल रहा है प्रचन जीत हो रही है और एक भी बार स्पोर्ट्समेंट चिप के तहट कॉंग्रिस के प्रवक्ता की और से बढ़ाई नहीं निकल कर आ रहा है तिकि हार जीत दोनों चलती रहती है पर जनता ये कभी स्विकार नहीं करेगी कि फिर से 2023 में इस 21 सदी में राजनीती का अपराधी करण हो वो कमलनाच जो 84 के दंगे में सनलिप्त रहे जिनकी वज़े से सिक्खों के परिवार के सारे पुरुष समाप्त हो गए विद्वा पॉलनी बस गई जिन्होंने सिधार्थ कुश्वा को टिकेट दी जिसने मैला के साथ ट्रेन में छेड़का रही मैं आपको मूल बता रही हूँ कि क्यों रेजेक्शन है और क्यों सिलेक्शन है बाद में जुक्ता पार्टी का क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी जो गैरंटी देने जारी थी इनकी वारंटी नहीं है जब इस party की warranty नहीं है तो इनकी guarantee को स्वीकार काम करेगा और इतने अपराधियों को जिस तरीके से ticket दिया है आपने उत्तर प्रदेश में देखा था कि जो Congress party की poster girls थी लड़की हो लड़ सकती हो वाली वो ही चुनाओ से पहले छोड़ चड़ कर जा रही थी जिस तरीके से उनके साथ में अपमान और अत्याचार हो रहा था मद्यप्रदेश में हुगा हुगा ही किया है Congress party ने यह जो selection था सारी टिक्टो का ही कौन है हत्यार है खासकर वर्मा जी के लिए यह breaking है क्योंकि सुबह से वो ठेरे थे लेकिन भरतपूर सोनहत से रेनुका सिंग को जीत हासिल हुई है यह बड़ी ख़बर result breaking आपको बता रहे हैं भरतपूर सोनहत से रेनुका सिंग की जीत हु यहाँ पर पीछे शो कर रहा है कि दत्या से क्री मंत्री बहुत बहुत बढ़ी ख़बर है बहुत बढ़ी ख़बर है लगातारी पीछे चल रहे हैं ग्रह मंत्री नरुक्त मिश्रा पहले भी पीछे चल रहे थे अभी भी पीछे चल रहे हैं क्या हार जाएंगे यह भविश काफी लंबा समय हो गया है, मतलब काफी टाइम हो गया है, लगातार वो पीछे ही चलते आ रहे हैं, अभी तक वो आगे नहीं आए है, नेहा जी. भारती जनता पार्टी का अरोप नहीं है, ये खोद इनके मंत्री उमंग सिंगार बताते रहे हैं, कि शराब माफिया, रेत माफिया, खनान माफिया, इसी के संद्रेक्शन में चल रहे हैं, यहाँ पर नरुतम मिश्रा काफी बड़े अंतर सी पिछे चल रहे हैं, साड़े कर आ गए, निशित तोर पर नरुतम मिश्रा जी भी उससे बाहर निकल कर आ जाएंगे, और अभी कुछ देर पहला आप देखेंगे, आपके पास मैजिक वाल जाने का वक्त आ गया है सुमेद, और दिख रहे हैं मैजिक वाल एक्सपर्ट हमारे, जिनके पास पुरा ज्यान है मध्यपदे 36 गड़ का, पुनीत हमारे साथ जुर गए है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आप लोग चर्चा को जारी रखेगा, मैं कुछ समय लूँगा, दर्शुकों को ये बताने के लिए कि पहला फेज, सेकंड फेज, 36 गड़ में दो फेज पर आ रही है, बीजेपी 54 सीटे प्लस 49, कॉंग्रेस 35 सीटे माइनस 33, कितना बड़ा डिफरेंस है, अन्य भी माइनस 6, अब ये आप तस्वीर ज़रा इसके उपर गोर करिएगा, और ये डेटा जो है, यहां जो आ रहा है, इसके उपर भी गोर करिएगा, कि ये 2018 में स्वीर थी और देख सकते हैं, आपकी बीजेपी को 32.9% वोट शेयर हासिल हुआ था, 43.04% कॉंग्रेस को 68 सीटों के साथ हासिल हुआ था, लेकिन इसके पहले 2013 में इसलिए ले जाना चाह रहा हूं, क्योंकि ये देखे 5 साल कॉंग्रेस ने शासन किया है, और कॉंग्रेस न है कि आप शासन कर रहे हैं, उसके बावजूद इतनी कम सीटे आना, ये 2013 की बात कर ली जाए, तो अभी जो इस्तिती है, उससे थोड़ी बैतर इस्तिती तो कॉंग्रेस की 2013 में थी, 2023 में जो इस्तिती कॉंग्रेस की बन रही है, 37, इससे पहले 2003 में अच्छी थी, 49 सीटों 40 पीसद वोट शेयर कॉंग्रेस ने हासिल किया था, अब वोट शेयर जो है, वो लास्ट में निकल कर जब सामने आएगा, तब हम बात करेंगे, बात 2023 के विधान सभा के सेलेक्शन की कर लेते हैं, तो अब सब के मन में ये सवाल होगा, कि 36 गर्व में दो चरण हुए, पहल करने की बारी आंगे है, हिसाब किताब कर लेते हैं, फेस वन की तस्वीर देख लिजीए, ये ец्री वन की तस्वीर है, 20 सीटे, 36 गर्व में, फेस वन में हुई, बीजेपी 11 सीटों पर जीती है, 9 का फायदा बीजेपी को हुआ है, कोंग्रेस 9 सीटों पर जीती है, 8 का बड़ा नुकसान पहले चरण की अगर बात की जाए तो उसमें यहाँ पर देखने को मिला अब दूसरे चरण की बात कर लेते हैं तो यह देखिए दूसरे चरण की तस्वीर अगर हम देखेंगे तो क्या निकल कर सामने आती है यह देखिए दूसरा चरण और एक प्रकार से यहाँ अगर कॉंग्रेस का यह वाला हिस्सा कुछ-कुछ और उसमें भी आप देख सकते हैं कि यह भगवा जो है यह नजर आ रहा है यह पूरा का पूरा हिस्सा उपर का हिस्सा आप देखेंगे तो यह पूरा भगवा नजर आ रहा है यह क्या बता रहा है यह यह बता रह इफेक्टेट इरिया जो है वहाँ पर क्योंकि नकसल प्रभावत एक्षेत्र में पहले वोटिंग होई थी कुछ हिस्से हलाकी बात में भी हुए जहां तीन बजी तक वोटिंग होई थी वहाँ नकसल एक्षेक्टेट एरिया की तस्वीर क्या निकल कर सामने आती है देखिए यह नकसल एफेक्टेट एरिया पड़ता 36 गर का और इसमें अगर हम देखेंगे तो यहां पर देखेंगे नजर डाली जाए तो यहां कॉंग्रेस जो है यहां जीती हुई नजर आ रही है यहां पर कॉंग्रेस बलहत भी बनाया हुए और जीत भी रही है लेकिन अगर यहां पर बस्तर के क्षेतर में आप नजर डालेंगे बारी की से तो यहां पर बीजेपी बैक कर रही है जिसका हम जिकर कर रहे थे कि बीजेपी को जो फायदा हुआ है वो कैसे फायदा हो रहा और बीजेपी कैसे गेम कर रहे है नकसल एफेक्टेट सीटे जो है वो 35 सीटे आती ह एक बार फिर से ओवराल तस्वीर की तरफ चलते हैं और फिर से कुछ फिल्टर लगा के हम दिखाएंगे आपको कि कौन कौन से tribal seat की बात कर लेते हैं, tribal seat पर क्या इस्तिती और परिस्तिती बन रही है ट्राइबल सीटे ओवरॉल 36 गर में 33 सीटे हैं देखिए ये ट्राइबल सीटे जो है कुछ नकसल एफेक्टेट एरिया जो है महां की सीटे भी है ये नीचे का 36 गर का हिस्सा मैं अप आप देख रहे हैं और ये उपर का हिस्सा और इसमें अगर आप और फरमाएंगे तो देखिए कि ये नीला रंग जो है एक, दो, तीन, चार बिलकुल यहाँ पर गिना जा सकता है उंगलियों में पांच, छे, साथ, आठ, नो, देस, ग्यारा, बारा तो ये बारा बिलकुल एग्जेक्ट फिगर है देखिए बारा सीट सोला सीटों का नुकसान हुआ है और ये ट्राइबल सीट हैं आदीवासी सीट हैं और यहाँ पर आदीवासी के लिए बड़े-बड़े काम की बाद चुकई गई गई उसके बाद जो दावे किये गए उसकी तस्वीर आप समझ लीजी कि क्या तस्वीर बन रही है इसके बा सीट जो हैं वो 49 सीटे हैं सीस्टी मिला करके और बीजेपी को कितना गेन हुआ है बीजेपी को बहुत बड़ा केन हुआ है यह दो यह तस्वीर आप समझ जाएंगे कितना गेन हुआ है ठीक है ठीक है ठीक है पुनीत बहुत बहुत शुक्रिया आपका बहुत शुक्रिया बड़ी खबर पार्टन से CM भूपेश बगेल जीत चुके हैं, बड़ी खबर यहां से पार्टन से CM भूपेश बगेल की जीत हुई है, विजय बगेल उनके सामने पृत्याषी थे, BJP के उनकी हार हुई, CM भूपेश बगेल चुनाओ अपना जीत चुके है, विदान सबा और इस आत्विश्वास की वज़ा ये भी थी कि वो एक बार हरा चुके हैं लेकिन इस चुनाओं में 2023 की धानसाबा चुनाओं में भुपेश बगेल जीत गए हैं और नारायंटपुर से BJP के केदार कश्यप जीते हैं और मम्ता लांजेवार का रुक करेंगे हम हमाई साथ जुड़ गई मम्ता जी बिल्कुर मम्ता जो सूरते हाल अभी 36 गर का BJP को प्रेचन बहुत मिलता हुआ नजर आ रहा है हाला कि कांगरेश दफ्टर के बाहर आप नजर आती है शायद मुझे निराशा वहाँ पर होगी सन्नाटा पसरा हुआ गा बिल्कुल देखिए सुबर जब हम यहाँ पर आए थे तो बहुत जादा रौनक दिखाई देरी थी लेकिन उसके साथ ही अगर हम बात करें तो अब कांगरेश दफ्टर में जो जितनी गहमा गहमी थी वो गहमा गहमी जो है वो कम हो गई है और बीच में तो यह माना जा रहा था कि नतीजे बदल सकते हैं लेकिन अब अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि कायकरता जो है वो किस तरह से चिंतित नजार आ रहे है और आपको देखेंगे ग्रूप ग्रूप में आपको दिखाई देंगे अलग अलग ग्रूप म कि इसकी उम्मीद किसी ने नहीं कि थी तमाम वो बड़े चेहरे मैं अपने क्यामरापस से कहूंगी आपको वो दिखाए जो पोस्टर लगा हुआ है कॉंग्रेस भवन के बाहर भरोसा बरकरार फिर से कॉंग्रेस सरकार जिसमें पांच बड़े चेहरे आपको दिखाई दे र है तो पहले ये था कि भवबेश पर भरउसा नारा था और उसके बाद भरउसा बरकरार फिर से कॉंग्रेस सरकार इस नारे के साथ जो है वो कि रही के सज़ेंगे कूछिश की गई कि कालेक्टिव जो है वो लड़ रही है लेकिन चारों चेहर जो है चाहिए वो पी सी सिंग कि अधेख नियुक्त बात करें तो ये कॉंग्रेस के लिए बड़ा शॉकिंग है कि कोर कमीटी के कोर गूरूप के तमाम जो नेता है वो हार गे यह समझ ही नहीं पा रही है कहीं उनको लगा था कि चलिए पाप पार्टी के नाम पर अगर नाराजगी है तो प्रतियासी के नाम पर वोट मिल जाएंगे लेकिन यह तमाम जो कयास है वो धरे के धरे रहे गए कर्ज माफी का जो बड़ा वादा कॉंग्रस ने किया था ये लगा था कि ये जो है वो मैजिक नंबर तक पहुँचाएगा लेकिन ये कर्ज माफी का जो वादा है वो उसका जादू नहीं चलता हुआ दिखाई दिया यूथ जो है यूथ फैक्टर आपके साथ नहीं दिखाई दिखाई दिये यूथ बैज़नी राइपूर की देखिए कि सारी की सारी सीटें जो है वो ऐसा ये एकी बीजेपी के खाते में जो है सियासत का यहीं केल है कोई पास है तो कोई फैल है कहीं जशनिका माहौल है कहीं सन्नाटा पसरा हुआ है कॉंग्रेस के लिए बहुत बड़ी बात यह हो गई बहुत बड़ा नुकसान ही हो गया है कि उसके दिगज ही कई कई दिगज पीछे चल रहे हैं भी भी कई दिगज हार रहे है ममता बिलकुल देखिए अब वाकर कॉंग्रेस के लिए ये बहुत बड़ी एक शौकिंग बात है दूसरी तरह पकर हम बात करें जब एग्जिक पोल आ रहे थे तो कॉंग्रस का कहना था कि तमाम एग्जिक पोल से हम आगे जाएंगे मुखिमादी भुपेज बगेल का भी बयान आया था और हमें कहा था कि अभी रुकिये चहपन जो एक जिट पोल में जो सबसे ज़्यादा दिखाए गाए तो नंबर दिखाए गाए थे हम उससे कही बात आए तो कि तोड़ी ऑपर चाहिए थे तक पर आपकर के त्वीट नहीं नहीं और आप से यह सफाई दे रहे हो माफी भी मांग रही हूँ के बाते आगे यहा पोल से लेकर एक्जाक्ट पोल के तस्वीर कांग्रेस के हाख में नहीं आई है लेकिन 36 गड़ को लेकर ये कहा जा रहा था कि भले ही विजेपी कानून का भय होना चाहिए जो गलत काम करते हैं उनका सिकंजा होना चाहिए और इसलिए इस 36 गड़ की जनता ने भय मुक्त वातावन बनाने के लिए सरकार बनाई है इस सरकार को मुक्त इसलिए किया कि इस सरकार ने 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 आयाम गटित कि दे बश्टा चार की और इसलिए आदे लोग जेल में आदे लोग बेल में और आदे लोग इंतिजार में अब प्रात्मिक ताय क्या रहेंगी अब तो सत्ता पे रहेंगे आप लोग क्ह प्रगति सिल्टा के राज में खड़ा हो डबल इंजन चिस लिए के अंदर में मोदी जीकी स्थिनुत मसल Supreme जोलों मिल्य के अच्छा प्रगति के अھो बृल्डोजर की बाथ कह रही है अब जो जो भी यह सब ठीक होगा तो यह सब तेख सकते हैं जीत का जस्त है वो राजेश मूलत को आप सुन रहते हैं राजेश मूलत ने दावा किया है कि केंद्र और राजेश सरकार मिलका 36 जलका विकास करेंगे पलपल का बेट नियू उजेटिन मदपर्देश पर लगातार जारी है आप बन रही है हमारे साथ फॉरल लोटेंगे छो गारंटी पूरा होने की भी गारंटी पाटन से सीम भुपेश बगेल आगे हैं जीत की ओर है वो रामपुर से नंकी राम कवर पीछे चल रहे हैं दुर्ग से ग्रामीर से तामर्दुस्ताहू भी पीछे चल रहे हैं ये एक बड़े फैक्टर है जो आपके दिखा रहा है भगवा पर्चम और ये देखिए यहां पर आगे हैं प्डान मंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स के जरीए ये दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लहरा है कि तो चुनाव मतलब न्यूज एटीन और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बचकर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पह पहले आठ बचकर तीन मिनट पर हमने पहला रुज़ान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्परदेश उमदगाना की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते मद्परदेश में बीजे पी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर BJP की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से CM शिवरा सिंग चोहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की बुद्रानपुर से जीते हैं अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिलकुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर BJP का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा फैक्टर 36 गर की दुस्ट बात है 36 गर में 54 सीटों पर BJP की बलहत है प्लचंद बहुमत की ओ 36 गर में भी BJP है परना सीटापूर से मंत्रिया मचीद बगत आ रहे हैं कॉंडा गाउ से मोहन मरकाम हा रहे हैं देखे बड़े इस चेहरों ने इस राम पर हार हासल की है राजरंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहां से धरम लाल कौशिक आ गे हैं बिल्कुल और अम्भी कापुर से जिप्टी सीए म्टी सिंग्डेों पीछे चल रहे हैं बहुत बढ़ी कबर पाटन से सीएम भूपेश बगेर आगे हैं यहाँ पर आ गए हैं प्रधार मंसी मोधी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स दरीए यह दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चे में एक बार फिर लहरा है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेग मतलब ना की दस बड़ी बाते हैं बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते मध्य प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीख पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की बुरानपुर से जीती है अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक काम हाने देखे बड़े इस चेहरों ने जहां पर हार हासल की है राजनन्द गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिल्हांसे धरम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम टीए सिंग्देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ पर चम और यह देखिए यहां पर आ गए हैं प्टारमंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स दरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर चम एक बार फिर लहरा है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहे 10 बड़ी बात हैं मदध परदेश उमत गयाना की 10 बड़ी बात हैं बुधरी से सीम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद परदेश में बीजेपी प्रचन्द बहुमत की ओर है 166 सीध पर बीजेपी की बहुत नजर आ रही है अर्चना चितनिस ये मत्गर्ना की बड़ी बाते होशंगा बाद से सिता चरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वारा से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल, पीसी से जख्श बैतूल, जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीच चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा फैक्टर 36 गर की दस्वात है 36 गर में 54 सीटो पर बीजेपी की बलहत है प्रचंड बहुमत की ओ 36 गर में भी बीजेपी है अपड़ा सीटापूर से मंत्रिया मजीद भगत हा रहे हैं कॉंडा गाउं से मोहन मरकाम हा रहे हैं बड़ेस चेहरों ने जहांपर हार हासल की है राजरंद गाउं से लेकिन डॉक्टर अमान सेंग को मिली है जीत बिलहास दरम लाल कौशिक आगे है बिल्कुल और अम्बी कापूर से जिपटी सीएंटी सिंग्डे उपी एंपी में प्रचंड जीत की और बीजेपी अब तक 69 सीटो पर जीत 608 पर आगे 62 सीटो पर सिमट रही कॉंग्रस बुद्नी से सीम शिवराज, दिम्बी से नरेदर सिंग सहित कई दिगजों की जीत शातीस गरबे भी बीजेपी की लहर 49 सीटो पर जीते बीजेपी प्रत्याशी 15 पर आगे 35 पर सिमट रही कॉंग्रस राजनान गाउं से रमन सिंग जीते दिल्ली के वीजेपी ऑफिस में मनेगा जीत का जशन शाम 6 बजे भाचपा मुख्याले जाएंगे पीम मोधी कारिकरताओं को करेंगे संबोधित जीत के जशन में टूबे बीजेपी कारिकरताओं दिल्ली में बीजेपी मुख्याले में जमकर आतिश बाजी भूपाल में महिलाओं ने सीम शेवराच का किया अभी नंदन रायपर पहुँचे केंद्रे मंत्री मनसुख मांडविया और प्रदेश बभारी ओमाथोर बीजेपी को बहुमत पर बोले रंगलाई कारिकरताओं की मैनत पीम मोधी की गरीब कल्यान योजनाओ पर लोगों ने जताया भरोसा चुनाव मतलब न्यूज 18 मदगर्ना के दिन दिगजो ने जताया न्यूज 18 पर भरोसा सीम शिवराज सिंधिया नरेद्र सिंग तोबर सहित कई नेताओं ने देखा चैनल सबसे पहला रुचान न्यूज 18 पर आपको देए बहनों के लानले भाईया लीडिंग टैली में नजर में कि मदगर्देश में रुचानों में बीजेपी को प्रसंद बहुमत सबसे बड़ा सर्प्राइज बेरा है चटिस गड़ वहाँ पर भी कमार हो गया है वहाँ पर भारतिय जन्ता पाटी में बड़ा प्राणी है आप हम देख रहें कि एक तो बासक सीटे रुचानों में काफी बड़ा निफ्रेंस है ये तब ने पहला नतीजा इनूज वचीर पर नमस्कार बहुत स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ रितू ग्यानवानी लगातार पलपल का बेट आपको हम दे रहे हैं सुबह सही नतीजे रुचान हम आपको दिखा रहे हैं लगातार हमने दिखा है किस तरह से बीजेपी भलत लगातार बना हुए है चाहे वो मध्यप्रदेश हो चाहे 36 गलो सबसे पहले हम बात बड़ी कबर दिस वक्त करेंगे 2013 के बाद अलग स्थे 30 बा नदर आई बीजेपी 166 सीटों पर आगे चल रही है 12 सीटों पर सिंटी ए कॉंग्रेस तो बड़ा अंतर इस बार देखा गया है मध्यप्रदेश में बीजेपी की बंपर जीत दर्च की गई है नतीजे अब आच चुके हैं कई सीटों पर हमने देखा बहुत जादा बड़त के साथ आगे बढ़ रहे है बिल्कुल और 2013 के बाद बीजेपी की ये सबसे बड़ी जीत है रितू और 166 सीटों पर आगे चल रही बारत ये जनता पार्टी एक एतिहास एक बार फिर से यहां पर बदला है या दोहराया है ये जनता तै करे मध्य प्रदेश में भारत ये जनता पार्टी की ये बंपर जीत हलाकि अभी कुछ सीटों पर रेजल्ट लेयर होना बाकी है लेकिन जो अंतर बना कर यहां पर भारत ये जनता पार्टी ने कॉंग्रेस पार्टी के साथ रखा हुआ है वो अंतर मुझे लगता है कि नितु अभी यहाँ पाग पाना कॉंग्रेस पार्टी के लिए काफी मुश्किल हो चला है आशीश बड़ी बात है हम ये देख सकते हैं कि ये पूरे चुनाव में हम ने देखा कि कितनी भी बड़ी बाते की गई चेहरों पर खेलने की बाते की गई पर चेहरा काम नहीं आया कॉंग्रेस ने इसे भरों से चुनाव लड़ा कि शायद 36 गल में भी चेहरा बीजेपी में नहीं रखा है पर वो भारी बढ़ गई आश्रीश और डावे मुद्दे कहीं न कहीं हावी रहे और लागली बहना योजना जस्तर से हावी रही बहनों ने खुल कर प्यार लुटाया मामा पर रितु चुकि इसमें महिलाओं की बात उन्होंने छेड़ दिया है और यह स्टाटिक्स में भी वो आकड़े नजर आ रहे हैं जो कि महिलाओं के प्रती जो काड़ यहां पर भारतिय जन्ता पार्टी ने एक सानबूती का खेला अलगातार महिलाओं के हित में योजना चलाएं सीटे और इसके बाद 62 सीटों पर इस वक्त सिमट्ती नजर आ रही है कॉंग्रेस पार्टी तो वहीं भारतिय जन्ता पार्टी 109 सीटों पर 2018 में थी तो 2023 में 166 सीट लेकर अभी आपर आगे बढ़त बनाये हुए रितु लेकिन अभी अगर बात करें मुद्दे दावे सब पीछे रह गए है इस वक्त सिर्फ एक ही नाम गुंज रहा है मोधी मोधी हर कोई श्रेय जो है वो मोधी को दे रहा है मध्यप्रदेश ये मन में मोधी नारा नारा जो है नारा लगा था शुरू से ही और वो नारा कहीं न कहीं दरातल पर हमें देखने को मिला और मोधी पर भरोसा जो मोधी ने खुद भी कहा था मोधी पर भरोसा है जनता को वो भरोसा कहीं न कहीं दिखा जिस तरह की बंपर वो हम 2018 की बात करें 15 कहीं नज़र आई तो 2023 के हम बात करें तो यहाँ पर 55 सीटे नज़र आ रही है बड़त बनाती हुई लगातार बीजेपी अब नज़र आ रही है और फाइदा देखें यहाँ पर नुकसान कॉंग्रेस पार्टी को 34 का हुआ है और 34 सीटे कॉंग्रेस के हाथ से गई है रही तो जबकि 40 सीटे प्लस में बीजेपी के कहा नज़र आ रही है यहाँ पर यह फाक्टर हम मान सकते है कि जैसा भरोसा जता है गया कि दिगजों को मैदान में उतारा जाए दिगजों का असर तो साफ तोर से देखा ही गया पर हम तरह से पहले जिक्र कर रहे हैं कि शायद फ्रेंट पर नहीं लाए जएगा इसे भी बड़ी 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 ख़बर 55 सीटों पर बीजेपी आगे चर रही है 55 सीटों पर बीजेपी आगे चर रही है ये बड़ा अपडेट इस वक्त हम आपको दे रहे हैं अमने के खाते में एक सीट जाती हूए नजर आ रही है पिछली बार, भेदे देखा था, अमने के खाते में जादा सीटे आई थी, पर इस बार इस बार नहीं है, इस बार भरोसा नहीं जता आ गया। स्टैटेटिक्स है वो भी हम आपको बताते चलें स्टैटेटिक्स क्या कहती है यह 36 गड़ की स्टैटिक्स है 68 सीटें 2018 में जीती थी कॉंग्रेस पार्टी ने जबकि 2023 की जो तस्मीर है वो काफी बदा चुकी है 34 सीटों पर सिमट्टी नजर आ रही है कॉंग्रेस पार्टी और 34 सीटों का ही नुकसान कॉंग्रेस पार्टी को यहां हो रहा है वही बीजेपी ठीक ठीक यह यह ग्राफिक्स में जरीवे आपको दिखाएंगे अपडेट देंगे सीधे इस वक्त रटका रुक करते हैं वहां से क्या अपडेट है सही होगी अवंति सब्सक्राइब करते हैं इस मुकाबले में हम मद्य प्रदेश के बंगाताओं का तैसला स्विकार करते हैं आज विरोधी दर्चिनाति और आज यह जो हमारा करतबे हैं हम उस करतबे पर गटे लाएं सबसे बड़ी चुनाउती है हमारे सामने नाजवान की भशेश की है और क्रिशी चेट की है क्रिशीचेटर 70% हमारे अर्थ विवस्ता का थिसा है और क्रिशीचेटर में मजबूतिया यह हमारी पार्ट में तब हम चाहिए मैं भार्तिय जन्ता पार्टी को वड़ाई जेता हूँ और उबीद करता हूँ कि जिस तकार जन्ता ने हुए समातर दिया वो उस पर खड़े उत्रेंगे और जन्ता को जो विश्वास और उने जटाया है बार्तिय जन्ता पार्टी को वो विश्वास बड़ी जिम्मेदारी से गोने भाएंगे आज हमारी दूसरी उमीद थी मैंने हमेशा कहा था कि मैं मद्यप्रदेश की मद्दातों पर विश्वास करता हूँ वो आज भी करता हूँ मैंने पिसले एक महिने से कह रहा हूँ मैं मद्यप्रदेश की मद्दातों पर विश्वास करता हूँ मैं ऐसे जब आप पूछने थे कि किती सीज़ आएगी, मैं कहता था मैं मन्दिपुदेश के मद्दादाओं पर विश्वास करता हूँ आज भी बहुत विश्वास करता हूँ और मुझे ये उमीद है कि ये विश्वास जो मंद्रिपदेश की मद्दादों ने बारतिये जनकापाटी पर रखा है, उनके साथ विश्वास नहीं हुआ हम इस पर विचार करेजिए कि क्या हमें कम्यों थे क्यों हम मद्रादा को अपनी बात नी समझाबाद, हम उवीरबार से चर्चा करके, बहारा हुआ होई या जीता हुआ होई, हम उनसे चर्चा करेजिए अग्मे उस्थिमें और उस चर्चा के पाद हम इसका निश्वास निकार होई कमलात को आप सुन रहे थे और पूरु मुख्य मंतरी दिगवजय सिंग भी वहाँ पर मौजूद थे जो दन भर्रेट 130 से उपर सीटों का हाला कि बीजोपी की जीत जो हुई है त्यासिक जीत हुई है उस पर बढ़ाई देते हुए कमलात नजराय साथी साथ उन्होंने कहा कि जनता का ये फैसला है हम सुईकार करते है और बड़ी खबर इस बीच अंबिकापुर से टियस सिंग देव चुनाव हार गई इसमत्की बड़ी खबर ये बहुत बड़ी खबर है 157 मोटों से टियस सिं से बात्रियह हार हुई है बड़ी सीट अबे कापर के सीट सभी के दिगाहे थी दपे के सीए में है और कहीं न कहीं सीएं के रेस में भी लंबे वक्त से चल रहे थी और उनका साथ तोर से कहना है कि अगर सीएम नहीं बड़ा तो चुनाव लनने का मतलब क्या अर यहाँ पर प्राजिस्तान में भारती जनता पार्टी की पूर्ण बवबात की साथ सरकार बंती वी नजर आ रही हो लेकिन मद्धप्रदेश अतीज़गड की जनता है जो लगाता चौकाने का काम कर रही है टीयस दिंदेव का आपने जिक्र किया है लगातार उन पर हम नजरे बनाये हु चुनाव हारते हुए नजर आये है कमल पाटेल का नाम सामने आता है इसमें हरदा से हैं भारते जनता पार्टी की तरव से लेकिन चुनाव हार नाम चुकें तीस गड़ के आंकड़े बहुत मैंतपूर्ण हो जाते हैं उन तमाम वी आईपी सीटों पर हम नजरे बनाई हुए थे चैंडास में का जिकर हैं वो चुनाव ज़रूर जी चुके हैं लेकिन शिफ कुमार डहरिया जो लगातार भूपेश बगेल के साथ हर प्रेस कॉंफरें इसे आप कहिए या भारतिय जनता पार्टी का मोदी मैजिक अमिच्शा का मैजिक आप कहिए लगातार इसे आपको हम अब्रेट कराएं गुलाब कमरों वो भी चुनाव आठ चुके हैं नंकी राम कवन चुनाव आठ चुके हैं ये वो प्रमुक चेहरे हैं जिन पर कर पाएं तब आप कैसे कॉंग्रेस पार्टी को लीड करवा सकते थे ये एक मैत्वपून सवाल था बड़ी बात ये भी है कि कैसे पार्टी ने चेहरों पर सवाल या पर ये भी उटता है अंबिकापूर बहुत बड़ी सीट होट सीट पियस से देव का हार जाना बहुत ब ज़र माबे रितुम लगातार ये देख रहे थे अपनी रिपोर्ट पर कॉंग्रोस को भरोसा था टियस सिंग देव भी खुद ये टियस बाबा इस बात का जिक्र कर दे थे कि भारते जनता पार्टी बहुत अच्छी टकर में है और कोई उन्हें चौकाने वाली बात नहीं होगी अगर भारते जनता पार्टी बहुमत हासिल भी करती है लेकिन मुझे लगता है कि उनकी खुद की सीट को लेकर तो आप कही न कहीं आश्वस्त से थे सभी अब आप ये कहिए कि मोदी माजिक है या फिर खेला इस बार जनता ने खेला है मधिप्रदेश अतीजगर दो अब जितु पटवारी को लेकर जनकारी है वो भी जुनाव आर गए है जीतु पटवारी का आपको जिक्र याद होगा वो कह रहे थे 135-155 सीटे कॉंग्रिस पार्टी लाने वाली है लेकिन खुद ही राविदानसवा सीट वो आर के बैट गए है बड़ी बात ही है कि लीड साव कॉंग्रिस की तरफ से लीड कर रहे है पामगड पर भी जांजी की चामपा महा समुद की तमाम एसी सीटे जहां पर कॉंग्रिस लीड करती भी नजर आ रही है लेकिन दूसरी तरफ बारते जनता पार्टी की तरफ से जो एतिहासिक आकड़े हासिल किये गए हैं उन प से पिछा जाना और कॉंफिडेंस के साथ जो आपने अभी जिक्र किया तो मुझे यहार आता अवंतिका वो हमारे साथ जुड़े थे जब हम एक्जित पोल के नतीजों को दिखा रहे थे तीस तारीक की वो तारीक भी जीतू पटवारी जी को भी याद होगी तो इसी चैनल कि जीतू पटवारी चुनाव हार गये हैं कॉंग्रेस पार्टी का बड़ा चेहरा क्या युवा चेहरा आखिर उन्हों ने क्या परिवार है तो फिर है कि आगलंग क्या जाएगा कि हार के वजय क्या रही है विडियो चनले सब्सक्राइब निश्यटीन इंदोर तो यह ला अब थोड़ा सॉफ्ट हो गए तीस तारीक को बड़ा वो आकरामर तरीके से बोल रहे थे कि चुनाब तो कॉंग्रेस पार्टी जीतेगी बहनों को पंद्रा सो रुपे देने की बात हो सिलेंडर देने की बात हो विरुजगारी का जिक्र नहीं कर रहे थे लेकिन अब आपको अब बताएं कि पटवारी भरती गुटाला सामने आए जीतु पटवारी इतनी प्रमुकता से आगे आए यह लग रहा था कि जीतु पटवारी इस बार खेला कर देंगे लेकिन असली खेला मध्यप्रदेश अतीजगर की जनता ने कर दिया है राउ से जीतु पटवारी आठ चुके हैं यह एक बड़ी अपडेट आपको दे हैं कि इसकी देखी थी रोकना जाओंगे से बीच बड़ी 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 खबार पहले दर्शकों को बता दे 157 वोट से चुनाव हारी मिया अपडेट इस वक्त दर्शकों को दे रहें 157 वोट से चुनाव हारे टियस से देव डेपिटी सीम है और सीम के रेस में लगातार चल रहे थे और अब ये जो हार टियस से देव के खाते में आई है कई सारे सवाल खड़े करती है बिलकुल बड़े चेरों का सिकर रितू कर रहे है 157 वोट से चुनाव हारे टियस सिंग देव टियस बाबा जो कि उपमुख्यमंत्री बनाए गए थे चुनाव के ठीक कुछ दिन पहले ही तीन से चार महिने वो उपमुख्यमंत्री रहे और मुख्यमंत्री बनने की राह पर चलने की कोशिश कर रहे थे लेकिन इस बार जनता ने उन्हें नकार दिया है और मातर 157 वोटों से चुनावारे हैं टियस सिंग देव एक ऐसा नेता कॉंग्रेस पार्टी में जो कि अपने सरल और सहज स्वभाव के लिए जाना जाता है टियस सिंग देव टियस बाबा के नाम से भी उने संबोधित करते हैं लोग स्वास से मंतर अले जैसी मातर पुण जिम्मदारी वेश सबाल रहे थे और बाद में उन्हें उप मुक्य मंतरी तक बनाया गया और अब टियस सिंग देव जो देख रहे थे रास्ता वो सीम कारयाल है सीम आवास का देख रहे थे और यहां पर जो अमीद थी वो अब पूरी तरह से खत्म हो गई है और प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी की तरफ से प्रतिक्रियाई माइक्रो ब्लॉग इंसाइट एक्स पर उन्होंने लिखा मध्यप्यदेश, राजस्थान और 36 गड़ के चनाव परिणाम यह बता रहे हैं कि भारत की जलता का भरोसा सिर्फ और सिर्फ सुशासन और विकास की राजनीती में है उनका भरोसा भारतियत जलता पार्टी में है भाजपा पर अपना स्वेह, विश्वास और आशिरवाद बरसाने के लिए रिदय से धन्यवाद करता हूँ प्रदानमंत्री नरेंद्र वोधी का यह ट्वीट, यह माइक्रोव्लोगिंzen साइट एक्स पर उन्होंने प्रतिक्रियादी है और आवब यह प्रतिक्रियाओं का दौर आगे जारी रहेगा आप से कुछी देर में रितु प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी भारतिय जनता पार्टि के दिल्ली कारेले भी पहुंचने वाले जहां पर आपको पहुंचाई रहें लेकिन अभी तक जो अपडेट्स हमने दिये दर्शकों को उन्हें लेकर हम भी चौप गए हैं बड़े बड़े चहरे हार गए टिये सिंग देव चुनाब आप आप गए जीतु पटवारी चुनाब आप गए और पगन सिंग कुलस्ते जैसा चेहरा जोगी केमर में मंतराले की जिम्मदारी समाल न था वो भी चुनाब आप आप डेट पाटन से सीम भुपेश बगेल आगे हैं जीत के ओर है वो रामपुर से नंकी राम कवर पीछे चल रहे हैं दुर्ग से ग्रामीर दुर्ग ग्रामीर से तामर दोस्ता हो भी पीछे चल रहे हैं ये एक बड़े फेक्टर है जो और हिंटी बेंट में एक बार फिर लहराया है भगवा पर्चम और ये देखिए यहां पर आगए हैं प्धारमन सीमोधी हाथ लाते हुए ग्राफिक से जरीए ये दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम में एक बार फिर लहराया है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेड लगातार जारी रहेगी सुमित बिलकुर लगता कवरे जारी है जब तक की आकरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुजहान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिज़र्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्द प्रदेश उमद गला की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते, मद्ध प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है, 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है। बीजेपी का कबजा, पन्ना से मंत्री ब्रचेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं, कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं, ये एक बड़ा फैक्टर, ये एक बड़ा फैक्टर, 36 गर की दस बात हैं, 36 गर में 54 सीटो पर बीजेपी की बढ़त है, प्रचेंद बह कोशिक आगे हैं, बिल्कुल, और अंबीकापुर से जिप्टी, सीम्टी, सिंग्देव पीछे चल रहा है, बहुत बली कबड़, पाटन से सीम भुपेश बगेर आगे हैं, जीत के ओर है वो, रामपुर से नंकी राम कवर पीछे चल रहे हैं, दुर्ग से ग्रामीर, दुर से भगवा पर्चे में एक बार फिर लहराया है, तो चुनाव मतलब न्यूज 18, और इसलिए हम आपको कह रहे हैं, आट बचकर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था, पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया, वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया, और दस बरि बात हैं, मद्द परदेश उ मद्द गर्ना की दस बरि बात हैं, बुदरी से सीएम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते हैं, मद्द परदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है, 166 सीव पर बीजेपी की बढ़त नज़रा रही है बुद्री से सीमशिवरा सिंग चाहान जीते दिन्नी से नरेंदर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुराणपुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मत्गर्णा की बड़ी बाते होशंगा बाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद पृताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा बीजे पीए अपना सीतापूर से मंत्रिया मजीद भगत आ रहे हैं कॉंडा गाउं से मोहन मरकाम हारे हैं देखे बड़े इस चेहरों ने रापर हार हासिल की है राजनन्द गाउं से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिल्हासर दरम लाल कौशिक आगे है बिल दुर्ग से ग्रामीर से तामर्दो साहू भी पीछे चल रहे हैं यह एक बड़े फैक्टर है जो आपको चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बचका तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला लतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगल कवरे जारी रहेगी सुमित की बढ़त नज़र आ रही है बुदरी से सीएमशिवरा सिंग चोहान जीते दिमनी से नरेंदर सिंग तोमा न जीत हासिल की बुरानपुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मत्गर्ना की बड़ी बाते होशंगाबाद से सीता सरन शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वारा से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का अबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद पृताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ बर काम हाने देखें बड़ेस चेहरों ने जहां पर हार हासिल की है राजनंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिल्हासर दरम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम टीए सिंग देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ इस फेक्टर है जो आपके बेंट में एक बार फिर लह रहा है भगवा पर्चम और यह देखिए यहां पर आ गए हैं पजार मंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक से जरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम है एक बार फिर लह रहा है कि तो चुनाव मतलब इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बचकर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक यह मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमेट बिलकुल लगता कवरेट जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बचकर तीन मिनट पर हमने पहला रुजान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्ध प्रदेश उमद गला की दस बड़ी बात हैं येम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंदर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुड़ान पुर्स जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंतरी ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ बर काम हाने देखें बड़े इस चेहरों ने जहां पर हार हासिल की है राजनंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिल्हासर दरम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सी एम टीए सिंग देव पीछे चल रहा है बहुत ब बेंट में एक बाद फिर लह रहा है भगवा पर्चम और यह देखिए यहां पर आगए है धार्मन सी मोधी हाथ लाते हुए ग्राफिक से जरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह रहा है कि तो चुनाम मतलाब न्यूश्य आप नगातार बोल बहुमत मिलेगा इस आपड़े की उम्मीद थी निच्चे उम्मीद थी क्योंकि मैं फिल्ड में घुम रहा था मैंने डब्बे विदाल समाओं का कई बार दोरा किया मैंने कार्यकरतों की नब्द पेचानी मैंने आदरिया प्रदान मंत्र जी गरीप लानी होजनाय जो तक पहचान क्यों नहीं पा रहे थे लोग सभी बीज़ेपी को अंडरिस्टिमेट कर रहे थे अब वो तो उनकी बुद्धी का हो जाने लेकिन मैंने मेरी बात ही जो मैं कह सकता हूं नहीं पहचान पाये तो वह भूबत रहे और भारतिया जंता पार्टी कार्यकरता आदार बेच पार्टी है और जहां भी जाता हूं मैं पहले मेरा काम ही दून को शक्रिय जो ногा ब मैं पहले फेंशी viscos की जिफ्कति कहां से लिखनी शुरू ही ठीब आप के बहुत वक्त आद गजार दियो और पूरी कहानी लिखी को मैं बता कि कही ही आपनी जीत की प्रवारी प्रवारी बने और आते ही आप बैठ करके पता लगा ज़र मैं अलग अलग तरह की बैठ के लिए मैंने संभाग वाइश बैठक ली मोर्चों की बैठक ली तो मुझे लगा कि नीचे तत्व है ताना है नीचे सिर्फ जाकरत करने की जुरूत है और वो हम सब लोगों ने मिल करके यहां के पीजेपी की पूरी यूनिट ने मिल करके किया और हर कारकरता इस पठकता में अपना योगदान दिया इस यग को मान करके उजिया जीत के यग में अपनी आहुत ही डाली उशी का परणाम है और आदे ने नरेंदर मोदी जी के उपर बरोशा और उनका विश् पर में काम करने जा रहा है क्योंकि अमेरिका को कहना पड़ा ये रसिया और उक्रेंट में को युद रोख सकता है तो मोदी रोख सकता है इसलिए मोदी वेक्टर तो हमारा लीडियल हमारा कारिकरता नेता है वो लेकिन अब वो विश्व के नेता है विजएपी कैसे आगए आपसे में वही सवाल कर वार की लोग सब कि मैं जा जाता हूं वा क्या होता वस यही बता देना कि पता नहीं उस आदमिक पास क्या है अब चेहरा कौन होगा ये सवाल अब अगला उसका ये मेरे भिकार से तर में नहीं हमारा सिस्टम की पार्टी है पारलेमेट बोर नेड़े करता पारलेमेंट बोर बैटेगा यहां कोई प्रेवक्षा का आएंगे वह प्रेवक्षा किया मजदाक दिल की मीटिंग लेंगे वो ओम माथूर को जिन्होंने जीत की पठकता लिखी रितू और ये ओम माथूर से बात करे थे अब रिशेख हमारे सयोगी ओम माथूर का वो ट्वीट रितू मुझे याद आता है जब इन्होंने लिखा था एक्जिट पोल आने के बाद जो एक्जिट पोल दिखा रहे थे कि 36 में भारतिय जनता पार्टी पिछड रही है कॉंग्रेस पार्टी की सरकार एक्जिट पोल में बनाई जा रही थी उस एक्जिट पोल को देखने के बाद ओम माथूर ने वो जो ट्वीट किया था वो मुझे यादा देखिए ये सब धरे का धड़ा रह जाएगा और जनता बीजेपी का साथ देगी जब उनसे पूछा गया क्या फार्मूला अपने अपनाया जीत के लिए तो उन्होंने कहा कि मोधी फाक्टर नहीं चला है और मोधी फाक्टर पूरे विश्वों में चल रहा है तो राज़ में क्यों नहीं चलेगा बिलकु निशित उपसे और उस समता तक पहुचा है और सरकार के खिलाफ लोगों ने जा करके वोट किया है और ये एक बार फिर से जो आकड़े है वो हम आपको इस वर्चुल सेट के मादिन से दिखा रहे मध्यप्रदेश की तस्वीरे रितू ये इस वक्त 230 विदान सभा सीटों वाली इस मध्यप्रदे सब कुछ किये गए पर वो धरे के धरे रहे गए ओवर कॉंफिडेंस में कॉंग्रस निकल ली राजनिती जो है राजनिती से कहीं न कहीं हाथ दो बैठे हैं कॉंग्रस के नेता और ऐसी ही तस्वीर दिख रही है हर कहीं निश्यत रुपसवर ये जो इस वक्त ये आप देख रहे हैं ये वर्च्वल रियालिटी का सेट जरूर है लेकिन ये रियालिटी है ये सच्चाई है इस वक्त एक सुरसट सीटों पर लीड कर रहे है भारते जंता पार्टी जिसमें से कई सीटों पर परिनाम स्पष्ट हो देखे चपन सीटों के साथ लीड कर रहे है भारती जंता पार्टी वही 33 के साथ कॉंक्रस कॉंक्रस पिछड़ गई उस बार 36 गर के बारे में बलकुल आसा सोचा नहीं गया था पॉलिटिकल एनालिस्ट लगातार कह रहे थे कि नहीं यहां पे तो कॉंक्रस ही आईगी वो महदप्रदेश में ही नहीं राजस्थान में भी और चतीज़गर में भी जिस तरह से सक्ता में वापसी की है बीज़पी ने वाकई यहां पर सबको हरान करने वाली यह तस्वीर है पचीस सीटें बीज़पी के पांच कॉंग्रेस के और अन्य के खाते में शून में सीटे गई है यहां पर अच्छा प्रदेशन मतलब बीज़पी ने किया है साफ दोर से समझा जा सकता है पिछली बार के मुकापले यहां पर अगर हम बात करें मालवा निमार की मालवा निमार की बात करें 66 सीट कुल है यहां पर 49 पर बीज़पी ने जीत दर्च कर दिये तो महीं कॉंग्रेस 16 पर से मट करके रह गई अन्य के पास यहां पर प्रदेशन बहुत अच्छा था पिछली बार हमने देखा था किस तरह का प्रदेशन कॉंग्रेस ने किया था पर पलट गई पलट गई पूरी नई आई पलट गई क्योंकि आदिवासियों को लुभाने के लिए हम कहें या आदिवासियों के लिए काम करने के लिए कहें तो वो काम किया गया इसलिए तस्वीर बदली हुई नजर आई यह तस्वीर महा कोशल की हम आपको दिखा रहे ह पर 38 सीटे BJP के खाते में 23 गई है, कॉंग्रस के खाते में 15, अन्ये के पास कोई सीट नहीं आई है। पर 38 सीटे के खाते में 25 सीटे के खाते में 25 सीटे के खाते में 7 सीटे गई है। रह गई कॉंग्रस, आगे, आगे हम बात करते हैं मध्य की 36 सीटे याँ पर है, BJP के खाते में 32 चली गई है, बहुत बड़ी बात है, कॉंग्रस के खाते में सिर्फ चार जा पाई है, यहाँ पर भी प्रदर्शन अच्छा नहीं देखा पाई, कॉंग्रस आने के खाते में 29 सीटे भारतिय जनता पार्टी, जिस पार की प्रदर्शन भारतिय जनता पार्टी का यहाँ पर बहतर रहा है, और इस प्रदर्शन की आगे जो तस्वीर है, नितू कुछी दिर में और क्लियर हो जाएगी, यहाँ पर तस्वीर आएगी, जब रिजल्ट्स पूरी तरह से गोशित हो जाएंगे अभी कुछ-कुछ रुजान जरूर बचे हुए हैं अभी आना और नरेंदर मोदी, प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी का ये वो ट्वीट दिखाते हैं, जनता जनार्दन को नमन करते हुए प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने लिखा, मद्यप्रदेश अत तीज़गर के चिनाव परिनाम ये बता रहे हैं कि भारत की जनता का भरोसा सुशासन और राजनीती में है उनका भरोसा बीजेपी में है ये ट्वीट प्रदान मंत्री नरेदर मोदी दुवारा किया गया भाच्पा पर इसने बरसाने के लिए आपका धन्यवाद हमारे बीजेपी की सरकार बनाने के लिए वही ग्रे मंत्री केद्रे ग्रे मंत्री अमिशाने में ट्वीट किया भाई बैने ने प्रदान मंत्री श्री नरेदर मोदी पर भरोसा जताया अपना विश्वास जताया बीजेपी को जताया इसके लिए धन्यवाद देता हूँ इस पर ये ट्विक किया है प्रदान बंतरी नरेंद्र मोदी जी की नीतियो और बीजेपी की विचारधारा को जनता का समर्थन का उसको प्रणाम कर रहे है प्रचन जीत के लिए सीएम शिवराच को बधाई ये जेपी नडडा ने कहा है लिखा है ट्वीट किया और लिए चलते हैं आपको अवंतिका हमारी सहयोगी हमारे साथ जुड रहे हैं उसे बात करेंगे और अवंतिका आपसे कुछी देर में आपको स्क्रीन पर यहां दिखाई देंगी और उसे जानेंगे अभी क्या है जो नए अपडेट्स है चुकि लगातार अपडेट्स हो र मुझे लगता है कि आप भी वो संकेत समझ रहे होंगे कि मंदप्रदेश बीजेपी में अप किस तरह की हल चल चलने वागे एक और मैतवपून बात चुकि हम उन आकडों का जिक्र कर रहे हैं जो एतिहासिक इस बार है ट्रेंट्सेटर इस बार है गोविंद पुरा विदा विदानसभा क्षेतर से वो प्रत्याशी के नाम में आपको बता देती हूँ गोविंद पुरा विदानसभा सीट जहां से बीजेपी की प्रत्याशी है जो लीड कर रहे हैं साथी साथ ये भी है कि एक लाख वोटों के साथ जब लीड करते हैं तब आप ये समझ सकते हैं कि एतिहासी गोवमत के साथ बढ़ रहे हैं लेकिन एक और बड़ी बात एक और बड़ा अपडेट बजनावर को लेकर जानकारी राजवर्धन सिंग दत्तिकाओं भारती जनता पार्टी की तरफ से चुनाव हार चुके हैं यश्पाल सिंग सुसौधिया चुनाव हार चुके लीड करते हुए जैनत मलाई आपको नजर आएंगे कार्ते खरी शंकर लीड कर रहे हैं लीडिंग की लिस्ट से जादा वो लिस्ट चौका रही है जिसमें हारने वाले प्रत्याशियों के नामें 36 गण को लेकर भी यही जानकारी शविंद्र कर्मा चुनाव हार चुके हैं ग्रे मंत्री पीछे चलते हुए नजर आ रहे हैं आपको बताएं कि जैसिंग अगरवाल वो भी वियाईपी के लिस्ट में आते हैं लेकिन चुनाव हार चुके हैं कुछ ऐसी चीज़े हैं जो निश्च तौर पर चौका रही हैं टियस बाबर चुनाव हार चुके हैं आप अभी और कितना चौकाने वाली हैं आप आपने नहीं सोचा होगा निश्च तौर पर की चुनाव हार जाएंगे और ऐसे तमाम लीडर्स जो के लगातार इस रेस में आपको नजर आएंगे से भरते जनता पार्टी के लिए ना सिर्फ नेता की तरबल की प्रवक्ता की तरब मेडिया से रूपर होते हुए नजर आएं लेकिन इसके बावजूद अपनी बात को जनता तक पहुंचाने में शायद काम्याब नहीं रह पाए और ये एक लिस्ट जिसमें निश्च तौ प्रोजेसी नेता का हम जिक्र कर रहे हैं या फिर जिस तरह से यहां पर और नामों का जिक्रून होने क्या बड़े-बड़े नाम यहां पर है मैं कई बर कन्फ्यूज हो जा रहा हूं कि आके भी हो कर रहा है जी तो पटवारी क्या करे एक बड़ दो उतने दर्शकों को सु कि हो गया है मैंने पूरी बाद बोली आप लोगने टक्कर दिया ओंट बुड़े बाद बुड़ you आपको पूरी बाद बुड़े एक लास सबाल है मैंने पूरी बाद अपलोग उनडा लाउन्ची बैठर करने वाले हो हम डिए भी तो निकला हूं प्रवाइब दास नजर आ रहे हैं जी दूबटवारी निराश भी हैं कुछ नहीं कहने के लिए उनके पास अब कुछ नहीं है शायर निराश आत लगी है इस वज़े से क्योंकि उन्होंने जिस तरह का कॉंफिडेंस दिखा था यहां उसको और कॉंफिडेंस कहें दावा कर दिया था कि 130 से उपर सीटे हमारे पास आ रहे हैं कुछ भी करके आ रहे हैं आप ये मेरा वीडियो सेफ करिए 115 सीटे ने तो मुझे याद आता है वो जो जो हमने बाचीत किती एग्जिट पोल के दिन आपको याद होगा उस वक्त जीतु पटवारी जुड़े थे इसी मंच पर राव विदान सभा सीट से कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्याशी थे और अब वो हार चुके हैं और उस व आपको लगातार दिखा रहे हैं जशने तो सुभा से ही हम देख रहे हैं पर सबसे पहले हारने वाली टीम ने जशने मनाया था कंग्रस को अभी उठानी पड़ी है यह 2024 वह बहुत भारी पढ़ने वाली है और सीधी बात, इंडिया गटबंदन की हम बात करें, उसमें पूरा इंपक्ट डालेगी, जो सहयों की दल है, वो भी कहीं न कहीं, आप किनारा करते हों नजर आएंगे, बेद कुल, बेद कुल, आई एंडिया ये, वो गटबंदन तो आप समझें, कि कॉंग्रेस पार्टी के हाँ से तो गया ही, साथी साथ नकुलात का वो जिक्र भी हम लगातार कर रहे थे, जिसमें कह रहे थे, कि साथ तारे को पिता जी का शपत ग्रहन समारो है, तमाम नेता पहुचना है, आप भी पहुचेगा, आप कहां पहुचना है, अब उनसे पूचेंगे, अब एक और चुनाव हार चुके हैं, कौन मैंतुपून अपडेट, शविंद्र कर्मा, वो भी चुनाव हार चुके है, जिन्हें के राजनीती में पार्टियों की पहचान कहा जाता है, लेकिन वो चुनाव आर गया, चाहे वो बीजेपी के फगन सिंग को रस्ते हो, या फिर बड़े बड़े चेहरे कॉंग्रेस पार्टी के हो, और रेक्शन भी आने लगें केंद्रे मंत्री अब राग ठाकून में क्या कुछ का, वो भी सिंभाते हैं, मंत्री सीधा उनका रुख करते हैं, अनुराग जी आपका अबिरंदन है, सबसे पहले तो मैं यह जानना चाहता हूं आ और जैसे पूरी दुनिया को भारत और भारत के नितरता पर विकास है, वैसे तीनों राजियों की जनता ने अपना विश्वास व्यक्त करके बताया है, डबल इंजन की सरकार ही चाहिए, क्योंकि लास्ट माइल डिलिवरी जन जन के कल्यान के लिए गरीब कल्यान के यही का करते हैं, और मैं एक बात यहां पर और कहूंगा, जीत का सहरा मोदी जी के सिर जाता है, क्योंकि मोदी जी का ही चेहरा था, मोदी जी पर ही जनता ने विश्वास व्यक्त किया है, मोदी जी ने ही संकर्प लिया था कि इन राजियों का कल्यान करेंगे, और गरीब कल्यान का योजनाओं का एक बहुत बड़ा लाब और मोदी जी का इमानदार चेहरा का बहुत बड़ा भरत्पा को मिला है जी लेकिन दो चीजे बहुत एहम है एक तो हिंदी पट्टी में कॉंग्रेस का सफाया हो गया है और ये वो चुनाफता जिससे पहले सनातन को लेकर बहुत सारी बाती की कई बहुत सारी अफशप्ट की गए और मीडिया को भी टार्गेट किया गया क्योंकि आप आएंड बी मिनिस्टर है क्या आपको लगता है कि देश की जनता ने एक बड़ा संदेश दिया है कॉंग्रेस को और विपक्षी दलों को गमंडिया गटबंदन का गमंड और अहंकार चूर चूर हुआ है जिन्होंने तिरसकार और बहुषकार किया था मीडिया का आज देखिए उनके लोग भी आपके चैनल पर नहीं आ पा रहे हैं जनता है सब जानती है और मैं एक बार जरूर कहूंगा इन्होंने जहां जहां लोगे वाइदे और दावे किये वहाँ साफ हो गये है महादेव एप घोटाला किया महादेव का शराप कॉंग्रे साफ गोठान घोटाला किया गव माका शराप कॉंग्रे साफ गंगा जल की जूटी सौगंद खाकर का था शराब मुक्त 37 गड़ करेंगे मा गंगा का शराब कॉंग्रेस साफ गरीबों को लूटा और जूटे बाइदे किये गरीबों का शराब कॉंग्रेस साफ तो कॉंग्रेस को मैं इतना ही कहूंगा ये गमंडिया गठबंदन का गमंड तो तूट गया अब इंडी गठबंदन के सामने है ये स्पष्ट हो गया है जो हम उस समय भी कहते थे ना नेता है ना नीती है और नियत में भी खोट है और पूरे चुनाब में आपने देखाओगा मीशी ना सुर्था ना ताल था अपनी डफली अपना राग था और इनका कहीं ताल मिल नहीं था आज दरकिनार करके बैटे हैं जनतन इनको नकार दिया है लेकिन हमने पहले सनातन का विरोध देखा अब हम देख रहे हैं परवीन चक्रवरती हैं कॉंग्रेस के स्टाटिजिस्ट हैं वो उन्होंने ट्वीट करा हैं नौर्स वर्सिस साउथ की बात लाइन ले रहे है क्या आपको लगता है साउथ में तिलंगारा में कॉंग्रेस की अच्छी जीत हो रही है सब्तर सीटों वाली जीत हो रही है बड़ी जीत हो रही है लेकिन नौर्स वर्सिस साउथ का डिवाइड लेके आना क्या आपको लगता है वाजव है अनौर्वाक अमिश्टिस में नया क्या है कॉंग्रेस की शुरू से राजनीती वही रही जो अंग्रेज करके ग divisions भाटो और राज करो ये जाती धर्म संपरदाय के नाम पर बांटते रहे अब उत्तोर धक्षन के नाम पर बांटें गए इनका काम ही बांटने का है और हम सब का काम है भारती अंता पार्टी का एंडिये का कि सब को जोड़ के चलना है हम सब का साथ सब का विकास की बात करते हैं और ये लोग ये जाती को लेकर आते हैं अपने गोशना पत्र में लेकिन जनता ने इनको करारा जवाब दिया है जनता विकास चाहती है सुसाशन चाहती है और नरेंदर मोदीजी ने ठीक कहा कि उनके लिए युवा किसान महिला और गरीब यही जातिया है और उनके कल्यान के लिए की बात करने का प्रयास हुआ है यह हानिकारक है देश के लिए क्योंकि साउथ हो नौर्थ हो मद्ध भारत हो इस्टन भारत हो है तो पूरा देशी यह जितना मर्जी प्रयास करें जाती धर्म संपर्दा एक शेतर के नापर देश को बाटने का प्रयास करें कि कॉंग्रेस करेगी बार-बार कुछ प्राप्त नहीं हो देश की जन्ता बहुत समझार है बहुत भली बांती जानती है कि क्या करना है जीत तो आप लोगों की आसान होगे लेकिन मुख्य मंत्री को चुनना थोड़ा मुश्किल होगा तीनों राज्यों के अंदर मद्य प्रदेश में तो क्या शिवराज जी आएंगे राजस्तान में कौन किसको लाएंगे 36 गण को लेकर तो अभी काफी सारी अटकले लगाई जा रही है इस पर आप कुछ कहना चाहते है आप बिल्कुल चिंता ना करें मीशी जी जिम्मेदारी हम पर छोड़ दी थी हमारे विधायकों पर पार्टी के नेता पर छोड़ दी थी जनता की अपेक्षा के उनसार ही हम लोग ऐसे मुखे मंतरी बनाएंगे जो संकल्प जो लिया उसको पूरा कर सके एक सवाल राहूल गांदी का मैजिक क्या आपको रखता है तिलंगाना में चल गया है अगर आप तिलंगाना में भी देखेंगे भारती अंता पार्टी का वोट शिर्ट साथ से बढ़के सीधा पंदरा परसंट पे वातावरें तिलंगाना में भारती अंता पार्टी नहीं बी आरेस के ख़ड़ा किया उनके भरष्टाजार परिवारवाद को उजागर किया बेनकाब किया यह सचाई है कि हमारा वोट बैंक दुगने से ज़्यादा हुआ है सीटे हमारी एक थी उससे बहुत बढ़कर कही गुना ज़्यादा बढ़ रही लेकिन जो बात आती है सरकार बनाने की वो कहीं न कहीं उस जो एक वैक्यूम था उसका लाब कॉंगरेस को मिला है लेकिन मैं इतना ही कहूँगा अगर एक जीत वो देश को बांटने का रास्ता दिखा रही है तो इससे बड़ा दुर्भाग्या क्या होगा यह जीत इसलिए नहीं कि आप देश को बांटने पे चल पड़ो जी वर्ट कप गुआ था हाली में आपको याद होगा मिशी अगर आपको याद होगा राहुर गांदी जी ने जब केरल से चुनाव जीता था तो उसके बाद उन्हें कहा था कि उत्तर के लोगों को कुछ समझ में नहीं आता है उनकी सोच सताई नहीं ने उससे में भी की थ जिस अमेठी से वो कई वर्षों तक जीत कराते रहे उन्हीं को नीचा दिखाने का अरसंबब प्रयास किया और कितना नीचा दिखाओगे उत्तर को और कितना नीचे दिखाओगे हिंदी भाशी लोगों को और कितना नीचा दिखाओगे और देश को बांटने का प्रयास कर यह बांटो और राजकरो की राजनीती नहीं चलेगी दो हजार चौबिस में दो हजार उन्नीस से बड़ी जीत भरती अंता पार्टी की होगा। हम हर चौनाव को बड़ी गंभीरता से लेते हैं लड़ते हैं जमीन पर मेहनत करते हैं और चुनकर आने के बाद किये वाइदों को पूरा करते हैं यह कोई अहंकार नहीं मैंने यही कहा कि दो हजार चौबिस की जीत और बड़ी हो सुनिशित करने वाली हो जनता क्योंकि डब पांच वर्षों में जनता ने देखा कितना नुकसान हुआ अब की बार जनता ने भरपाई कर दी है राज्यों में पांच महिनोबात के इंदर में भी रिकॉर्ड जीत दर्ज कराएगी और मोदी जी को नेता चुनकर देश को और आगे बढ़ा कर जो दसवे नंबर से पां मोदी सरकार जुरू बनाएगा वन फाइनल क्वेश्चन वर्ड कप का फाइनल मैच था और भारत उस मैच को हार गया था और राहुल गांदी ने उसके बाद कुछ बोला था मैं उसको दोराना नहीं चाहता क्या आपको लगता है क्या जंता ने एक मेसिज दिया है एक संद कर आएं जंता इसको सविकार नहीं करती कि उनके द्वारा चुनेगे नेता पर इतने घटिया शब्दों का परयोग किया जाए आप गुजरात से लेकर देश के चुनाव तत कभी भी ले जीजिए जब जब कॉंग्रेस ने हलका पन दिखाया निचले स्थर की राजनीती की अब शब्द बोले तब तब जंता नहीं जवाब दिया मोदी जी को कुछ नहीं कहना पड़ा तो कॉंग्रेस जितना नीचे गिरेगी जितने घटिया शब्दों का अप्योग करेगी मोदी जी उतने ही निखर कर आएंगे कमल उतना ही खिलता जाएगी चरिया अनौवाग जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमार से जुनने के लिए और आपको बहुत बहुत शुक कामना है फिर से इस भववे जीत के लिए तो बीजेपी की तीन राज्यों में बंपर बहुमत के बाद प्रतिक्रियाओं का दोर लगाता जा रिए जिस तरह कि जीत दर्च की है बीजेपी ने उस पर हर कहीं भगवा मैं माहूल हो गया है लगातार ये महा कवरेट जारी रहेगी या रुकर एक छोड़े से ब्रेक के लिए मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी के लिए हम आपको कह रहे हैं आट बचकर तीन मिनिट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमेट बिलकुल लगता कवरेट जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बचकर तीन मिनिट पर हमने पहला रुजान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्परदेश उमद्गला की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सी एम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते यह मद्परदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बाहत नज़र आ रही है जीत चुके हैं बिल्कुल पीजे पीका कबजा पना से मंतरी ब्रजिंद प्रताब सिंग भी जीत चुके हैं कॉंगरेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर, ये एक बड़ा फैक्टर, 36 गर की दुस बात है, 36 गर में 54 सीटों पर BJP की बढ़ात है, प्रचंद बहुमत की ओ, 36 गर में भी BJP है अपरना सीतापूर से मांत्रिया मजीद भगत हा रहे हैं, कोंडा गाउ से मोहन मरकाम हा रहे हैं, बड़े इस चेहरों ने इस राम पर हार हासिल की है, राजनन गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है, जीत बिलहासे धराम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल, और अंबीकापुर से जिपटी सीम टीय सिंग्देव पीछे चल रहा है, बहुत बली कवर, पाटन से सीम भुपेश बगेर आगे हैं, जीत की ओर है वो, राम पुर से ननकी राम कवर पीछे चल रहे हैं, दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से तामर्द साहू भी पीछे चल रहे हैं, ये एक बड़े फेक्टर हैं, जो आप तदर आपने दिखा रहा हैं, भगवा पर्चम और ये देखिए, यहाँ पर आ गए हैं, पधारमन सी मोदी हाथ लाते हुए, ग्राफिक से जरीए, ये दिखा रहा है, इस तरह से भगवा पर्चम एक पर फिर लहरा है कि तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं, आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया, वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया, और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरे जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले, आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुजान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया, दस बड़ी बात हैं, मद्ध प्रदेश उमद गला की दस बड़ी बात हैं, बुदरी से सीम शिवरा सि चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की, बुदरान पुर्स जीती हैं, अर्चना चितनिस, ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है, चिन्वारा से कमला जीत चुके हैं, बिलकुल, PCC अध्रक्ष बैतू जीत चुके हैं, कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं, ये एक बड़ा फैक्टर, ये एक बड़ा फैक्टर, 36 गर की दस बात हैं, 36 गर में 54 सीतों पर BJP की बढ़त है, प्रचन्द बहुमत की ओ, 36 गर में भी BJP है, बड़ा सीतापूर से मांत्रिया मजीद भगत हा रहे हैं, कॉंडा गाउं से मोहन मरकाम हा रहे हैं, बड़े इस चेहरों ने इस राम पर हार हासिल की है, राजनन्द गाउं से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है, जीत बिलहासे धराम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल, और अंबीकापुर से जिपटी सीम टीय सिंग्देव पीछे चल रहे हैं, बहुत बली कवर, पाटन से सीम भुपेश बगेर आगे हैं, जीत के ओर है वो, राम पुर से ननकी राम कवर पीछे चल रहे हैं, दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से परचे में एक बार फिर लहराया है, तो चुनाव मतलब न्यूज 18, और इसलिए हम आपको कह रहे हैं, आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था, पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया, वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया, और आखरी नतीजे दस बड़ी बात हैं, मद्द परदेश उमद गर्ना की दस बड़ी बात हैं, बुदरी से सीम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते, मद्द परदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है, 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुदरी से सीम शिवरा सिंग चोहान जीते, दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासल की, बुदान पुर्स जीती हैं, अर्चना चितनिस, ये मत्गर्ना की बड़ी बाते, होशंगा बात से सीता सरन शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं, बिल्कुल, PCC अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर, BJP का कबजा, पन्ना से मंत्री, ब्रजेंद पृताप सिंग भी जीत चुके हैं, कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं, ये एक बड़ा फैक्टर, ये एक बड़ा फ नापरहार हासिल की है, राजरंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रामान सेंग को मिली है, जीत, बिल्हास दर्म लाल कौशिक आगे हैं, बिल्कुल, और अंबीकापुर से जिप्टी, CMT, सिंग्देव पीछे चल रहा है, बहुत बड़ी कबग, पाटन से CM भुपेश बगेर आ मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी महा संगराम 2023, नमस्कार न्यूज 18 के सबसे बड़े मंच मध्यप्रदेश 36 गर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अंश्रिका पाठक आज मध्यप्रदेश विधान सभा से सीधे हम डिबेट करेंगे आज जो कुछ भी तमाम सीटे बीजेपी के खेमे में गई, कॉंग्रिस में गई, तमाम बयान आपने देखे सुबह से ही हमारे तमाम रिपोर्टर, हमारे तमाम सयोगी, आंकर्स न्यूजरूम से आपको दिखा रहे थे, ग्राफिक्स के जरिये, एलेक्शन डेस्क से हम आपको सबसे पहले दिखा रहे थे कि आखिर कहां पर कौन आगे है, कौन पीछे है, किस नेता ने क्या बयान दिया और किस ने किस के बारे में क्या कहा हलाकि इस सुभा से ही ये सलसला जारी है, लेकिन आज सीध है मध्यप्रदेश विधान सभा से, आज हम डिबेट करेंगे कि आखिर आज के नतीजे, आज के जो रोजहान साव ने आए, उसमें कितना परिवर्तन 2018 के मुकाबली देखने को मिला, क्योंकि आरम ही प्रचण रह तो आगे क्या होगा आप खुद ही सोच लीजे, मैं मैमानों का यहां परिचय करा देती हूँ, आप से हमारे साथ आज मौजूद है, कॉंग्रेस से, संतोष गौतम जी इस बीच हमारे साथ मौजूद है, आज जानेंगे कि आखिर कहा किसने कितना दम लगाया और इतना बड़ा परिवर्तर, इतना बड़ा चेंज, बीजेपी 167 से आगे, कॉंग्रेस 62 पे, कई ऐसे बड़े दिगश नेता भाती जनता पार्टी के जीते तो कई मंत्री ऐसे भी हैं, जो हार गए हैं, लेकिन सबसे पहले बीजेपी की तरफ आना चाहूंगी मैं, आज तो आपके लिए सबसे खास दिने क्या कहेंगे, एक शब्द में, किसको देंगे जीत कश रहें? तो देखिए, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद करते हुए ये नजर आ रहे हैं, लेकिन पॉलिटिकल एक्सपर्ट से जानना ज़रूरी है, कि इस बार मध्यप्रदेश में कौन सा फैक्टर काम कर गया? देखिए, दो बड़े फैक्टर मुझे लगता है, दो बड़े फैक्टर इसमें काम किये हैं, एक तो जैसे अभी हमने कहा था कि मोदी की गारंटी सब गारंटीयों की भी गारंटी है, तो नरेंद्र मोदी सरकार का जो दस साल का अब तक का ट्रेक रिकॉर्ड रहा है, भार प्रदान सबा चुनाओं के जो नतीजे हैं, नाकिवल मदप्रदेश के, चतिजगर के और आजस्थान के भी, वो ये बताते हैं कि 2024 के लिए जनता अभी से तैयार है, मोदी की गारंटी पे भरुसा किया है, क्योंकि मुक्कमिंत्री का चेहरा तो भारती जनता पार्टी ने पास आओंगी सतीज जी, मेरे साथ इस वक जुड़े है मीडिया उपाध्यक्ष कॉंग्रिस पार्टी के संतोष जी, संतोष जी क्या उम्मीद थी कि इस तरीके की हार होगी? बिलकुल उम्मीद नहीं थी इस परिणाम की और निश्चित रूप से हम देखेंगे कि कहा कमिया रह गई हमारी स्ट्रेटेजी में और निश्चित रूप से भारती जनता पार्टी जो इस मद्यप्रदेश की बरबादी की जवाबदार थी, उसको इस तरह का प्रचंड ब दाई दे रहा हूं, लेकिन निश्चित रूप से मद्यप्रदेश की जनता पूरी तरह से अधाई लेंगे खामियों पर काम करना चाहिए, आप खामियों पर काम करना होगा, भाने से काम नहीं चलेगा, निश्चित रूप से मैं ये कहता हूँ कि अगर हम इस महापराजे को हमको मिली है, तो निश्चित रूप से हमें आत्मवन्थन करना है, हम पूरी तरह से आत्मचिंतन करेंगे और जो भी कमिया होंगी उसको भविश्य में दूर करने का प्यास करेंगे की सरकार मिली है भारती जनता पार्टी को बहुत बहुत बधाई हैं इनके सभी जीते हुए लोगों को बहुत बहुत बधाई हैं और आसा है कि जो जनता ने जिम्मेदारी दी है जनता ने जिम्मेदारी दी कि आप लोग महनत करें हम महनत करेंगे भाश्पा को जिम्मेदारी दिखा ये भाज़पा सेवा करें उनको बधायां और कांग्रेस को जिम्मेदारी जी की बिपक्ष की भूम का निभाएं अपने दम पे आमादमी पार्टी दो राज्जों में ये बड़ी बात है लेकिन सूपड़ा साफ हो गया उत्तर भारत में कांग्रेस का देखे हम इस तरह से नहीं कह सकते कि सूपड़ा साफ हो गया कॉंग्रेस आज भी मजबूत परिस्थिती में है और निश्चित रूप से हम तेलंगाना जीते हैं तो उसकी आज कोई बात नहीं कर रहा है और वैश्वी किस्तर पर हमारा देश की सोर प्रगती करेगा उसको ले करके चलेगी यह जो अफधारना है नौर्थ वर्सेस साउथ की हिंदी वर्सेस तमील हिंदी वर्सेस तेलगूई इस प्रकार की मानसिकता को देश अब खारिज करने जा रहा है कॉंग्रेस पार्टी जहां देश को कभी दक्षिन और उत्तर में बाटती है कभी जातियों में बाटती है कभी संप्रदाय में बाटती है तूसर राजनीती को मध्यप्रदेश की जनता ने खारिज करने का काम किया है और सोभाविक तोर पर अब जो भी दल बाटने की देखिए एक बात है कि आज अगर कॉंग्रेस की पराजा हुई तो भारती जनता पाटी के पास बहुत कुछ है बोलने के लिए लेकिन मैं समझता हूँ कि विजय के दंब की बजाए उनको आगे का देखना होगा कि हम मद्ध्रदेश का विकास कैसे करें लेकिन कॉंग्रेस प पूर नमबर वन हैंगे लेकिन आपको भी देखना जरूरी है कि आपने कहां पर कमी छोड़ी है मैं आप से जानना चाहूंगी सतीजी कि जो मोदी फैक्टर है फार ब्रांड नेता प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी मोदी फैक्टर कितने राज्यों में इस्तमाल किया जाए अपने कार करता बंदू मीडिया की गैलरी में आ गये है कृपा करके मीडिया की गैलरी खाली करने का करेंगे प्रचंड जो सीटे है जो किसी ने सोचा भी नहीं था अगर बात करें भारती जरता पार्टी के तो ये सफर 2014 से शुरू हुआ 2014 से शुरू हुआ ये सफर लगातार जारी रहा 2023 तक 2014 में पहली बार केंदर में आई और साथ राज्यों और 25 प्रतीशत आबादी पर बीजेपी की सत्ता थी 2018 में 21 राज और 71 प्रतीशत आबादी में देख सकते थे हम कि किस तरीके से बीजेपी की सत्ता फिर थोड़ा डाउन फॉल हुआ 2018 के बाद लेकिन 2023 में 16 प्रदेशों में बीजेपी बड़ी बात पूरुतर भारत पर बीजेपी का दबड़ा है जिसमें की सिक्किम को भी हम इंक्रूट करेंगी यह बड़ी तस्वीर कारकरताओं का जोश काफी हाई है और यहाँ पर ढोल लगाडों के साथ हर कोई पहुचा हुआ है जश्मना रहा है हालाकि यह जग जाहिर है कि जब इस तरह के की कोई भी आयोजान या कारिक्रम होते है तो यहाँ पर मोदी मोदी के नारे जरूर सुनाई देते हैं और अभी भी यहाँ पर यही सलसला देखने को मिल रहा है देखिए मोदी मोदी के नारे और भारत माता की जाए थोड़ी देर में प्रधान मंत्री आएंगे और उनका संबोधन भी शुरू हो जाएगा लेकिन लगातार हमारे साथ खास महमान भी जुड़े हुए उनसे भी चर्चा करेंगे शिवाम जी देखे दो हजार चौदा से सफर शुरू हुआ चौदा में भी जबरदस्ट जीत और उसके बाद अठारा में भी जबरदस्ट जीत बीच में थोड़ा डाउन फॉल हुआ लेकिन तैस में सोलह प्रदेश बाप के देखे लोकतंत्र में सदेव अपनी चुनावी विजय हो या पराजय हो दोनों से सीखते हुए आगे बढ़ने का एक सिलसिला होता है और जनता लगातार आपको टेस्ट करती रहती है और यही शायर लोकतंत्र की खुबसूर्ती भी है कि आप कभी जीतते हैं कभी हारते हैं और कॉंग्रेस का वोट परसंटेज बड़ा तो सभावी कसी बात है भारती जनता पार्टी अगले चुनावों में वहां रिवाइब कर जाएगी लेकिन कॉंग्रेस पार्टी जिन राज्यों में चुनावा आपकी चुनाव लेकिन मध्यप्रदेश में जो यहां के लोग ह उनके कौन से फेक्ट के कामा है देखे एक बहुत बड़ा फेक्टर होता है एंटी इंकंबेंसी का लेकिन एंटी इंकंबेंसी बारती जनता पार्टी के अठारा वर्ष के सासन के खिलाब एंटी इंकंबेंसी कहीं दिखाई नहीं दे रही थी यह बहुत बड़ा फेक्टर स्कीम की एक बात कहीती वो बहुत ज्यादा उसका असर नहीं दिखा ऐसा लग रहा था कि भारती जनता पार्टी को उनकी जीत पर मैं मुबारक बात दे रहा हूं और कॉंग्रेस पार्टी निश्ची ट्रूप से इस हार के बाद में आत्में चिंतन करेगी और जो भी कमिया है और किस कारण से पराजय हुई उन खामियों को जाचेगी और उनको दूर करेगी। मैं पहले भी यही बात बोल रहा था जहां पर हमारते भी हैं वहां पर अपना वोट परसेंटेज इंटेक रखते हैं और अगले चुनावों में जोरदार वापसी के लिए हमारा कारिकरता जमीन पर मेहनत करता है कारिकरताओं की तस्वीप दिखा रहे हैं जेपी नडडा भी इस वक्ते हैंपर मौझूद हैं जेपी नडडा को आप देखे कारिकरताओं के बीच में वो मौझूद है और कारिकरताओं का जोर्श काफी någon हाई नजर आ रहा है हला कि थोड़ी देन्में प्रधान से सोला सभाएं की लगाता रोडशोज किये और इसके साथी प्रचार प्रसार जोरो पर कई देर देर तक कई मिंटों तक उनकी जो स्पीचर्स है, वो हमने स्टेज से सुने है, 160 सभाएं शिवराज सिंग चोहान की, एक एक दिन में 12-12, 13-13, 15-15, हलाकि कमलनाप ने भी 114 सभाएं की, प्रियंका गांधी ने 9 की थी, राहल गांधी ने 9 की थी, मलका आजुन खढगय ने भी तमाम 14-15 सभाएं की थी, तो इस स जगा तो रिजल्ट भी आ गए है 98 बीजेपी के नेता जीत गए मैं मतदाताओं का बहुत धनिवाद दूगी क्योंकि उन्होंने बारती जंता पार्टी की रीती नीती उसके नत्रत्व को भरपूर आशिरवाद दिया इस प्रदेश का इस देश का मतदाता ये जानता है कि बच्चों का भागय और बविश्य राष्ट की सुरक्षा सांस्कितिक राष्टवात का समरक्षण समवर्धन और विश्व के सामने आर्थिक शक्ति बन के इदिभारत खड़ा हो सकता है तो भारती जन्ता पार्टी के नत्य तुम्हे ही हो सकता है आगे महिलाओं के लिए क्या खास होगा उश्या जी आप भी महिला हैं आप तो ग्राउंड जीरो पर देखती होंगी महिलाओं के लिए कि स्वावलंबन की दिशा में अब मर्देश की सरकार काम करेगी हम मातर शक्ती के लिए इस्पेशली आप लाडली लक्षमी लाडली बहना जैसी योजनाओं ने मातर शक्ती के संदर में करांती की है और अब इसे स्वावलंबन और सुरक्षा की दिश्टी से मजबूत करने का पूरा प्रयास हम करेंगे चली बहुत शुक्रिया उश्टी बाचीत करने के लिए तो छहरे खिल रहे है धनिवाद धनिवाद आपको दिखा ही रहे है जी कारकरताओं का तो जोश दिखा ही रहे है आप लोगों को और दिल्ली में थोड़ी देर में प्रधान मंत्री कारिकरताओं को सम्वोधित भी करेंगे और तब भी आप देखेंगे वो जोश कारिकरताओं का जो बहुत ज़ादा हाई इस वक्त जरारा उन्हीं की तो मैंनत है लगातार कई बड़े दिगत जिन्होंने ट्वीट किया और उन्हें कारकरताओं को सबसे पहले धन्यवाद दिया है कि आप ही की मैनत से आज हमने इतना बड़ा आकड़ा पार किया है लेकिन मैं आपसे भी सवाल करना चाहूँगी रमकान जी कि उत्तर भारत में एक तरफ जहां कॉंग्रस का सूपड़ा साफ हुआ है वहीं आमादमी पार्टी एक मजबूत विपक्षी के तरफ पर उत्री है क्या आपका आगे का सफर इसे तरह जारी रहेगा या आप किसे के साथ आएंगे देखें निश्चेत तोर पे राश्क्री फलक पे आमादमी पार्टी बड़ी तेजी से बढ़ रही है और आमादमी पार्टी जिस रफ्तार से बढ़ रही है विस्व की कोई पार्टी इतनी तेजी से नहीं बढ़ी है निश्चेत तोर पे जल्द ही हर्याना के चुनाओं में आमादमी पार्टी की सरकार बनेगी अच्छा संग्ठन हो रहा है तो मद्द प्रदेश के अगर हम बात करें तो पुना भाष्पा को बहुत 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 बाही है इन्होंने अपने संग्ठन के दम पे चुनाओं जीता और साथ ही साथ एक जो बड़ा फैक्टर रहा मैं आपके चैनल के माध्यम से आज केस कारका में बताना चाहता हूँ कि मद्द प्रदेश के लोग बेरोजगारी से महगाई से तरस्त थे और लाश्ट लाश्ट में जो इससे राहत देने का काम किया ये वही काहवात हो गई कि ये सियासत भी गजब काम करती है आखें चीन लेती है चसमेदान करती है और इसी वज़े से भारती जनता पार्टी की सरकार बनी एक ये फैक्टर भी रहा ठीक है लेकिन कॉंग्रिस से मेरा ये सवाल रहेगा संतोष जी जिस तरीके से हमने देखा बहुत से ऐसे दिगज हैं जो जीते भी तो बहुत ऐसे हैं जो हारे भी अपनी सीट से अब मन्थन का दौर क्योंकि आ चुका है लेकिन दक्षिन में अच्छा खासा आप लोगू क का दबदबा है इसको कैसे फलाएंगे ओल ओवर देखिए दक्षिन में कॉंग्रेस का दबदबा है आज इस पर बात करने का विशह नहीं चूकि मैं मध्यप्रदेश कॉंग्रेस कमेट्टी का प्रवक्ता हूं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कहता हूं कि निश्चित केले मोर्चे पर थे ये ये बिल्कुल गलत बात है आज भारती जनता पार्टी के नेता भी अगर इस तरीके की बात करते तो ये जीत के अहंकार में बोली वी बात मनी जाएगी कॉंग्रेस का एक एक नेता एक जूट था पूरी तरह से साथ था दिग्विजय सिंग जी कमल अलाज जी सुरेश पचोरिया जो भी नेता थे राष्ट्री नेता थे सब एक साथ पूरी मेहनत कर रहे थे लेकिन हार के क्या कारण रहे इस पर मंतन होगा और निश्चित रूप से उन कमियों को दूर कर दो तो गौलियर गौलियर चंबल अंचल जो कि बहुत महत्वपू जी चाहेंगे कि उने श्रे मिले नरें सिंग तोमर चाहेंगे कि उने श्रे मिले लेकिन दरसल अगर जोतिरा जित सिंदिया जी इतने मजबूत होते तो आजादी के बात पहली बार हमने गौलियर में अपना महापौर बनाया है देखिये सबसे प्रात्मिक चीज है कॉंग्रेस चुनाओ से पहले भी सिर्फ ओडने की बात कर रही थी लेकिन कपड़े फाडने की नौबत इनके यहां आई यह चीज पूरा प्रदेश साच्छी रहा है कि कॉंग्रेस में गुटवाजी की कदर हावी थी जहां एक और किल लोग थे मुख्यमंतरी बनने के लेकिन शिवराज सिंग चोहान ने वो तो सिंफती कार्ट केल दिया कि यह मेरा अखरी चुनाओ है पूरी निष्ठा और समरपड के भाव के साथ करेंगे तो भारती जंता पार्टी के कारिकरताओं में और कॉंग्रेस के नेताओं में यही एक मूल भूत अंतर है जहां हम देखे है कि शिवराज जी ने पूरे नेत्रितु को साथ ले करके चले प्रदेश अद्यक्ष ने हमार अपने कर्तव्यों का निर्वान किया उन्होंने सियम के बराबर सभाय नहीं की लेकिन बूत मेनेजमेंट हो पार्टी की संगठन की बैठके हो संगठन की मजबूपती हो तमाम चीजों में अपनी भूमिका का निर्वान किया सिंधिया जी की कुछ और भूमिका थी तोमर जी की कुछ और भूमी का थी कैलास जी को दूसरी जिम्मेदारी थी और सब ने समयक तरीके से उसका उस्ट निर्वार कि आपके पास आउंगी सतीजी सतीजी यहाँ पर मोदी जी ने कहा था एक बयान मुझे उनका यादार आ रहा है कि मेरे लिए सबसे बड़ी जाती महिला स खंगालने में क्यों? मैं अपने पत्रकार दिता कि अभी तक के केरियर में नौ लोग सवा चुनाओं और साथ ब्रदान सवा चुनाओं देख चुका हूँ पहली बार ऐसा हुआ जो मतपरदेश के नतीजे आए हैं इसकी किसी को उमीद नहीं थी एक तरह से हम यह के सकते हैं इस चुनाओं की तो उमीद किसी को भी नहीं थी और अब मतपरदेश के जो रुजान सामने आएं जो नतीजे सामने आ रहे हैं तमाम जो नेता जीत रहे हैं जो हार रहे हैं वो एक्सपेक्टेशन के बियॉंड चीजे हो रही है लेकिन यह बहुत बड़ी सुनामी है शिवं देखिए बशीरवद्र की मुझे लाइने याद आती है कि आखों में रहा दिल में उतर करके नहीं देखा कस्ती के मुशाफिर ने समंदर नहीं देखा तो मद्धिप्रदेश की जनता के दिल में अगर कोई उतर करके देखता तो वहाँ पर मोदी जी उनकों मिलते वहाँ पर भाज़पा का गरीब कल्यान मिलता, वहाँ भाज़पा की विकासवाद और राष्टवाद की राजनीती मिलती और सोभाविक तोर पर यही चीजे कॉंग्रेस पार्टी ने मिस्की चुनावों में उसी वज़े से इतनी बड़ी पराज़े की ओर वहाँ अग्रसर हुए, कमल नाज जी मद्यप्रदेश की जनता का विश्वास जीतना तो छोड़िये, अपने कारिकर्ताओं का विश्वास नहीं अरजित कर पाए, अजय सिंग अपनी सीट से बाहर नहीं निकले, सुरेश पच अपने का विश्वास नहीं नहीं होना चाहिए, और जो दर्ब, जो दंब की अनुभूती होती, वो नहीं होना चाहिए, मैं समझता हूँ, शिवम भाई आज जो कह रहे हैं, उन्होंने कहा, कि कमल नाज जी अपना हेलिकॉप्टर लेके उड़ जाएंगे, मैं समझता बहुत ही ओचे दर्जे की बात है, कमल नाज जी जैसे बड़े स्तर के नहता के लिए, 43 साल पहले जब से वो चिंदवाला की धर्ती पर चुनाव लड़े हैं, उसके बात से लगातार मद्यप्रदेश की सेवा करते हैं, और मद्यप्रदेश में आज जो सड़कों का जाब लेकिन जवाब निश्चित रूप से आज हमारी पराजय हुई है, लेकिन इसके लिए कमल नाज जी को दोशी मानना मैं समझता हूं, बिल्कुल उचित नहीं है, हम हार के कारणों की जाज करेंगे, और देखेंगे कि कहां कमिया रहेगे, और निश्चित तोर पर हम उसकी और सम्रिद साली नेत्रित की सबसे बड़ी खूबी यही होती है, कि वह जय हो या पराजय हो, दोनों में ही सामने आ करके अपने जो सेनापती होते हैं, जो महारती होते हैं, उनका मनोवा लूचा करने का काम करते हैं, कमल नाज जी मैं समझ सकता हूं कि अपनी भूमिका से बचने का प्रियास करेंगे, इनके राष्टी नेता राहूल गांदी भी जिमिदाई लेने से बचने का कॉंग्रेस को कि कुछ बयान ऐसे आइन वाके पर दिये गए कॉंग्रेस की तरफ से जो उनकी कष्टी डुबा दी, निशित रूप से हर कारण की जाच की जाएगी औ हमारी पराजे हुई तो हम इसको स्विकार कर रहे हैं और निशित रूप से इस पर मन्थन होगा, और जो भी कमियां होंगी, जो भी गल्तियां होंगी, उनके पर मन्थन किया जाएगा, तो आपने पर करनाटक की जीत का श्रे भी हमें दीजिए, तब भारती जंता पार्ट अब राजनीतिक विश्टलेशा किसको नहीं समझ पा रहे हैं, तो कैसे बाकी लोग समझ सकते हैं, निश्ची तूरूप से हम देखेंगे, ती कहां कमिया रही हैं सती जी, क्या नहीं समझ पा रहे हैं? सिस्टर पर दिखविजे सिंग, कमलनाथ वही नेतरत्व रहेगा, यहां पर बावुलाल गौर जैसे सीनियर नेता थे, यहां पर कैलाश जोशी जी थे, यहां पर सुंदरलाल पटवा जी थे, और आज भारती जंता पार्टी और कोई कांग्रेस पार्टी मुझ समय पर भी कमलनाथ और दिखविजे सिंगी नेता हुआ करते थे, आज भारती जंता पार्टी में शिवराज जी नवोदित नेता नहीं है, वयोबृद नेता है, हमारे जीनियर नेता है, वही नेता है, वही नेतरतों जिनकी मुझे से 2018 कि हमारी सरकार आई थी, और जिसको भारती जंत करूजंगे, सुमित मंधन सियों की नेता है, सुमित ओवर ट यू, सुमित बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, जो चर्चा थी ति अच्छी चर्चा वीश्लेशन करने के लिए है, बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ स्टूडियो में मवजूद हैं संजय राना जी बहुत स्वागत तेसर आपका ये तस्वीरें फिलाल बीजेपी द्रक्तर से ग्रह मंत्री अमित शा जीत की सीडिया चड़ते हुए जी हाँ जीत की सीडिया है ये जीत की सीडिया है तीन दाज्यों में प्रचंद बहुमत ऐसा बहुमत जो किसी ने सोचा भी नहीं होगा मद्द प्रदेश की आप पहली देखिए नीचे जो टैली चल दी है ना उस पर आप ध्यान दीजिए उस पर आप ध्यान दीजिए 179 से जादा सीटों पर बीजेपी आगे चल दी है ग्रह मंतरी अमत शाह बीजेपी दफ्तर पहुंचे है जीत की संजा जी किस तरीके से देखेंगे इस प्रचंद जीत की और बढ़ते हुई बीजेपी पार्ठी को देखिए जहां तक बात करते हैं भारती जनता पार्टी की तुम्हें बाहर भारती जनता पार्टी हमेशा एक सूज बूस स्टर्टेजिक बना करके उसको होगी इतनी प्रचंद जीत होगी जो मत्रप्रदेश का आंकला आप दिखा रहे हैं बहुत चौकाने वाला है हम सब को पता था कि जीत तो सम निश्चित है लेकिन इतनी बड़ी होगी किसी को नहीं पहला थे सब बहुत सारे फ्रैक्टर थे कहीं नहीं करेंगे तो जो जो आधिवाजी चेत्र में वहां पर कहीं नहीं कि क्यों सुठ है था सफें . सवाल मेरा यह तरह सोचने वाला बैट्टी कांग्रेस के पास आज की दिन में यह कि जहाब पर आपका नित्त बहुत मजबूत होता है और आपको करने में कोई समस्या नहीं होती है तो वहाँ पेंगस्यूशन हो जाता है जिस तरह से तो आप टवर रिपोर्टर है आप पता होगा छे मेरे पहले की सिनारियों क्या था जिसे लगना था काटर के टक्कर कमनात काफी आगे यानि कॉंग्रेस पार्टी काफी एज लेक्टे दिख रहे थी लेकिन चुनाव आते आते देखिए कहां पर कहां बहुत गया और अमिश्टा ने खुद इसकी कमाल समाली की संतोष जी से एक रियाक्शन में ले ले लेती हूँ संतोष जी चुनाओ शुरू होने के पहले पहले तक लग रहा था कि कॉंग्रेस की ही हवाँ चल रही है और बीजे पी ने अपनी पूरी फोज उतार दी थी जमीन पर देखी आप कौम कौन नहीं आया नितिन गटकरी आ गए मुंबाई से देवेंदर फटनवीस आ गए स्मृति इरानी आ गई स्मृति इरानी तो चाय बनाने लगी लोगों के घरों में जाकर लोगों से जुड़ रही थी वो एक तरीका था उनका जुड़ने का य लेकिन चूकी अब ये परिनाम आये है तो निश्ची तूरूप से हम सोचने को बात दें कि हमारी रणनीती में कहा कमी रह गई और निश्ची तूरूप से में बार बार कह रहा हूं कि ये स्विकारोक्ती हम कर रहे हैं कि हम ये हारे तो निश्ची तूरूप से कारण कि क्या मत्यप्रदेश में लाडली लहर चली है क्या इस वार? आप भी बात ये लेकर अकेला वो फेक्टर नहीं है उसके अलावा जो केंडर सरकार की योजना है किसान संवान निदी है और मोधी की जो गारंटी है वो सब मिला के ये जो अचाल जो आट फीजदी का करी पहुँचता है बढ़ गया है जो वो सम्मिला के लेकर इसमा बड़ा 36 गर्मे 36 सीटों पर कॉंग्रेस सिमत कर रह गई है बहुत बड़ी खबर मुहम्मत अक्बर भी हार के करीम है डिपटी सीम टीयस बाबा बहुत बड़ा चौकाने वाला यह चटका कॉंग्रेस को लगा है भूपिश सरकार के आठ मंत्री हार गए है 36 गर्मा 36 सीटों पर बीजे dove पहुचा दिया है कॉंग्रेस को बहुत बड़ी खबरे डिपटी सीम टीयस सिंग देवी चुना रावार चुके है अपना मुहम्मत अक्बर भी हार के करीम है मुहम्मत अक्बर समया को Sबी बड़े चहरे या नजर आ रहे मुहन मरकाम भी चुनाव आर गए है और जिस तरह से हमर जीद भगत का जब रिजल्ट गोशित हुआ तो इससे जाहिर हो गया कि यहाँ पार एक बड़ा और बहुत बड़ा जिक अंतर जो है का नाम सामने आला कि क्या कारण उसमें वो भी रहेगा ये भी देखने का विश्य होगा लेकिन 36 गड़ में 36 सीटों पर सिमत गई है कॉंग्रेस पार्टी भुपेश बगेल सरकार के आठ मंतरी चुनाव आर गए है और ये एक बहुत बड़ा सिट्वेक हुआ है कॉंग्रेस पार्टी के लिए संजय राना लगातार हमारे साथ पॉलिटिकल अनिस से जुड़े हुए उनसे बात करेंगे संजय जी एक ऐसी स्थिती दिखाई दे रही थी एक्जिट पोल में जहां पर ये सभी आश्वस थे कि 36 गड़ में तो कॉंग्रेस पार्टी कमबैक करेगी करेगी जो कि भूपेश बगहिल को लेकर जिस तरह सभी बातें हो रही थी कि उनका काम बहुत अच्छा है लोगों ने बहुत स्विकार होने किया है लेकिन ये क्या हुआ आखिर आठाठ मंत्री चुनाव हार गए 36 गड़ में 36 सीटे सिर्फ देखिए लगता है कि जितने भी चुनावी चुनाव के गड़तें ये होते है इमर्ती देवी इसवक्त की बड़ी चुनाव हारी है पिछली बार भी विदान समर्थ चुनाव वो हार गई थी लेकिन इस बार बीजेपी रों पर भरुसा जताया सिंधिया कट्र सिंधिया समर्थक में कहलाती है लेकिन चुनाव हार गई है इमर्ती देवी संजय जी क्या कुछ कहना चाहेंगे 36 गर में 36 सी तो पर सिमट चुकी है कॉंग्रेस देखिए जहां तक 36 गर की बात है तो लोडाउट हमनों को ऐसा लग रहाते है कि कॉंग्रेस पार्टी को एज है लेकिन जिस तरह से रिजल्ट आया है उसके विपरीत आया है और इसका पार्टी ने कैसे इंप्लीमेंट के लिया उसकी तारीफ करने चाहिए जहां पर आदिवासी बहुल चेत रहें तो आदिवासी जमारी प्रेजिदेंट उनको भी एक तरह से चुनावत नहीं करा सकते हैं दूसरे ढंग से करा करके कहीं ने कहीं को अपनी तरफ जो वोटर है वो काम करती है कर नहीं काम करती है उसका ट्रेक रिकॉर्ड भी चेक किया आता और प्रधान मंत्री ने जगह को बोला है बैक वर्ड के लिए काम कर रहे तो उन्हों ने किया है अगर आदिवासी के लिए बोलते हैं तो आदिवासी के लिए कि लिए किया है देखिए पूरी तरह से उम्मीद थी, हमें तो उम्मीद थी कि हम 140 से अधिक सीटों के साथ सरकार बनाएंगे, लेकिन निशित रूप से परिणाम हमारी आशाओं के विपरीत आये हैं, तो हर पहलू की जहां चोगी, और निशित रूप से आदिवासी वर्ग ने भी हमारा पिछली बा यही शिवराज सिंग्चोहान का चहरा 2018 में खरी हो चुका था, लेकिन दोके से सरकार बनी और उसके बाद शिवराज सिंग्चोहान आज पास हुए है, अचा हम हर बात पर कहा रहे है हम बात करेंगे, हम जाएंगे, हम जानेगे कि हमारी कम्या क्या थी, एक सवाल मेरा गठ प्रहबंदन में जिस तरह की दरारे मध्यप्रदीश में देखने को मिली इंडी अलाइंस की में बात कर रही हूँ क्या ये भी बड़ा फ्रक्टर देखे मैं कह रहा हूँ कि अब ये छोटी छोटी बातों को इस तरह की सा हाईलाइट करना मैं नहीं समझता हूँ प्रचीश कुमार आपके साथ आजाते हैं ममता बनर जी आपके साथ आजाते हैं मैं ये कह रहा हूँ इस बड़ी खबर डिप्तिसीम टियस सिंग देव भी हार गए है 36 गर में देखिए मौमत अकबर भी हार के करीब है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं भूपेश सरकार के आठ मंती चुनाओ बड़ी है 36 गर में बीजेपी ने कॉंग्रेस को 36 सीटों पर लाकर खड़ा कर दिया है ये हालात कर दिये है अब प्रत्याशित जीत प्रचंड जीत ग्रह मंतरी अमित शा की जो चारक की नीती थी वो वहाँ पर काम आई हमने लगा तार देखा अमित शाने 36 गर के दोरे किये बार बार 36 गर गए वो रवनीतिया बिनाई और उन्ही रवनीतियों का नतीजा है कि 36 गर में कॉंग्रेस पार्टी 36 सीटों पर सिमठ गई है मध्यप्रदेश की हम बात कर रहे मध्यप्रदेश की बात कर ले तो चौसर सीटों पर बीजेपी निश्चित तोर पे हम लोग संगधन पे काम करेंगे आम आदमी पार्टी को लोग पसंद करते हैं इस चुनाओं में परिणाम आता हम ये समझ रहे हैं अगर हम 230 सीटों पे लड़ते तो निश्चित तोर पे आम आदमी पार्टी विदान साबा पहुंचती बिलकुल पहु आप देखेंगे तो आम आदमी पार्टी का ना कोई विदायक ना कोई सांसद बिक के डर के तूट के भारती यंता पार्टी में नहीं गया है ये सक चाहिए ठीक है अब में पॉलिटिकल एक्सपोर्ट से भी मेरा एक सवाल रेगा सतीज जी आपको क्या लगता है कि आम लड़ी थी 2014 में भी लड़ी थी और मुटा से कम उनको बोट मिला था और इस देखना ज़ूरागा कौन्डा से ज्यादा बोड़ मिला या कम मिला है क्योंकि उनकी अब सी अभी जमीनी इस तर पर नहीं है और ये बास सही है कि मतुप्रदेश दूर्वीय राज्मिती में र पॉजन समाजबादी पार्टी एक दो सीता जीत जाती है यह कांगरेस के बागी कभी जीत जाते पांच भी जीत गए थी विदान सभा में लेकिन देखिए ढोल लगाडों की आवाज अकर सुमित आप सुन पा रहे हैं तो यहां मध्यप्रदेश में भोपाल में इस वक्त हम म जो बिल्कुल मैं सुन पा रहा हूँ और चुकि डोल नगारे और मिठाईयों का दोर पटाकों का दोर जैसा कि डोल नगारे और पटाकों से मुझे याद आ रहा है कि तीन दिवाली मनाने की बात नो ने कहते हैं अचिक बड़ी ख़बर आ रही है हुजूर से रामेश्वर वोट से वो जीती है और यहां गोविंदपुरा के अगर बात करें तो गोविंदपुरा से कृष्णा गौर की प्रचंड जीत हुई है हुजूर से रामेश्वर शर्मा की मंपर जीत हुई है तो बड़े चेहरों को भले ही जरता ने नकारा है लेकिन जो उनके पारम पर ए याद आता इस समय पर जीत की काम ना करते रहें पार्टी के लिए काम करते रहों कृष्णा गौर को उसी का फल मिल रहा है या उनकी खुद की भी इसमें मैनत आप दे रहे हैं कि कहां पर क्या हल चल है शीवा मगर हम बात करें मध्यप्रदेश की तो मध्यप्रदेश में अ जाद से जाद सीटे खतम हो गई आदिवासी वर के भविशी की दिसा में बेहतरी के लिए हमने देखा कि आदिवासी उनकी लोग है दरार देखने को विली मध्यप्रदेश में क्या ये वही फैक्टर है जिनके वज़ों से हार का सामना करना पड़ा? बिल्कुल आप उनका जो आकला में बिल्कुल सही है देखी जिब कॉंग्रेस की बात करते है तो अठारा साल की इंटे इंकंपेंसी होनी चाहिए थी इस एक व्यक्ति पिछले अठारा साल से राज कर रहा है उसके बुरुद अगर नरेटिव सेट नहीं कर पाते हैं तो समय स्थां में सेंगठ का मजबूत नहीं होगा तो आखरी पाइदान से यह नहीं पाते हैं तक पछे बिंग गयार चुनाओ पहले सनातन को AIDS कहना, Malaria कहना, Dengu कहना हम सोचेंगे, अरे भाई, आप 22 साल से सोची नहीं पा रहे हो कि उनको कैसे हटाना है, वो पाल्टी, 22 साल से राज कर रही है, और आने वाले 5 साल तक और राज करेगी, तो आप तो खतन ही हो जाओगे, यह बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है, इन पाल्टीयों के लिए कि कि कमी कहा रही, देखे निश्चीत रूप से मैं एक बात कह सकता हूँ, कि आज हमारी पराजय हुई, तो हम और क्या कहेंगे, हम मन्थन करेंगे निश्चीत रूप से, और अब इसके पहले कि हमारी जीते नहीं होती रही, 2018 म हम जीते ते यह नहीं बुलना चाहिए, तो नि लोक तंत्र में हमारा जो भारती लोक तंत्र है, वो फस्ट पास्द पोस्ट प्रानाली से चलता है, सुभाविक तोर पर अगर किसी भी वेप्ति को सरकार में आना है, तो कम से कम 116 सीटे प्रास्मी ग्रूप से जीतनी चाहिए, तो जो कॉंग्रेस की सरकार बनी थी, उसमे संतोस जी आज हमारी सरकार मद्धि प्रदेश में है, तो उसमें से प्रतेक विधायक भारती जनता पार्टी के कमल के निसान पर निर्वाचित हो करके सब्सक्राइब, आपको अगर 16 विधायक आपके, जी करने पन्या के निसान पर विधाय सवाह में पैठिया, तो हर्दा में कमल पटेल की हार के बाद बबाल देखने को मिल रहा है, और पुलिस ने लाथी बांजी है, देखिये, बतारे हर्दा में कमल पटेल की हार के बाद बबाल देखने को मिला यहाँ पर अगर बबाल के बाद देखिये किस तरीके से लाथिया बांजी गए, क्योंकि जिसके बाद पुलिस को लाथिया भांजनी पड़ी है इस लेवल का बबाद एक तरफ डोल लगाड़े अरे सती जी ये चुनाओं के बाद तो इस तरह की तस्वीर हम क्यों है इस तरह की से देखते हैं बबाद किस बाद का अपने हार पे जैसा की कहा है संतोर जी हार के बाद अगर किसी पाड़ी के करकरता इस तरह का ये कर रहे हैं तो ये मदब्रदेश का ये चरेत्र अध्यास नहीं है ये नहीं होना चाहिए हार को गंभीरता से स्वीकार करना चाहिए और हार और जीतो राजनीती में होती ही है और चुनाओं तो एक हारे का एक जीतेगा इस तरह जब तक लोग प्रीता है, जब तक वह पार्टी का नेत्रित तो कर रहे हैं, आज अगर पूरे विश्व में भी कई देश उनके चेहरे को दिखा करके चुनाओ लड़ते हैं, और अस्टेलिया का प्रधान मंत्री उनको जब बॉस आफ दे वर्ल्ड बोलते हैं, तो सोभावि जब तोर पर वह भी अपने जो लोकल आडियन्स हैं, उसको संबोधित कर रहे हैं, प्रधान मंत्री मोदी जी की ओर आकृष्ट करना चाहरे हैं, यूस के प्रधान मंत्री जी जी ते हैं, कई बड़े मंत्रियों को चुनावी मैदान में उतारा गया, प्रधलात प्रटेल ह प्रचंड जनादेश वाली सरकार लेकर के हम विधान सभा में जाएंगे और सुभाविक तोर पर इतने सारे हमारे पास चेहरे हैं बीजेपी को ट्रेंड सेटर कहा जाता है बीजेपी नया ट्रेंड सेट कर देती है मध्यप्रदेश में भी क्या प्रचंड शुरू हो जाएगा इसी जगह पर जब रीकाउंटिंग की बात की गई वहाँ पर प्रशासन ने इस बात से इंकार किया तो नारे बाजी शुरू हो गई और फिर पत्थर चलने लगे और फिर पुलिस को मोर्चा समानना पला अशीश और यह बवाल इसलिए हुआ है क्योंकि कमल पतेल क्रशी म अवाल होना ही था देखिए तस्वीरे के सारे करताओं ने जो ग्राउंड जीरो पर मेहनत की ठीक है उनके कुछ सुकता समझ में आती है लेकिन वहाँ पर नेताओं को भी मगे लिखता है सुमित अपने कारे करताओं को नियंतरन में रहने की हिदायत देनी चाहिए कार्टी का बिस्पष्ट नहीं है लेकिन हार के बाद सुमित स्थिती यहां पर काबू से बाहर होती नज़ा है पुलिस को लाटी चार्ज करना पड़ा और कई कार्यकरता घायल भी हुए है ब्लकुल और इस पीछ एक और बडी ख़बर अपने दर्शकों को बताएंगे इस बिस सुमित रीवा से राजेंदर शुक्ला की जीत की जानगारी मिल रही है बिल्कुँ बड़ी खबर है रीवा से राजेंदर शुकला की जीत हुई है बड़ी खबर आपको बता रहे है लगाता जीत की खबरे भी बीजे पी खेमें से आरी है रीवा से मंतरी राजेंदर शुकला की यहाँ पर जीत हुई है कई मंतरे कई मंतरी हा रहे है आज जीते हु और ऐसे स्थिति में यहां से राजेंदर शुक्ला की जीत एक बड़ा करारा जवाब है कॉंग्रेस पार्टी के लिए और जो आकड़े हैं वो और स्थिति स्पष्ट हो रही हैं संजा राणा हमारे साथ बातचीत करने के लिए लगातार मौज़ुद हैं संजा जी राजनीती के बारे में तो जितनी बात की जाए चर्चा की जाए कम ही पड़ती है लेकिन अभी इस वक्त जो स्थिति नजर आ रही है सवाल तो मेरे पास बहुत है लेकिन अभी में दो लोगों की दो चेहरों की बात करूँगा एक चेहरा है शिवराज सिंग चोहान का दूसरा है जो उनों काफी नस्दीक दिखाए दिये एक दूसरे के परती बड़ा सॉफ्ट कॉर्णर दोनों का दिखाए दिये उसका भी असर हम देख रहे है परिणामों में देखिए बिलकुल आप चंबल चेत्र या गवालेर चेत्र उसमें आप बोले आ ना बोले यह तो बता जा सकता है तो सारे लोगों का एक तरह से जबा होता सारी लोग की इसाथ होती सारी ताकत एक साथ होती है तभी जागे कोई इस सकते है अब देखिए भाविश में कौन चीप निश्टर बनता हूँ तो अलग की बिश्य होगा लेकिन कहीं ने कहीं डोनों की आध मिलाने से उनकी बी के लिए और इसका रिजल्ट हम देख रहे हैं कि 170 सीटे जो 168 सीटे आप दिखा रहे हो एंटिहासिक जीत है हमें तो मतलब हमारे यादधास में तो नहीं आ रहा है कि ऐसी इतिहासिक जीत मद्यप्रदेश में कभी आज से 20-25 साल में आशीश शिव और जोती की जुगल बंद और आज साथ में मिलकर बैठे थे तीनों शिवराज सिंग चोहान, सिंधिया, नरिन सिंग तोमर, निउस 18 मद्यप्रदेश 36 गली देख रहे थे पलपल का अपडेट लोटूंगा संजय जी आपके पास सीधे विधान सभा मद्यप्रदेश विधान सभा करो कर लेते हैं जह प्रचंड जीत की और उन्हें आगे बढ़ाया, इसके अलावा कहां पर कमिया रहे गई हैं और मध्यप्रदेश की जनता को क्या लुभाया है, इन तमाम चीजों के बारे में हम जान रहे हैं, कई बड़े चेहरे बीते दिनों हमने मध्यप्रदेश में देखी, अभी भी हैं, डोल लगाड सुनाई दे रहे हैं, कि बीजेपी कार्यालाय में जबरदस्त यहां पर आयोजन किया जा रहा है, सब यहां पर जश्न मना रहे हैं, सेलिबरेशन चल रहा है, लेकिन अगर मैं बात करूँ यहां पर संतोजी, तो हनुमान को आपने उतारा था, चुनावी मैंनत की थी उन्होंने, लेकिन उसके बावजूद अपेक्षित परिनाम नहीं आपाना, हमारी समझ से परे हैं, और मैं समझता हूँ कि मैं भी महा था, मीडिया प्रभारी का मैंने काम देखा था, और लग रहा था, कि बहुत अच्छा चुनाव रहेगा, लेकिन आश्या क अनुरूप प्रदर्चर नहीं हो पाया, हम इसकी समीक्षा करेंगे. अकड़ा बीजेपी ने पार कर लिया है, जो एक पार्टी को चाहिए होता है, मतलब महद्रदेश में 111, वो जादूई आकड़ा था, जिसे बीजेपी ने पार कर लिया है, 120 सीट है, बीजेपी जीत चुकी है, 114 सीटों पर आगे है, मतलब 43 सीटों पर आगे है, और 111, ए पीदे जीत दर्ज कर ली है बहुत का आकड़ा चूलिया है अभी जिस तरह से यह तस्वीर अभी और क्लियर हो रही है 121 का तो आकड़ा पहुंची गया है लेकिन जो 164 65 के आसपास चुकि सरसक सीटों पर अब से कुछी देर पहले जो मुझे दिखाई दे रहे था बढ़त सीटों पर अभी आगे चल रही बारती जनता पार्टी और वहां पर 44 से 45 सीटे जो बारती जनता पार्टी जीतेगी तो यह आकड़ा जो अभी दिखाई दे रहा रुजान में लगबग उसी के आसपास पहुंच जाएगा और लगातार इस पूरे मामले पर हम नजर तो बनाए हुए है ही कि अभी चुनाओं में स्थिती क्या है और सुमित जो अभी तक आंकड़ा जो है वो बहुमत का बीजेपी ने चूली आए और इस जीत के लिए बारती जनता पार्टी जो जश्र मना रही है उसकी आवाज अ करें कहीं मचा आएगा बहुत जल लौट है गारंटी मतलब गारंटी फूरा होने की भी गारंटी प्रटी बेट में एक बार पर्टी लह रहा है भगवा पर्चम और यह देखिए यहाँ पर आ गए हैं पढ़ार्मन सी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स जरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह रहा है तो चुनाब मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी र रिजर्ड दखाया दस बड़ी बात हैं मद्द प्रदेश उमद गाना की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्द प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंदर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुदान पुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगरना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक काम हाने देखे बड़े इस चेहरों ने आपर हार हासिल की है राजरंद गाओ से लेकिन डॉक्टर रामान सेंग को मिली है जीत बिल्हासित राम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम टीए सिंग्देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ी क लेक्टर हैं जो आपको दिखा रहा है भगवा पर्चम और यह देखिए यहां पर आ गए हैं प्रधार मंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स के जरीए यह दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह रहा है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी र रिजर्ड दखाया दस बड़ी बात हैं मद्द प्रदेश उमद गाना की दस बड़ी बात हैं बुदरी से सीम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्द प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुदरी से सीम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुदान पुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगरना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमल नाज जीत चुके हैं बिलकुल PCC अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर BJP का कबजा मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी और तस्वीरे इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी सुमित पहुँच चुके हैं भारते जन्ता पार्टी के कारेले दिल्ले स्थित कारेले पर प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी का बहुत स्वागत करने के लिए हज़ारों की संख्या में एक भारतिय जनता पार्टी के कारे करता और आम लोग पहुँचे हुए इस वक्त के तस्वीरें प्रचंड जीत के बाद जशन का माहौल यहाँ पर और शाम से ही इंतजार हो रहा है प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी का और लगबग 6 बजे का उनका पहले कारकुन पिस्तावित था रीश केडियूल किया गया साले 6 बजे के आसपास फिरों ने आना था और अब साथ बच्चुके हैं प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी यहाँ पर पहुचे है इदे के तस्वीरें इस वक्त प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी भारतिय जनता पार्टी कारले से सीधी तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं और प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी का हाथ हिला कर अभिवादन करते हुए सभी मौजूद वहाँ पर कारे करता सुमेट ये जीत का जशन है बाद के जरता प्रदान की तरफ आगे बढ़ रहा है प्रधान मंत्री के आशी इस वो कदम है जीत की तरफ बढ़ते हुए कदम है छट प्रकल में तो बीजेपी जीत चुकी है मध्य प्रदेश में भी लगता जीत रही है एक सीट है बीजेपी जीत मी नज़र आ रही है तो जीत की तरफ बड़ते हैं बीजेपी की पार्टियां अलग लगड़ा जो चक्ति कर मध्य प्रदेश अद्यारिस था है जो बार्टी जनता पार्टी के चुनाव के परिणाम में है वो वही है जो पिछली बार थी और उससे पिछली बार थी और उससे पिछली बार चाहे लोग सबा चुनाव हो विदान सबा चुनाव हो अलाकि 2018 वे बार्टी जनता पार्टी मध्य प्रदेश में चुनाव हार लेकिन सरकार बनी बार लेकिन जादा तर चुनावों में ये चेहरा इस्तिमाल किया जाता है प्रदान मंतुरी नरेंद्र मोदी ये वो चेहरा है जिन्होंने बदल दिया इतिहास जिन्होंने जो लोगों से बादा किया उसे पूरा करके दिखाया और लोगों से जो उन्होंन प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी जो के लगातार दस साल से सत्ता में है और जिस भी राज्यों में विदान सभा चुनाओ प्रचार के लिए वो गए उसमें जो सक्सिस रेट है वो 90 के उपर का है एकाज राज्यों को अगर छोड़ दिया जाये तो अब तक जिन भी राज्यों में प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी को प्रचार के लिए भेजा गया भारतिय जनता पार्टी के संगठन ने उन्हें जहां पार प्रचार के लिए भेजा वहां जाकर लोगों के साथ जिस आत्मेता के साथ उनने संबंध का परिणाम ये है कि आज भारतिय जनता पार्टी चार में से तीन राज्यों में पूर्ण बहुमत की सरकार बना कर एक बार फिर से यहां ये दावा कर रही है ये दम बर रही है कि प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी की स्विकारयता कल भी थी आज भी है और आगे दो हजार चौबीस में भी रहेगी भारतिय जनता पार्टी की त जनता ने एक बार फिर से तीनों ही राज्यों में स्विकार किया है जहां पर राजिस्तान, मध्या प्रदेश और 36 गर में प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी को लोगों ने जिस तरह हातों हाट लिया उनके किये गए वादों पर विश्वास किया और उनसे जो वादा जनता ने किया था वो जनता ने वादा निभाया है और अब बारी भारती जनता पार्टी की है बिलकुल बिलकुल आशीश और बीजेपी ने बता दिया है कि बीजेपी को राज्यों में पार्टी को रिपीट करना आता है जिन राज्यों में बीजेपी हार गई है वहां पर कमबै करना आता है चाहे वो रारिस्तान की बात हो 36 गर की बात हो यहां पर सत्ता नहीं थी लेकिन कमबैक किया यहां पर भी सरकार बनाई है प्रचंद बहुमत से सरकार बनाई है 36 गर में तो 35 पहले 36 थी अब तो 35 सीटों पर लागा ख़ड़ा कर दिया है बीजेपी ने और मद्यप्रदेश की बात कर रहे तो 131 सीट है जीत चुकी है बीजेपी 33 सीटों पर आगे चल रही है और ये सब संभव हो पाया है प्रधान मंतरी नरिंदर मोदी के नेतरतों से किंद सरकार बनाई हो आए सपने नहीं हकीकत बुनते हैं तभी तो सब मोदी क चुनते हैं ये राजिस्तान, मद्यप्रदेश, 36 गड़ और तेलंगना के चुनाव परिणाम आने के बाद ये भारतिय जनता पार्टी का कार्याला है और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, रक्षा मंतरी राजना सिंग, भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्य ध्यक्ष बादन करते हुए तीन वो बड़े चेरे भारतिय जनता पार्टी के और उसमें सर्व प्रमुक्ष चेरे को यहां पर माला पहना कर उन्होंने उनका स्वागत किया, प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी पहुंचे वे इस पक्त भारतिय जनता पार्टी के कार्याले, राजना सिं बारतिय जनता पार्टी का वो कद्दावार चेरा जिन्होंने हर चुनाओं में बड़ी भूमिका निभाई है और प्रचार में मद्य पुदेश भी हुआ है, 36 गर्में भी जाकर उन्होंने प्रचार किया, जेपी नडड़ा इन प्रचार के दौरान इन चुनाओं प्रचा जीत की, जेपी नड़ा मंच की हो जारे, और अमित शा की रणीती को समझ पाना तेड़ी खीड है, और समझ भी नहीं पाए प्रची दल, और बीजेपी ने एक बार फिर बता दिया है कि मोधी, मोधी, मोधी और सिर्फ मोधी, और हो भी क्यों ना, दिन रात महिनत की, जेप प्रदान मंत्री, आधनिये श्री नरेंज मोधी जी, आज इस कारक्रम में उपस्त, भारत के रक्षा मंत्री, श्री राजनात सिंग जी, ग्री मंत्री जी, श्री हमित भाईशा जी, और यहां इतनी बड़ी संक्या में इकत्रा है, भारतिय जनता पार्टी के बहुत ही जु और मीडिया के मेरे साथ ही, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रोनिक मीडिया के मेरे साथ ही, आज यह हमारा सोभाग्य है, कि जब चार विधान समाओं के नतीजे आये हैं, तो भारतिय जनता पार्टी ने आधरनिये मोधी जी के नित्त में, एक बहुत बड़ी जीत हासल की है, एक बहुत बड़ी जीत हासल की है, ऐसे खुशकवार समय में, मैं अपनी और से, और आप सब लोगों की और से, और लाकों करोडों कारे करता जो डिजिटल के माध्यम से और टेलिवीजन के माध्यम से जुड़े हैं, उन सब की और से, आधरनिये पधान मंत्री जी का, इस कारेक्रम में आने पर हार्दिक अभिनन्दन करता हूँ और स्वागत करता हूँ, जब हम प्रधान मंत्री जी का अभिनन्दन करते हैं, तो दिल से उनको, हम धन्यवाद भी देते हैं, और हम धन्यवाद इसलिए देते हैं, कि भान्तिय जन्ता पार्टी जब भी कोई चुनाओ लड़ती है, चाहे वो प्रधेश का चुनाओ हो, चाहे वो देश का चुनाओ हो, चाहे काल कोई भी अनकूल हो या प्रतिकूल हो, आधर निया प्रधान मंत्री जी ने हमेशा सबसे आगे बढ़ करके, ने तुट को समभाला है, और हमेशा उस चैलेंज को पूरा किया है। He has always led the campaign from the front, और उन्होंने अथक प्रियास, अथक मेहनत, और संगठन और चुनाओ के राजनीती और रननीती की, छोटी छोटी बारीकियों से लेकर, उससे निकलने वाले नतीजें तक का, खुद ध्यान रखते हुए, चुनाओ को इस मुकाम तक पहुँचाया है। और एक नहीं, अनेकों चुनाओ को पहुँचाया है। ऐसे हमारे ये शस्वी प्रधान मंत्री जी है। मित्रों, ये जो संदेश इस चुनाओ के नतीजों ने दिया है, वो पश्च बताता है, कि देश ने समझ लिया है, कि अगर कोई गाओं को मजबूती दे सकता है, तो वो प्रधान मंत्री नरेंद्र मौदी जी दे सकते हैं। चुनाओ के नतीजों ने पश्च संदेश दे दिया है, कि अगर कोई गाओं, गरीब, वंचित, पीडित, सोशित, आदिवासी भाई, अनुसुसी जाती का भाई, इनको कोई सम्मान के साथ मुक्यधारा में ला सकता है, तो वो और कोई नहीं, भारत के ये शस्वी प्रधा मंत्री मोदीजी हैं, और इसलिए, और इसलिए, चाहे महिलाओं का सशक्ति करन हो, चाहे किसान को सम्मान देने की बात हो, चाहे युवाओं की आखांग्शाओं और आशाओं को, आगे बढ़ाने का, उनके सपनों को साकार करने का का काम हो, वो सब को अगर विश्वास है, तो आदर्न ये प्रधान मंत्री मोदी जी के उपर है जिनके माध्यम से वो आगे पढ़े मित्रो मैं यहाँ आपको यह भी कहना चाहता हूँ अभी नारे लग रहे थे मोदी जी की गारंटी मोदी जी की गारंटी यह सब यह चुनाओ तो इस बात को भी पर्ष्ट इंगित करता है कि देश में अगर किसी की गारंटी है तो एक ही गारंटी है वो मोदी जी की गारंटी है और यह चुनाओं के नतीजे एक और संदेश देते हैं जो स्पस्थ है कि मोदी हैं तो मोदी जी हैं तो यह स्पस्थ हम सब को देखने को मिलता है मित्रों यह चुनाओं एक और बात का संदेश देते हैं जाती बात और तुश्टी करत ये जिस तरीके से इंडी एलाइंस ने जाती वाद पहलाने की कोशिश की जिस तरीके से समाज को खंडित करने की कोशिश की जिस तरीके से देश को बाचने की कोशिश की और तुष्टी करन की वोट बैंक की राजनीती को आगे बढ़ाने का काम किया इन दोनों पर मोदी जी का विकास का पर्णा भारी बड़ा है ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए और देश ने देश ने विकास को आगे रखकर के इन चुनाओं के नतीजों पर महर लगाई है ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए मैं यहां यह भी कहना चाहता हूँ आज यह इंडी अलाइंस इनको नया नया शौक नया नया जोश नया नया नारा OBC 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 की चिंता नहीं यह नय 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 लोग यह इंडी अलाइंस के लोग यह कांग्रेस के लोग घर्याली आसू बहा कर OBC का नारा लगाते हैं ये भूल जाते हैं कि देश को OBC का प्रणमंत्री मोडी जी है तो प्रणमंत्री मोडी जी OBC का प्रणमंत्री रहे हैं और सब के समाज का सब का विकास करने का प्रण लेकर सब को साथ लेकर सब का साथ, सब का विकास सबका विश्वास सबका प्रियास इसको आगे बढ़ाने का काम किया है लेकिन कॉंग्रेस के लोग परधान मंत्री जी पर जिस तरीके से इस चुनाओं में भद्धी टिपणिया की जो नहीं सिर्फ आशनसदिया थी नहीं सिर्फ वो एक तरीके से बहुत ही निम्न सरकी थी ऐसी टिपणिय की कॉंग्रेस के नेताओं ने जिसको सारजनिक मंच से दोहराना भी मुश्किल होता है ऐसी भद्धी टिपणिया प्रधान मंत्री जी पर की क्या उस नमें उनको ध्यान में नहीं था कि ये मोदी जी को गाली देने का मतलब OBC को गाली देना है बिछली जाती को गाली देना है ये उस समय उनके ध्यान में नहीं था क्या और एक और नेता पैदा हुए मैं नमाफी मांगू मैं नमाफी मांगू यानि रस्ती जल गई बल नहीं गिया है बल नहीं गिया है और ये चुनाओं के नतीजे ऐसे बल ऐसे नेताओं का बल एक वार नहीं अनेकों वार बल खतम करते हैं वो भी हमको ध्यान में रखना चाहिए मैं प्रदान मंतरी मोदी जी और आपके बीच में क्योंकि हम सब लोग उनको सुनने के लिए है मैं बहुत देर नहीं रहना चाहता लेकिन यहाँ पर इस मंत से भारती जनता पार्टी के अद्यक्ष के रूप में मैं भारत की जनता राजिस्थान की जनता मद्द प्रदेश की जनता तेलंगाना की जनता 36 गर की जनता को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ उनके आशिरवाद के लिए उनके समर्पन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ ये मद्दाता ही परमेश्वर होता है वही फैसला करता है वही आशिरवाद देता है और कोटी कोटी उनको धन्यवाद जिन्होंने बड़ी संक्या में आधरन ये प्रधान मंतरी जी के नेत्रतों को आशिरवाद दे करके ये सफलता दिलाई है इसके लिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद मैं इसके साथ साथ मेरे सामने बैठे कारे करता हूँ हमारे नेता हमारे अध्यक्ष और आप से जुड़े हुए और टेलिविजन के माद्यम से जुड़े हुए हमारे लाखों कारे करता हूँ को भी मैं धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने इस सुनाओ को बोदी जी के ने पूरी ताकत के साथ लड़ा और यह सवी हुए है, उसके लिए भी मैं उनको धन्यवाद देता हूँ। मेरे से अक्सर पत्रकार पूछते थे, रननीती क्या है, रननीती क्या है। मैं बार बार बोलता था, रन नीती परदे का विशे होता है, और रन नीती समय के खुलती है, मेरे कारे कर्टाओं ने इस रन नीती को जो बारी किया संगठन ने बताई थी, उनको बखुवी धर्पी पर उतारा है और हमारे कारे करताओं ने दिन राद जमीन पर जाकर मेहनत की और जो वातावरंड बना उस वातावरंड को वोट में बदलने में उन्होंने बहुत बड़ा योगदान किया है इसलिए मैं अपने कारे करताओं को भी बधाई देता हूँ उनको धन्यवाद देता हूँ चुनाओ के नतीजों ने स्पस्ट कर दिया है कि समाज के किसी एक इलाके का हमको वोट नहीं मिला समाज के किसी एक वर्ग का वोट नहीं मिला समाच के किसी एक जाती का वोट नहीं मिला हमें मोदी जी के ने तुल सुम्मे सभी जातियों का सभी वर्गों का और सभी अलाकों का आशिरवाद मिला इस बात को भी हमको जहान में रखना चाहिए इसलिए यह जीत सही तरीके से सबका साथ, सबका विकास सबका विश्वास, सबका प्रियास इसको आगे बढ़ाने का काम है मैं अपने कारे करताओं को पुना धन्यवाद भी देता हूँ बढ़ाई भी देता हूँ दिन नहीं, हफ़ते नहीं उन्होंने महीनों अपना घर छोड़ करके पार्टी के लिए बूद पर जा करके काम करके इस योजना के वो आगे बढ़ाया सफल किया इसके लिए मैं उनको बढ़ाई देता हूँ मित्रों मैं जानता हूँ आप क्या आपके साथ साथ मैं भी मैं प्रदान-मंत्री जी को सुनने के लिए आतुर हूँ इसलिए आपके और उनके बीच में जादा समय न रहता हुआ पुना प्रदान-मंत्री जी को स्वागत करता हूँ अभिनननन करता हूँ धन्यवाद देता हूँ और मैं निवेदन करता हूँ आधर निये प्रधान मंत्री जी से कि वो हम सब का मारदर्शन करें और हमारे को आगे का रास्ता बताएं मानिये प्रधान मंत्री जी गूाओी जाज़ि जॉट है आताइक दो भादी जाज़ि येर थाच्टी। ऑलिंस मारद auditor करें ल lee भारत माता की आवाज तेलंगाना तक पहुचनी चाहिए भारत माता की भारत माता की आज की विजय आतिहासिक है अभुद्पुर्व है आज सबका साथ सबका विकास की भावना जीती है आज विक्सिद भारत के आहवान की जीत हुई है आज आत्म निर्भर भारत के संकल्प की जीत हुई है आज बंचितों को वरियता के विचार की जीत हुई है आज भारत के विकास के लिए राज्यों का विकास इस सोच की जीत हुई है आज इमानदारी पारदर्शिता और सुशाथन की जीत हुई है मैं इस बंचिते से सबी मतदाताओं को आजर पुर्वक्त नमन करता हूँ मतदेश, राजस्थान और चत्थिसगर के लोगों ने भाजपा पर भरपूर्श नेव दिखाया है तेलंगना मैं भी बीजेपी के प्रती समर्थन लगातार बढ़ रहा है ये हम सभी का सवभाग्य है जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है विश्वास मिलता है तो मैं व्यक्तिगत रुप से बनुभाव करता हूँ कि मेरी जिम्मेदारी और अधिक बढ़ जाती है आज भी मेरे मन में यही भाव है मैं अपनी माताओं बेनों बेटियों के सामने मैं अपनी युवासाथियों के सामने मैं अपने किसान भाई बेनों के सामने मैं अपने गरीब परिवारों के सामने उन्होंने जो नेने जो बड़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नतमस्तक हूँ इस चुनाओं में बेश को जातियों में बाटने की बहुत कोशिशे हुई लेकिन मैं लगाता कह रहा था कि मेरे लिए बेश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं इन चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ति हमारी युआ शक्ति हमारे किसान और हमारे गरीब परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही देश ससक्त होने वाला है आज बड़ी संख्या में हमारे ओबीसी साथी इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संख्या में हमारे आदिवासी साथी इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनाओं में इन चारों जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोडमेप को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वंतित के मन में भावना है ये चुनाओं वो खुद जीता है आज हर किसान यही कहता है ये चुनाओं हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बैन ये सोच कर खुछ है कि उसने जीसे वोड़ दिया वो विज़े उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोड मेरे विज़े का कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस का सपना देखने वाला हर युवा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विज़ित राष्ट देखना चाहता है साथियों मैं आज विशेश रुप से देश की नारी शक्ति का अभिनंदन करूंगा रेलियों में मैं अक्सर कहता था कि इन चुनाओं में नारी शक्ति ये ठान कर निकली है कि भाजपा का पर्चम लहराएगी और जब देश की नारी शक्ति किसी का सुरक्षा कबच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुकसान नहीं पहुँचा सकते आज नारी शक्ति बंदन अधिनियम ने देश की माताओं बैनों बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपास सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नई बुलंदी मिलने वाली है आज हर बहन बेटी को साफ साफ लगता है कि बीजे पी ही नारी गरिमा नारी सम्मान नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीटे दस वर्षों में भाजपाने उन्तक टॉयलेट बिजली गैस नल से जल बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुचाने के लिए कितनी इमानदारी से काम किया है आज वो देख रही है कि कैसे बीजे पी घर परिवार में समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढाने के लिए उन्हें रोजगार स्वरोजगार कि नए अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास बीजे पी के विकास मोडल का एक महत्वपून स्तंब भी है और इसलिए इन चुनावों में महलाओं ने बहनों बेटियों ने एक प्रकार से भाजप का के विजे की पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपूर आशेवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्मता से देश की हर बहन बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वायदा बीजे पी ने किये हैं वो शत्त प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों चुड़ाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है देश का युवा सिर्फर सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युवाओं के खिलाब काम किया है वो सरकारे सत्ता से बहार हुई है चाहे राजस्तान हो 36 गड़ हो या तेलंग ना हो ये सारी सरकारे पेपर लीक और भरती गोटालों के आरोपों में गिरी हुई थी परणाम यह हुआ कि इन तीनों ही राज्यों में सत्ता में बैटे दल अब सरकार से बहार है आज देश के युवा में ये भरोसा लगातार बढ़ रहा है कि बीजेपी ही उसकी आकांशाय समझती है उसके लिए काम करती है देश का युवा ये जानता है कि बीजेपी की सरकार युवा हितेशी होती है युवाओं के लिए नए आउसर बनाने वाली होती है साथियों आज देश का अधिवाजी समाज में अब खुल कर अपनी बात रख रहा है ये वो अधिवासी समाज है जो कॉंग्रेस की नीतियों की बज़ा से साथ दसक तक पीछे रहा जिसे आउसर नहीं दिये गए इनकी जनसेंगे आज दस करोर के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव परनाम अबे भी देखा है जिस कॉंग्रेस ने आधिवाजी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आधिवाजी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने एमपी छतिसगर और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आधिवाजी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है आधिवाजी समाज आज विकास के लिए आकांखी है और उन्हें बरोसा है इस आकांख्या को सिर्फ और सिरफ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनो मैं आज हर राज्य के भाजपा कारकरताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसंसा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पन अतुनिय है डबल इंजिन सरकार का मेसेज आपने पूरी मांदारी से जन जन तक पहुँचाया इसी का प्रणाम आज हमें मिल रहा है हमारे राष्ठे देख से नद्दाजी जिस प्रकार अपनी नीती रणनीती को अमल में लाए यह विजय उसका भी परणाम है और चुनाम के धर्व्यान उनके परिवार में एक दुखत घटना दती लेकिन उसके बावजुद भी नद्दाजी भारती जनता पार्टी के कारकरता के रूप में दिन रात जटे रहे साथियों राज नीती के इतने वर्षों में मैं हमेशा बविश्यमानियों से दूर रहा मैं कभी बादे बादे और बड़ी बड़ी गोश्राइं नहीं करता हूँ इतने साल हो गए कभी नहीं करता हूँ लेकिन इस बार चुनाव में मैंने अपना ये नियम भी तोड़ा था मैंने राजस्थान में मावजी महराज को प्रणाम करते हुए उनी की धर्ती पर ये भविश्वानी की थी कि राजस्थान में कॉंग्रेस सरकार लाट करके नहीं आएगी मैं बविश्वेत्ता नहीं हूँ लेकिन मेरा राजस्थान के लोगों पर भरोसा था वहां की जन्ता पर भरोसा और आज हम नतिजे देख रहे हैं मत्य प्रदेश ने भी हमें फिर दिखाया है कि भाजपा के सेवा भाव का कोई विकल्प नहीं है दो दसक से वहां भाजपा की सरकार है और इतने वर्षों के बाद भी भाजपा पर भरोसा लगातार मजबूती हो रहा है 36 गड़ के परिवार जनों को तो मैं जब मैं वाद चुनाओ सभाओं में गया तो मैं खुदी पहली सभा में 36 गड़ के चुनाओं की पहली सभा में मैंने खुद कहा था तो मैं आपसे कुछ मांगने नहीं आया हूँ मैं तो आपको 3 डिसंबर के बाद सरकार बनेगी तो सपत समारों में निमंत्रन देने के लिए आया 36 गड़ के परणाम से साफ है कि हर परिजन ने उस बात को स्विकार किया है मैं तेलंगना की जनता और तेलंगना की भाजपा कार करताओं का विशेस आभार व्यक्त करताओं हर चुनाओं में तेलंगना में भाजपा का गराप लगातार बढ़ रहा है मैं तेलंगना की लोगों को एविश्वाद दिलाता हूँ कि बीजेपी आपकी सेवा में कोई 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 कसर बाकी नहीं छोड़ेगी भारतिय जनतापार्टी तेलंगना अभीवृत्ती कोशं एल्ला पूडुपनी चेंच तुने उटुंदी तेलंगना तो मा को चाला मन्ची अनुवन्दम उंडी मेरे परिवार जनो इस चुनाव परणाम की गुन्ज शरप एमपी, राजस्तान और स्थिसगर तक सीमित नहीं रहेगी इन परणामों की गुन्ज दूर तक जाएगी पूरी दुनिया में इन चुनाव परणामों की गुन्ज सुनाई देगी ये चुनाव परणाम भारत के विकास पर भरोसा दुनिया के भरोसे को और बजबूती देगा ये चुनाव परणाम दुनिया भर के निवशकों को भी नया विश्वास देगा ब़ोसा ये कि आजाजी के अमरितकाल में विक्सीत भारत का जो संकल्प हमने लिया है उसे जनता जनारदन का लगातार आशिरवाद मिल रहा है आज दुनिया देख रही है कि भारत का लोगतंत्रा और भारत का वोटर दोनों कितने परिपक्व है कितने मेच्चोर है आज दुनिया देख रही है कि भारत की जनता पूरण अब भाहुमत के लिए स्थीर सरकार के लिए सोच समझ करके वोट कर रही है साथ्यों भाजपाने सेवा और सुशाशन की राजनीती का नया मोरेल देश के सामने प्रस्तूत किया है हमारी नीटी और नेरों के मूल में शीव पर सिरफ देश है देश वासी है भारत माता की जैए यही हमारा मंत है इसलिए भाजपा सरकारे सिर्फ नीतिया नहीं बनाती बलकि हर हकदार हर लाभारती तक वो पहुँचे यह भी सुनिश्चित करती है भाजपा परफॉर्मेंस और डिलिवरी की राज़निती देश के सामने हकीकत बन करके लेकर के आई है भारत का मत्दाता जानता है कि स्वार्थ क्या है जनहीत और राष्टहीत क्या है दूद का और पानी का भेज देश जानता है जैसे तैसे जीतने के लिए हवाई हवाई बाते करना और लोब लालच की गोथनाए करना ये मत्दाता पसंद नहीं करता मत्दाता को उसका जीवन बहतर करने के लिए एक स्पस्ट रोड़ मेट चाहिए एक विश्वस्नित्य चाहिए एक भरोसा चाहिए भारत का वोटर ये जानता है कि जब भारत आगे बढ़ता है तो राज्य आगे बढ़ता है हर परिवार का जीवन बहतर होता है इसलिए वो बीजेपी को चुन रहा है लगातार चुन रहा है और कुछ लोग तो कह रहे है कि आज की इस हैट्रिक ने 24 की हैट्रिक की गारंटी दे दी है साथियों आज के जना देश ने ये भी साबित किया है कि ब्रस्टाचार तुस्टी करान और परिवार बात को लेकर देश के भीतर देश के हरनागरिक के दिल में जीरो टॉलरंस बन रही है आज देश को लगता है कि इन तीन बुराईयों को खत्म करने में अगर कोई प्रभावी है तो वो भाजपा ही है भाजपा की केंद्र सरकार ने देश में ब्रस्टा चार के विर्द जो अभ्यान छेड रखा है उसको भारी जन समर्थन मिल रहा है ये उन्दलों उन्नेताओं को वोटर की साप साप चेतावनी है जो ब्रस्टा चारियों के साथ खड़े होने में जराबी शर्मन वो नहीं करते हैं उन्हों को देश की जनता ने आज साप साप संदेश दे दिया है और ऐसे लोग जो बाती भाती के तरकों से ब्रस्टा चारियों को कवस देते हैं कवरप परने की कोशिश करते हैं ऐसे लोग जो ब्रस्टा चार पर कड़ा प्रहा करने वाली चार्च एजन्सियों को बदनाम करने में दिनराज जुटे हुए हैं वे समझने ये चुनाव नतीजे ब्रस्टा चार के खिलाब लड़ाई का भी जन्समर्थन है ये चुनाव नतीजे कॉंग्रेस आज उसके गमन या गड़ बंदन के लिए भी बहुत बड़ा सबक है सबक ये है कि सिर्फ कुछ परिवारबादियों के मंच पर एक साथ आजाने से फोटो कितनी अच्छी निकल जाए देश का भरोसा नहीं जीता जाता देश की जन्ता का दिल जीतने के लिए राष्ट सेवा का जज़बा होना चाहिए और गमन या गड़ बंदन में रती भर भी वो नजर नहीं आता है गाली गलोच निराशा नेगेटिविटी ये गमन या गड़ बंदन को मीडिया की हेड लाइन जरूर दे सकती है लेकिन जन्ता के दिल में स्थान नहीं दिला सकती है साथियों आज के ये नतीजे उन ताकतों को भी चेतावनी है जो प्रज़ती और जन्त कल्यान की राजनीती के खिलाब खड़े रहते हैं जब भी विकास होता है कॉंग्रेस और उसके साथ ही विरोज करते हैं जब हम मंदे भारत ट्रेल लाँज करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही उसकी मजाक उडाते हैं जब हम आईश्वान भारत लॉंच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही इसमें रोड़ा अटकाते हैं जब हम गरीबों के लिए घर बनाते हैं तब कॉंग्रेस और उसके साथ ही रुकावटे डालते हैं ऐसी सभी पार्टियों ऐसी सभी पार्टियों को हाथ गरीबों ने चेतावनी दी है सुदर जाईए सुदर जाईए वरना जंता आपको चुन चुन करके साफ कर देगी आज ऐसी पार्टियों के लिए सबक है कि केंद्र सरकार की गरीब कल्यार की योजनाओ और उनके लिए भेजे जहरा है फंड के बीच में आने की कोशिश मत करो यह जनता का अदेश है वरना जो बीच में आएगा उसे जनता हटा देगी लोग तंत्र के हित में मेरी कॉंगेस और उसके साथ्यों को नमरता फुर्वक सला है कुपा करके ऐसी राजनिती न करें जो देश विरोधी ताकतों को बल दे जो देश को बाटना चाहते है ऐसे लोगों को मजबूती दे जो देश को कमजोर करने वाले विचारों को गती दे साथियों आज भारत की अर्थ ववस्ता का हर पहिया पूरी गती से घूम रहा है कुछ लोग कह रहे थे कि विश्व में मंदी का असर भारत पर पड़ेगा लेकिन भारत ने हर आकलन से कहीं बहतर पदर्शन किया आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विच्शिद होती आर्थिक ताकत है आज भारत का आत्मो इश्वास भारत के लोगों का आत्मो इश्वास अभुद पूर्वस्तर पर है आज भारत में आज देश में रिकॉर्ड GST कलेक्शन हो रहा है कृशिद पावन के नए रिकॉर्ड बन रहे है भारत के शेर मार्केट पर बरोसा चरम पर है आज भारत के निर्यात के नए रिकॉर्ड बन रहे है यूपी आई ट्रांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं तो हारों में खरीद के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं गाडियों के शेल के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं आज भारत में सिमेंट प्रोड़क्शन बढ़ रहा है कोईला प्रोड़क्शन बढ़ा है आज भारत में स् सतंस्तर पर है होम लोन की में भी उस सेक्टल में भी बहुत अधिक उर्थी देखी जा रही है साथ यो आज भारत का फुजिकल इंट्रा सेक्टर पूरी तरह से ट्रांस्फरम हो रहा है आप देखिए चारों तरफ एक्सप्रेस वे का इंडिस्टियल कोरिडोर का जाल बिश रहा है भारत के रेल आज अपने ट्रांस्फरमेशन के सबसे बड़े दौर से गुजर रही है आज देश में नए रेल विस्टेंट बन रहे हैं आधुनिक ट्रेने आ रही हैं गती नहीं है संकल्प नहीं है और मैं देश वाच्व को कहना चाहता हूं हर देश वाच्व को क कहना चाहता हूं और मैं मेरे ट्रेक रेकॉर्ड के आधार पर कहना चाहता हूं बड़ी मांदारी से कहना चाहता हूं बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूं आपके सपने आपके सपने मेरे देशवाजियों आपके सपने वो मेरा संकल्प है आपके सपनों को पूरा करने के लिए जो मेरा संकल्प है वो मेरी साधना भी है मेरी तपस्या भी है साथ क्यों भारत का डिजिटल इंफ्रसेक्टर दुनिया में सेश्टता की तरफ बढ़ रहा है भारत आज दुनिया में 5G नेटवर्क के मामले में अग्राणी देश में पहुंच चुका है आज भारत में गाउं गाउं तक अप्टिकल फाइबर पहुंच रहा है आज देश के सोचल इंफ्रसेक्टर पर भी अभुत्पुर्व गती से काम हो रहा है हर गरीब को मुप्त राशन वाली योजना अगले पांच साल के लिए बढ़ा दी गई है बाजपास सरकार में चार करोर गरीब परिवारों के पक्के गर बन चुके है हम हर गरीब परिवार को पक्की छट देने के संकल पक्की के और तेजी से बढ़ रहे है घर घर नल से जल ये अभ्यान तेज गती से चल रहा है आज देश में रिकॉर्ड गती से नई अस्पताल बन रहे हैं Medical College बन रहे हैं College on University की संक्या बढ़ रही है चात्यों आज भारत आगे बढ़ रहा है भारत का नागरिक आगे बढ़ रहा है भारत के लोग इस Momentum को बनाय रखना चाहते हैं अभी इससे पीछे नहीं हटना है और पीशे हटना ये मोदी के तो कभी स्विकार नहीं हो सकता है भारत के लोग stability चाहते हैं स्थाई तो चाहते हैं भारत के लोग विश्चित भारत की आत्रा को गती देना चाहते हैं मैं देश के प्रत्य की उवा को आवान करता हूँ वो विश्चित भारत का ambassador बने वो विश्चित भारत के संकल्पों का नेत्रुत्व करे मैं भाजबा कायर करता हूँ से भी कहूंगा प्रतेग भाजबा कायर करता नमो एप पर जाएं और कम से कम दस लोगों को विश्चित भारत का ambassador बनाएं हमें आज एक ऐसी पीड़ी तेयार करनी है जिसका सपना हो विख्सिद भारत जिसका संकल्प हो विख्सिद भारत जिसकी साधना हो विख्सिद भारत जिसका समर्पन हो विख्सिद भारत साथियों विख्सिद भारत के निर्मान के लिए ये बहुत जरूरी है कि कोई भी नागरिक, कोई भी नागरिक पीछे नहीं छूटे इन चुनावों मेंने लगातार कहा है कि हर लाभार्थी तक पहुँचकर भाजबा सरकार उसे सरकारी योजनाओं का लाभ देगी इसके लिए केंद्र सरकार ने 14 नमंबर यानि जन जातिय गवरव दिवास यानि भगवान बिरसा मुंडा की जैनती से विक्सिद भारत संकल्प यात्रा शुरू की है योजनाओं से वंचित लोगों को जोडने के लिए सरकार खुद लोगों के दरवाजे पर दस्तक दे रही है जिन जेत्रों में यात्रा पहुत रही है वहाँ लोग खुश्या मना रहे है कि मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी हमारे गाओं आ रही है मैं आज विजे के इस समारों से हर विजे भी कारकरताओं को सला दूँगा आगरे करूँगा अब आज से आपको मोदी की गारेंटी वाली इस गाड़ी के आगे आगे चलना है मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी देश की सबलता की गारेंटी बनेगी और ये भी मोदी की गारेंटी है और आपको एक बात और याद रखनी है जहां जहां दूसरों से उम्मित खत्म होती है वहां से मोदी की गारेंटी शुरू होती है मेरे परिवार जनों विधान सबा चुनाव के नतीजों ने पोजिटिव एनर्जी का एक ऐसा प्रवाः शुरू किया है जिसे आज पुरा देश महसूस कर रहा है इस शक्ति ने विश्षीद भारत के लिए तयार हुई नीम को और मजबूत कर दिया है हमें ये उर्जा बनाय रखनी हमें ये शक्ति बढ़ाते रहना है हमें एक सो चालीस करोर भारतियों के विश्वास को जगाए रखना है हमें जन जन को अपने साथ जोड़ना है हमें हर मन को समझना है हमें सब को साथ लेकर चलना है हमें हर एक को अमृत कान की विकास यात्रा का साथ ही बढाना है जो हमसे दूर है हमें उनके पास पहुँचना है जिने संदे है हमें उनमें भरोसा जगाना है भाजपा के कायर करताओं पर जिम्मेदारी और बढ़ गई है क्योंकि नकारात्मक शक्तियां अब तेजी से एक जुड होने का प्रयास करेगी देश को बाठने वाली ताकतें अब हेडी चोती का जोड लगाएगी समाज में खाई पैदा करने वाले अब नए मौके तरासेंगे हमें उनसे मुकाबला भी करना है उनके फेक नेरेटिव को जवाब भी देना है लेकिन उससे बढ़कर हमें जनता के यकीन को बनाए रखना है साथियों उस्षा और उमन के इस्वातावर के बीच मेरी आदत छूडती नहीं है तो मैं फिर तो यह तो करता ही रहता हूँ क्यों मैं कि मुल तह संगडन से निकला हूँ तो स्वभाव मेरा जाता नहीं मैं आज पूरा दिन टीवी पे क्या चल रहा था जादा समय नहीं दे पाया देख नहीं पाया क्योंकि मैं हमारे जो भारत का पूर्वी समुद्री तठ है वहां साइकलोन की संभावना नजर आ रही है ज़रा तीजी की संभावना नजर आ रही है और इसलिए विजे के महोचों में भी मैं तो यही कार्यकरताओं से कहूँगा हमें साइकलोन मिचोन से भी सतक रहना है बंगाल की खाड़ी से सटे तकी इलाकों में इसका प्रभाव पर सकता है केंद्र सरकार लगातार इस पर राज्य सरकारों से संपर्ग में है उनकी हर संबव मदद भी कर रही है मैं तमिलनाडू पूरीचेरी उडिचा और खास तोर से आंदर प्रदेश के भाजबा कार करताओं से भी कहूँगा कि राज्य सरकार बले किसी भी दलकी हो आप पूरी शक्ती से राहत और बचाओं काम में जुड़ जाना प्रशासन को पूरा साथ देना और यही एक समर्पित भाजबा कार करता के संश्कार होते है हमारे लिए तल से बड़ा देश है हमारे दिल से भी बड़ा हमारा देश वासी है साथियों सब के प्रयास से हमने अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते हैं मुझे देश की अमरुत पीड़ी पर वरोसा है हमारा लक्ष एक है साधना एक है सपना एक है भारत विक्सित होकर रहेगा इसी भी स्वास के साथ मैं फिर एक बार सभी मत दाताओं का भिनंदन करता हूँ जो भी विजय हुए है उनको शुप पामनाई देता हूँ और हम सब मिल करके देश के सामान ने मानवी यासा पैशाओं को पूरा कर पाएं मैं आप सब पायर करता हूँ को आपके माध्यम से माधान में जो लोग महनद कर रहे थे उन सब को रजय से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद प्रचेंड जीत और दिली के बीजेपी दफ्तर में जश्न जश्न के बात स्वागत अभिननन वनन उसके लिए जिसके लिए आज कहना होगा एक ही बंदा काफी है दस बड़ी बातें जान लीजिए ये नतीजे घमडिया गटबंदन के लिए सबख की तरह मोदी की गारंटी पूरा होने का मतलब ये नतीजे विपक्ष को सुधरने का संकेड वरना जन्ता आपको साफ कर देगी हर किसान इसे अपनी जीत मान रहा है ब्रश्चाचारी सरकारें बुरी तरह हार रही है मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरी होने की गारंटी और आज की हैट्रेक ने 24 की गारंटी दे दी है ये बड़ी बातें दिल्ली बीजेपी दफ्तर में प्रधान मंत्री पहुंचे हुए थे उनका स्वागत हुआ जस्ट हुआ कारिकरताओं ने उनके नारे लगाए और उस दोरान जो बड़ी बातें प्रधान मंत्री मोदी ने कही है वो आपके सामने ये नतीजे विपक्ष को सुधरने का संकेर और प्रधान मंत्री ने क्या दस बड़ी बाते कही वो हमने आपको बताई और वो बड़ी बाते जो ये बताने के लिए काफी है कि एक ही बंदा काफी है यही है हमारा विशे भी किस तरीके से यह अब प्रत्याशित जीत बीजेपी ने हासल की है और सिर्फ एक चेरे को आके रखकर जिसके लिए कहा जा रहा है ललित की एक ही बंदा काफी है जी इसे ऐसा लगता है कि घरों में एक मंगरिया यूज होती है कपड़े धोने के लिए उससे जो दुलाई होती है शायद वो भी कम पड़े तो इसी वज़े से हम कह रहे है एक ही बंदा काफी है जिस तरीके से प्रचंड जनादेश मिला है खोड़ प्रधानमंत्री ने कह कि उम्मीद से जादा समर्थन उन्हें मिला हाला कि उन्होंने ये साफ कर दिया था कि चार जाती वर्ग उनके लिए क्या है उसमें पहला था नारी शक्ति बिलकुल और 24 की गारेंटी भी है और हमाई साथ भोपाल से हमाई सायोगी प्रशांद में जुड़ चुके हैं आप लगबक तस्वीर पूरी तरह से साफ है और ये परिणाम बताते हैं कि आखिर जन्ता ने कहा और किसे समर्थन दिया है प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी को आप सुन रहे थे नरेंदर मोदी ने भी वही बातें दो रहाएं कि कैसे उम्मीद से जादा समर्थन जन्ता का इन र इसके पीछे समीकरन क्या नजर आते हैं क्या फैक्टर नजर आते हैं अला कि बहुत सारी चर्चा हैं लगाता नियूज एटीन पर चल रही हैं लेकिन कुछ और मेमान हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं उन से तार्फ करा दें और चर्चा को बढ़ाएंगे आगे गुलरे शेक साब हमारे साथ है प्रवक्ता बीजेपी बहुत स्वागत है गुलरेज जी आपका नियूज एटीन पर और शर्मन नगेले जी हमारे साथ इस चर्चा में मौजूद है आपका भी बहुत स्वागत है और येश भारतिय जी समाजबादी पार्टी के राष्ट्रिये प् प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी भी कह रहे हैं कि उम्मीदों से बहुत जादा बहुत बड़ा बिल्कुल ऐसा ही होता है जब आप इवांदारी से काम करते हैं पूर्न निष्ठा के साथ रहते हैं लोगों की तकलीफों को उनके समस्याओं को अपनी मान कर चलते हैं और यो समस्याओं का निवारण करो उसके जीवन में जो अच्छा कर सको वो करो तो उसी के कारण आज ये देखिए कि चाहे युवा वर्ग हो चाहे किसान हो चाहे माबैतियां बहने हो उन सब ने हमको आज आशिरवाद दिया है और उसी का यह कपड़ नाम है कि आपको दिखता है मद्धिपरदेश दिखता है 36 गड़ दिखता है सब तरह कमल ही कमल खिले हैं जी हर तरफ कमल ही कमल खिले हैं ये दावा है मैं ये भारतिये जी के पास जाओंगा ये भारतिये जी दावे बहुत है आपके लेकिन ऐसा लग रहा है बाइपोलर लडाई में आप कह इंटा पार्टी को रोकना है, इंडिया की सरकार को रोकना है। इंडिया गडबंदन में तै हुआ कि कुछ चैनल्स में नहीं जाना है। सायोगियों के साथ में जो सायोग लेना चाहिए। आपका मतलब कॉंग्रेस का उनको भी आपने दर्केनार कर दिया। एक तो ओवर कॉंफिटेंस उस तरीके का था सत्ता विरोधी जो लहर थी। जिसको हम लहर कहते हैं। तो लहर पे कविता है चंद पंतियां उसकी। लहरों पे चाहिए नौका पार नहीं होती है। और कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो कॉंगर्स पार्टी तो यह मान के चल रही थी, खास तो और पे उनके प्रदेश अद्धेश कमलनाज जी, कि हम लहरों पे ही पार होने वाले हैं, बले हम कोशिश करें या ना करें। तो बिना कोशिश किये नहीं हो पाएगा। जाती जंगर्णा की बात कर रहे थे, तो जाती जंगर्णा के अधार पे जो अधिकार देनी की बात कर रहे थे, उनके टिकेट वित्रव में दिख नहीं रहा था। तो जो चीज दिख नहीं रही थी, और वो चीज बोली जा रह तिक निर्बढ़ता जो कमलनाच जी के ऊपर पूरी कॉंग्रेस पार्टी की थी और वही निर्णे ले रहे थे पांच-पांच लोगों को बोल देना चेतर में के जाईए आप चनाओ की तयारी कीजिए और टिकेट देना रहा तो किसी छटे को दे दिया तो ये कॉंग्रेस पार्टी ने कॉंग्रेस पार्टी को हराया है भारती जनता पार्टी के नहीं हरा ये दुर्भाग गिरा मतलब अधर इस बात का विश्लेशन अब सर्मन नगेली जी करेंगे सर्मन जी सबसे पहले तो ये बताएं कि एक कलेक्टिव एफॉर्ट्स बीजे के या फिर हम यह कहें कि चेहरा इस बार सीम चेहरा भी नहीं थे शेवरा सिंग चोहान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी चेहरा तो इस बड़े फेक्टर इस जीत के क्या नजर आते हैं आपको देखे माननी प्रसांड़ी यह जो मद्ध प्रदेश में भारती जनता पार्टी की जो प्रचंड विजय हुई है इसके तीन-चार काराण है पहला काराण यह है कि माननी प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी जी की आज भी मतदाताओं जनता के बीच में क्रेडिविल्टी है उनकी साख है तभी मद्ध प्रदेश के 36 गरकी और राइस्थान के मतदाताओं न जनता की बात करते हैं मास्ट लीडर हैं मास्ट लीडर है और वह जनता के बीच मीर रहती है ओजनता के लिए इसी का परणाम है कि देखिए उन्होंने 165 सभाएNIS की एक दिन में 10 सभाएि एक दिन में 10 इस विधानसभाशेय चेत्रों कंगरार मिस्टा करना यह तमाम लेकिन बेरियर की रूप में लाली बहना योजना खड़ी हो गई लाली बहना योजना ने एंटी इंकंबंसी का जो कांटा था उसको निकालने का काम किया और सिबरा सिंग चोहान के नेतुरत में मदपुदेश में बारती जैन्दा पार्टी की सरकार बनी इसके साथ साथ आप देखें दीपावली के कुछ दिन पहले जो किसान सम्मान ने दी और लाली बहनाओं के जो खाते में पैसे का आना हुआ इसके साथ जो केंदर सरकार की बहुत सारी योजना हैं और मत्बदे सरकार की योजना चाहे वो आयुसमान की योजना हो चाहे। या प्रधानमंत्री आवाज की बात करें या बहुत सारी स्कीम से हेल्थ की स्कीम से स्वक्षता की स्कीम से स्मार्शिटीज की स्कीम से स्टार्ट अप के लिए स्कीम से इंडर्श्टी के लिए स्कीम से आईटी सेक्टर में स्कीम से बहुत सारी स्कीम्स ऐसी है जो कि उनके लिए फायदिमन साबित हुई है और इसके साथ गरीबों के लिए भी बहुत सारी स्कीम्स बनाई देखें आज भी आप देखेंगे मद्विदेश में कितने जादा लोगों को गेहूं और अभी भी उनको अनाज और बाकी चीज़ें उपलत कराई जा रही है मद्विदेश का जो आकड़ा है जो गरीबी रेखा का वो इसलिए है क्योंकि उनको वो मदद कर रहे है इसके साथ साथ बहुत सारी है देखें इसलिए माने मोदी जी ने मन्रेगा को बंद नहीं किया है मन्रेगा अभी भी चल लए है वो इसलिए चल लए है जो गरीबों के कल्यान के लिए गरीबों के वेलपेर के लिए और मेरा तो यहां यह कहना है हाला कि मनरेगा योजना की या कहें कि लगातार उसको क्रिटिसाइज जरूर करती रही मोधी सरकार हमारे साथ एक और खास मिमान जुड़ गए है बुपेंदर गुपता जी उपाध्यक्ष मध्यप्रदेश कॉंग्रिस बहुत स्वागत है बुपेंदर जी आपका लगातार पार्टी को डिफेंड करते रहे पार्टी का पक्ष रखते रहे लेकिन आज आपका दिन नहीं है बस इतना कहेंगे तो यह कोई बात नहीं है जनता ने जो है अपना मत दिया है उस मत को हम लोग शिरोधारे करते हैं पूरे सहास के साथ निडरता के साथ और उसे प्रसाद मानकर जनता को जनारदन मानकर उसको स्विकार करते हैं इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है कई बार हम चुनाव हा रहे हैं कई बार जीते हैं कई बार हमने हराया है यह प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है हम उन सारे मत प्रदेश के मत दाताओं का अभार व्यक्त करते हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से उन आदिवासी भाईयों क एसी भाईयों का, हमारे जो एल्प संग्यक भाईयों का, सिख्षों का, इसाईयों का, बॉध्धों का और अपने मुसल्मानों का जिनों ने हमें मद्दान किया है बिल्कुल परशान तो आपके साथ खास मेहमान है उनके साथ आप बाचित को आगे बढ़ाईएगा लेकिन एक मेहमान यहां नौईडा में मेरे ललिस के साथ भी जुड़े हुए हैं सूरिया मैथिल जी है, हम सुबह से चर्चा भी करते रहें सूरिया जी सुबह सुबह ताप भी दिखा रहे थे अपने बचनों में, अपनी बानी में अब तो प्रचंड अगनी की बारिश होगी, ऐसा लगता है सूरिया जी चलिए, हमने टेक्स दे रखा है, एक ही बंदा काफी है मुझे लगता है, ऐससे परफेक्ट टेक्स और कुछ हो नहीं सकता जे पूरे मद्य परदेश को, 36 गड़ को, भारत माता की जे, बंदे मात्रम और जै जोहार आप देखिए, जिस प्रकार से मैं सुबह से बोल रहा था आपको कि भारति इंता पार्टी के लिए एक अंडर करंट है वो आपको नतीजों में भी दिखाई दिया जब मैं सुबह आपके संग 7 बजे बैठा हुआ था उस समय आप कहे थे डब्बे खुलने दीजिए मैंने कहा था मद्य परदेश की जनता ने, 36 गड़ की जनता ने, राजिस्थान की जनता ने अपना मत्तों दे दिया अरे डब्बे खुलना केवल और केवल सिरफ एक खाना पूर्ती है जो की अब साबित हो गया और अभी मैं कॉंग्रेस के प्रवक्ता की बात सुन रहा था इनके संग मैं कई बार आपके चैनल पे डिवेट में बैठा हूँ यह फरजी आगरे लेके आते थे फरजी बाते फैलाते थे और जो काम करने वाली सरकार है उस काम करने वाली सरकार को बदनाम करते थे इन्होंने कभी इस बात पे बात नहीं की थी कि भाईया जैसे ही 15 महिने की सरकार आपकी आई तो आपने ट्रांसपर उद्ध्योग चलाना शुरू कर दिया था जब आपकी सरकार आई तो आपने कोरोना के लिए काम करने की जगह पे आइफा अबाउड का आया जैक्रिन फंडाडिस के संग डांस किया आपने तब आज जब गो माता की जै कर रहे हैं सौफ्ट इंडुत्वी की बात कर रहे हैं और जब गो अप्तिया निरोधक कानून के अंदर आपने चेंजिंग किये थे और उस समय में आपने ये कहा था कि यदि गो अप्तिया के कारण को इस्तिति विशम पैदा होती है तो कोई एजिटिशन करेगा अंदलम करेगा तो उसके ऊपर दंदा मिलोधक कारवाई की जाएगी तो इस प्रकार के हिंदु उरोभी चेहरे आपने अपनी सप्ता के ताइम पर लगाएं यह आपने बात सही कही कि आपने सुबह साथ बज़े कह दिया था कि अंदर करेंट है आपको यह बताना चाहिए था ना कि कॉंग्रिस के लिए 440 वोट का करेंट है प्रशांत लगातार मैं आऊंगा आऊंगा आपके पास भी आएंगे प्रशांत लगातार हमें साथ बने हुए प्रशांत ओवर टू यू जे बिलकुल बिलकुल चर्चा को आप आगे बढ़ा का आपके पक्ष में देख रहा है लेकिंगे दस मंतरी आपके हार गए आपके दो सांसद हार गए आपके बिलकुल सही बात है और जहां पर एनलिसिस करना होगा हम उससे भी चिंतन करेंगे कि क्या करण हुआ कि वहाँ जो परिणाम था वानुकुल नहीं आया लेकिन आप बड़े कैन्वस पर अगर देखेंगे तो एक महाविजय है और मैं तो यह कह रहा था कि गुजरात में जिस प्रकार के नतीजे आये पिछले कुछ महीने पहले वे साही मतिपर्देश में रिपीट होगा वह लगातार मुझे ट्रॉल किया जा रहा था और यहां तक कि डिबेट्स में मेरा विरोध यही कह रहा था कि आप तो रेटोरिक कर रहा हो लेकिन मुझे जो जमीन पर हत लगा रहा था तो गर्मी दिख रही थी और मुझे समझ में आ रहा था अंडर करेंट है और वह कि दो हजार चोविस का जो आम चुना हो गा न यह वेव सुनामी निकलेगी जे बुबेंजी यह अंडर करेंट आप महसूस नहीं कर पाए यह अंडर करेंट तो जो है वह भी महसूस नहीं कर पाए केलाइस विजेबर्गी जी वो कह रहे हैं कि लाडली बहनाओं के कारण जीत नहीं हुई है लेकिन पूरा मंद्यप्रदेश के जो भाजपा के नेता है और चैनल एक ही गीत बजा रहे हैं कि लाडली बेहनाओं के कारण जीत हुई है लेकिन कहला इस विजेवर्गी जी तो इस पर कंविन्स नहीं है वो तो कह रहे हैं कि जहां लाडली योजना नहीं थी वहां पर भी यो मोदी के माजपा को तेह करना है कि लाडली यो बेहना है कि लाडली बेहनाओं कि मोदी माजपा करना है नहीं सब्सक्राण कराने दीजिए वो तो इसी आपकी आप कराएंगे आपको चाहिए और आपकी अप्रचा से दिये केस स्टडी का दिशा है और मैं आप से किना चाहता हूं कि हमारी जो बोट है हमारी जो बोट है वो हमारी बोट इंटेक्ट है हमारे पिछले चुनाव में 40 प्रतिशत मत मिले थे अभी भी हमें उससे ज़्यादा मत मिले हैं कहीं से जो है अग्यात शुरोतों से आकास से हो सकता है कि यिश्वरी कोई चमतकार हुआ हो दस परसेंट बोट उचल के भाज़ापा के खाते में आये हैं उस पर निश्चित रूफ से केस स्टडी होनी चाहिए ये जो है मैनेजमेंट के प्रवंदन के गुरूओं के जो है शोद का विशा है इस पर आगे लोगों को शोद करना चाहिए अगर लोगतंतर के साथ निरंतर आगे बढ़ना है तो जे ठीक है सरमा जी तोनों तरफ की बातें भी आप सुन रहे थे थोड़ा सा ये जरूर समझाएगा कि तोनों तरफ से योजना है थी कॉंग्रेस ने भी बड़ी योजनाओं का दावा किया था वादा भी किया था क्या वो काम नहीं आए ओपियस काम नहीं आया आपका जात मान चुका था कि जनता की मजबूरी है भाजबाया कांग्रेस को बोट करना जरूरी है तो कांग्रेस को बोट नहीं किया उसने जनता ने जनता ना भाजबाया को बोट कर दिया आपके पास में जो सारी चीजें थी जो राजमेशू खड़े थे वो आपने मत्दा तक पहु जहां जिस जिले में था जिस बिदान सबाद चेतर में था वहां उसने ली है ऐसी एक नहीं एसी बहुत सारी कांग्रेस पार्टी की जो रननीतिक चूख हुई है देखिए आप एक महीने पहले इलेक्शन मैंने तर्टो रिलीज कर रहे हैं और मैंने बेस्टो आरूपत जारी करना है एक महीने पहले तो आपको बहुत रननीतिक की रूप में काम करना जी जो बीटिंग में डिसाइड किया गया उससे ग्राउंड पर नहीं पहुँचा पाई जनता के बीच में उस पर तो अब पार्टी मंधन करेगी सूर्या जी लेकिन मैं यहां पर प्रधान मंत्री मोदी ने जो अभी तक अभी संबोधन किया रहा कुछ दिर पहले उस पर आरा चाहूंगी उस पर उन्होंने एक बार फैसे जातिकत जंगर्णा को लेकर जो कॉंगर्स का स्टान रहा उस पर हमला बोल दिया कि मेरे लिए तो सिर्फ चार ही जातिया है मुझे आपके आवाज पूरी नहीं आ रही है सुरेज आप सुन पा रहे हैं मुझे आवाज कम आ रही है आपकी जी जी दरसल अभी प्रधान मंत्री का संबोधन हमने सुना उन्होंने जातिवात की व्यवस्था पर प्रहार भी किया और कहां मेरे लिए तो सिर्फ चार जा रहा है सब का साथ सबका विकास सबका विश्वास ऊथा प्रयास लेकिन वो कहते हैं ना कि कव्या चला हंसकी चाल और अपनी चाल भी भूल गया तो जो कॉंगरेस कभी जातिकत जन्गर्णा का विरोध करती थी आज वो इतनी ज्यादा निर्बल हो गाई कि वो जातिकत जन्गर्णा का भी काड़ खेलने पर उतारू हो गाई थी जीत के लिए लेकिन ये देश की जनता ने समझा मद्यप्रदेश की जनता ने समझा राजिस्थान की जनता न जैल रही थी कि यह जाती का वोत इतना है और ये और सब्सक्राइब तो पहले नहीं गयान पर यह प्रशांद सा तमां महमान पूरहा थे प्रशांद बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी सूरिया जी हला के हमारे साथ लगातार बने रहेंगे आप रशांत आपका और अभी उनसे पूछना भी है ना कि कौन किसकी चाल चला है पार्टी का नाम रखे भी तो बताएंगे तो यह एक छोड़ा से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं और यह चर्चा लगातार जारी रहेंग ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीच चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं यह एक बड़ा फैक्टर यह एक बड़ा फैक्टर च्छतीजगर की दुस्पात हैं सितापुर से मंत्रिया मजीद भगत आ रहे हैं कॉंडा गाउंसे मोहन मरकाम हाने देखे बड़ेस चेहरों ने इस रहां पर हार हासिल की है राजरंद गाउंसे लेकिन डॉक्टर अमान सेंग को मिली है जीच बिलहांसे धरम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीयम्ती सिंग्डेव पीछे चल रहे है बहुत बली कबर पाथन से सीयम भूपेश बगेर आगे हैं जीत के अओर है वो राम पूर से नंकी राम कबर पीछे चल रहे हैं दूर्ग से ग्रामीर से ताम्रतो साहू भी पीछे चल र ये दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चे में एक बार फिर लहरा है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनिट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगर कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमेट बिल्कुल लगता कवरे जारी है जब तक कि आकरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुज़ान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिज़र्ट दिखाया बुद्री से सीम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते जीते हैं अ रचना चितनिस ये मतगरना की बड़ी बाते होशंगाबाद से सीटा सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमल लाज जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक मोहन मरकाम हाने देखे बड़ेस चेहरों ने आपर हार हासिल की है राजनंद गाओ से लेकिन डॉक्टर रामान सेंग को मिली है जीत बिल्हासित राम लाल कौशिक आगे है बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम टीए सिंग देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ भगवा पर्चम और यह देखिए यहां पर आ गए है प्टारमंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स दरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लहरा आया है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनिट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीज़ा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीज़े तक ये मेगर कवरेड लगातार ज दिसकेशन हम लोग कर रहे हैं पैनल के साथ लेकिन बड़ी खबरों पर भी लगातार हमारी नजर बनी हुई है नब्बे सीटों का रिजल्ट अब अनाउंस हो चुका है तो चातीज़गर में सभी सीटों के नतीज़े घोशत हो गया है नब्बे सीटें सबसे आगे आपको न्यूज़ेटीन मध्यप्रदेश चातीज़गर ने रखा है आठ बचकर तीन मिनट पर हमने पहला रुज़ा सभी नब्बे सीटों के नतीज़े घोशत हो गए चतीज़गर में बीजेपी पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने जा रही है पैतीज़ पर कॉंग्रेस से मिट जई एक अन्य के खाते में गई है और तकरीबन नौ से दस मंत्री अपनी सीट नहीं बचा पाए डेपिटी सीम स समेत नौ मंत्री हार गए है अंबिकापर से टियस सिंग्देव हार गए है मुआम्मद अगबर पिछले बार रिकॉर्ड बनाया था जीत का वो हार गए है तामर्दा साहू ग्रे मंत्री हार गए है और गिनाईए रविंद्र चौबे इश्वर साहू से हार गए है कि ने वो पूछ लो और टीयस सिंग्देव जो कल तक एक कह रहे थे कि राजनीती में आया है तो मुख्य मंत्री बनने की हस्त तो थी ही वो खुद अपनी सीट नहीं बचा पाए और ये कहा जा रहा था कि सरगुजा में उनको सीम ना बनाने का खामियाजा पार्टी को भु कि नब्वे सीटों का परिणाम सामने आ चुका है और किस तरह से कौन-कौन हा रहा है किस ने आपको बताया आप और जिस तरीके से यह हार हुई है उसकी कलपना तो खुद किसी ने नहीं की थी त्यासत के पढ़नीतों नहीं की थी और इस जीत की कलपना तो बीजएपी के पड़े बड़े दिग्ज़ भी नहीं कर रहे होंगे। संसद में एक भी सांसद ना तो छतिस गड़ बेजने वाला है ना राजिस्तान ना मद्यप्रदेश जी और आप इस बात को आज लिख लीजिए कि छद्वारास पे भी कमल का फूल खिलेगा और नात जितने भी है ना यह सब साफ होने वाले हैं इस बार क्योंकि मद्यप्रद इसकी दंता ने भी बता दिया चाहे कमल ना जी जीत गए लेकिन कई बार वो पीछे भी हुए आप ने खुद अपने चनल बें बताया कि कमल ना जी पीछे चल रहे हैं तो यह असलियत है सुर्या साब एक दो सीट तो बराय वहरबानी ना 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 एक भी सीट नहीं और मैं आपको बताओ यह अतिशोक्ति नहीं होगी सनातन को गाली देना सनातन को खतम करने की मंचा रखने वालों के साथ खड़े होना सनातन को डेंगू, मलेरिया और HIV जैसी बीमारी से तुलना करना टोको अरम से तुलना करने वाले लोगों पर इस बार ऐसा देश की जनता प्रहार करेगी यह जो 40 सांसद है ना यह इनोवा सांसद बन जाएंगे एक इनोवा में जितने सांसद रहे है इनोवा का खर्चा आपकी तरफ चलिए मैं अब सीधे चर्चा को ट्रांसफर कर रहे है अभी शेख हमाई साथ लगातार बने ही हुए अभी शेख ओवर टू यू प्लीज शुक्रेलिट तो 36 गड़ में आज तै हो चुका है कि किसकी सरकार बन रही है जो कवायद चल रही थी लबे समय से वो कवायद यहाँ पर जाकर अब थम चुकी है एक कमेंट के लिए मैं आपको रोखना चाह रहा हूँ जी एक कमेंट के लिए मैं आपको रोखना चाह रहा हूँ चर्चा के दारान अपईना ने आपसे पूछा था कि स्थितिया क्या रहने वाली है आपने कहा था मंत्रियों की सीट तो फसी है अब मैं चाहता हूँ आप चर्चा ट्रांसफर करें प्लीज बिलकुल मंत्रियों की स्थिती फसी थी और ये जो फसी हुई नजर आ रहे थी क्यों नजर आ रहे थी कोई कुछ भोल नहीं पा रहा था ये संकेत लोग समझ नहीं पा रहे थे यहाँ पर कि मंत्रियों की अगर स्थिती खराब है जो सरकार के चेहरे होते हैं और वो मंतरियों के स्थिती अगर clear नहीं है दिगठ मंतरियों के स्थिती clear नहीं है तो मतलब साफ था कि सरकार जा रही है mandate उनके खिलाप याँ पर है हमारे साथ है हमारे साथ उमेश जी है भाजपा से बहुत स्वागत करता हूँ आपका अविरल जी हमारे साथ जोगी कॉंग्रेस से है, सुजीर जी हमारे साथ कॉंग्रेस से और हमारे साथ आपके भी सहयोगी है और उनसे भी हम चर्चा करेंगे कि आखिरकार किस तरीके से सरकार यहाँ पर बनती बिगरती दिखी सबसे पहले उनेश जी, 54 सीट वज़ा बताईए मैं पूर्ण विश्वास के साथ अस्वस करता हूँ कि आने वाले पांच वर्सों में 36 गड़ की जनता की हर एक अपेक्षा जिस उमीद के साथ उन्होंने हम को चुना है उन सारी अपेक्षाओं पर हम खरा उतरेंगे जिस परकार से परिनाम निकल करके आए हैं जनता ने दिखा दिया कि अहंकार नहीं तिकता है और जिस परकार के हालाद बने थे जिस परकार का अहंकार और घमन बीते पांच वर्सों में 36 गड़ की जनता ने देखा और महसूस किया जिस परकार के हालाद बने जिस परकार से अपराद का गराद बढ़ा माताओ बहनों की स्तिती बनी तमाम तरह के भरष्टा चार निकल करके आए कोईला से ले करके रेत माफिया से ले करके भू माफिया ये उन तमाम माफियाओं की हार है ये उस असत्य की हार है और जनता न इस चत्यज़गड की जनता हमको देगी बिल्कुल सुजेज जी ऐसी जीत तो भाशपा को 15 साल भी नहीं मिली थी जो इस 5 साल के आप लोगों की कारकाल के बाद मिल गई क्या ऐसा आप लोगों ने किया कि भाशपा 54 तक पहुँच गई देखिए सबसे पहले तो मैं भाशपा के सरकार बनने पर उनको बढ़ाई देता हूँ और जिस इस्थिती में अब प्रत्यासी तरुप से भारतियोंटा पार्टी की जीत हुई है शक्तिवगड में ये अनुमान से बाहर था सारे एगजित पोल फैल हो गए है और जनता ने जनदार दिया है और जनता के जो जनदेश है उसको हम स्विकार करते हैं और स्विकार के साथ आपको बढ़ाई देते हैं आपको सरकार चलाने के लिए पांच सल अउसर दिये जनता ने हमें पांच सल जनता ने अउसर दिये थे हमने बरसक प्रयास किया कि छत्तिवगड में जनता की हर एक मुद्दा और हर एक वर्ग को साथ कर उनको उनका विकास करें हमारी कहीं चूख हुई होगी जिसका तोर पे समझ में आ रही है देखिए जिस इस तर से हमने काम किये थे चाहे वो ग्रामिन एंचल हो चाहे वो साहरी एंचल हो उस इससाथ से हमें लगतार जीत भी मिली और हमने जनता के बीच में काम किये मानि मुख्यमंत्री भुपेद बजल जी के चेहरे पे हमने चुनावी लड़े और एक बड़ा जनाधार हमको मिल रहा था अचाना कैसा कुछ परिवर्तन हुआ किसी के समझ से परे हुआ और कहीं न कहीं हमारे कहीं चुक हुई होगी जीचीत तर पे परिवर्तन की वज़ा क्या थी हम बाकी साथियों से पूछते हैं आपको क्या लगता है ये फिगर जो आया है क्या वज़ा इसके पीछे अभिशेक जी इसमें पहले तो एक बहुत बड़ा यग्य था ये जो आज आहू थी हुआ है उसमें जो भी इस मंतर में जो भी निकल के आया है उससे परिनाम सुरूफ हम लोग सहर स्विकार करते हैं क्योंकि बहुत बहुत ज़रूरी है हम लोगों के लिए इस बात को समझना कि 5 साल किसी भी प्रकार की पक्षमे बैट विपक्षमे बैट जो हम लोग करते हैं उसी का एक निशकर से परिनाम हम लोग को आज देखने को मिला ह बहराल हमारी प्यक्षा बहुत इससे जो आज की हमारी वार्साहरत कालिफ थिती है उससे बहुत अलग थी बहराल इसका विस्ट्रेशन होगा और हमोग करेंगे बिल्कुल कि कहां क्या कमी रह गई की जो हमारे नेता अमिज्योगी ची को और हम लोगों को अपने अपने स्थर पर इसके साथ साथ एक बात और अईशिक जी हम लोगों को समझ में आती है यह पतन जिस्टे आप आफ फेसी हम लोग देखते हैं तो समझ में आती है वो यह है कि जैसा कि अजीत जोगी जी ने कहा था तकत आपका राजन दाउं से हम लोगों ने उस समय लास दो जाथा चुन में गोशित कर तबकालिक सरकार के विरोध में जो कि उस समय पे एक ब्रहस्टाचार और मठा दीचों के सरकार हो गई थी उसके विवक्ष में हम लोग खड़े हुग और वहां पर परिवर्तन लेके आये थी और काफी हमारा युगदान हम लोग को ऐसा लगता है कि हम लोग यह उसका एक अपना दुख है फटेसर जो ख्याला वाजी कार यह सूत्री चीड़ान रहा और पलीग में कहीं inic परिवर्तन की यह में लोग कर्पाये क्या एक सूत्री गायिक्टम मतलब जो उनके साथ है वो साथ यह उनके साथ नहीं और रही और कहींनेक बिखता है है ना ये एक सुत्री कालिक्तम जी है उनके साथ सुरज जी से भी एक कमेंट लेता हूँ सुरज जी आपकी क्या समिक्षा है यहां पर अगर ये फिगर बीजीपी को मिला है तो क्या वज़ा है इसके पीछे पिछली बार जब 2018 में कांग्रेस की सरकार आई तो उसकी दो वज़ा थी एक था सराब बंदी और दूसरा था किसान सराब बंदी पे भूपेज बगेल जी ने जिस तरीके से यूटन लिया तो इस प्रदेश की आदी आबादी के साथ उन्होंने छल किया यह बोलके कि हम समिती बनाए हैं वो अपनी रिपोर्ट प्रस्तित कर रही है तो ऐसा आप हर वादय के साथ करेंगे तो सराब बंदी की बात में या तो लिग देना था कि हम इस्पेक्टर की परिच्छा बरती पांस साल में पूर्ण नहीं रापाए तो दो जो सबसे बड़े आप ब्रस्ताचार को एक बड़ी वज़ा मान रहे हैं जो महिलाओं को लगता था कि उनके घर के जो सराब पिने आले लोगों सराब से दूर होंगे और मूल धारा में वापस आएंगे इन दो के साथ जो चलकी है और ये ऐसा वो बड़ी वज़ा जो बिल्कुल बता नहीं होता अभी आम आदली पाल्टी के जिम्मेदार प्रवक करेंगे आपको क्या समझ आ रहा है किस तरीके से 36 गण में ये परिवर्तन आया है परिवर्तन की वज़ा अगर में पूछो तो दो-तिर पॉइंट्स क्या आपकी समझ में आ रहा है दनेवाद देखिए सबसे पहला पॉइंट है माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंदर कि और मैं आपको बता दूं कि वह लगातार कैम्प कर रहे थे जो की आपका यह जो आदिवासी बैल्ट है चतीस गड़ की उसमें और उसका आप रिजल्ट देखिए जिस प्रकार से माननिय प्रधानमंत्री जी ने आदिवासी जंजातिय गौरव भगवान विसरा मुंडा जी के नाम पर उसको शुरू किया राष्टपती द्रौपत मुर्मु जी को राष्टपती बनाकर आदिवासियों को सम्मान दिलाया ये एक मैसिज पहुच गया आदिवासियों में कि भारती जिंता पार्टी के खिलाफ जो प्रोपोगेंड़ा के कानल हम पिछली बार फस इस बार हम बिल्कुल नहीं फसेंगे दूसरी भाजपा के प्रवक्ता ने बहुत सारी बाते गिनाई उसमें मैं कुछ चीज़ें और एड़ करना चाहता हूं जिस प्रकार से कॉंग्रेस के द्वारा एक प्रपंच रचा गया किसानों के बीच में कि धान का कटोरा हमने भारतेंता पार्टी की केंद्र सरकार इस बात का मैसेज जमीन तक देने के लिए बिलकुल सफल हुई कि भाईया जो दाल परोस रहे हैं भूपेश बगेल जी उसमें किवर तड़का वो लगा रहे हैं तीन अजार करोड का बाकि तीस अजार करोड रुपया केंद्री सरकार बेज रही है धान खरीदने के लिए और लगाता विश्टा चार्टी तो पराकास्टा आई है चालीस व्याग रुपय एक एक रगईया पर भार सरकार कहते भी रहे कि किसानों को लेकर बहुत काम यहां पर किया गया और खिसानों की सरकार थी फिर आप लोगों को यह वोट धान का कटोरात कहलाता रहा है और आगे भी कहलाता रहेगा और वो समझ गए कि इनकी कठनी और करनी में फर्क है और किस प्रकार से नए राइपूर के अंदर में किसान भाईयों के उपर लाठी चार्ज हुआ उनके साथ बेरहमी की गई किस प्रकार से उत्तर प्रदेश के किसान के लिए मुख्यमंत्री भुपेज वगेल और कॉंग्रेस का दिल पतीजा और 50 लागत पर सुनने का साहस रखिये और जनादेश स्विकारिये और आत्म चिंचन आत्म अधमत्र करते हैं कि क्यों 36 गड़ के किसानों ने आपको नकार दिया है और वो किसान ये भी याद रखेंगे कि कैसे उत्तर प्रदेश के किसान के लिए 50 लाग का मुआवजा निकलता है और 36 गड़ के किसान यहां प्रदेश करते हैं और आत्म हत्या करने वाले किसानों को मानसिक रोगी तक कहने से बाज नहीं आने वाली सरकार के उपर 36 गड़ के किसान कैसे भरोसा करेंगे ये 36 गड़ के किसानों ने मतदान में बता दिया है और आज जो परिनाम निकल करके आया है जो लगाता है जो ल लावा था कर्ज माफी भी गोश्न पत्र में था एक तरफा चला ये बात भी कहें गई फिर क्या बज़ा कि किसानों कहीं भरुसा नहीं मिल पाया अपना समर्थन दिया और उन्हें धन्यवा देता है अपकी चैनल से जिन्नों ने हमें समर्थन किये और हमने भरसक प्रियास किया कि किसानों को उनके हितका अधिकार उनके अधिकार हम दे सके कहीं हमारी चूख रही होगी जिसको अविस्सलेशन करेंगे कि भराष्टाचार लाइन ओडर नहीं जो मुद्धे इन पर वोटिंग होई है देखिए भारती जंदा पार्टी की जो सरकार है केंदर में और रातों सीटे आप लोगों ने गवा दिये निशी तौर्पे आरोप लगाना भारती जंदा पार्टी का अब तो रिजल्ट अब तो आप बता हुझ पुत्र का और के साण पूत्र को किसानों के डौने के सक अंब की कशान पूत्र ने अपना बर्शक प्यास करकी साद़ों को कर्जा मात कीलिए थ और शंदा guten पिर करजा लेने की नौबत आ गई सम्रिद कब बनाऊगे किसान को किसान को पता है सम्रिद हुए है और आप जिनों ने अधिया कि यह वाकई जो मुद्दे की बात आ रही है कि शहर की भी कई सारी सीटे जैसे रायपूर की हम बात करें सातों सीटे कॉंग्रिस ने गवा दी स समझ में आने वाली चीज़े नहीं है अंडर करण जैसी कुछ आपको लग रहे थी चीज़ अविशी जी परस्ट कारण है इसका प्रदेश का युवा नगन प्रशन करता है आप उनको पागल कहीं न कहीं अराजक कहकर संबोधित करते हैं प्रदेश का मुख्यमंत्री संब प्रदेश को देता है उस प्रक्रिया के जो भी प्रक्रिया जब चल रही होती है उसमें पूरा परिवार उसके पीछे खड़ा होता है वो जब इस तरीके का भष्टा चार आता तो पुरा परिवार कुंटित होता है पीड़ा में होता है रोता है बिलगता है और वो शेहरो पर चोटी चोटी बात है जोनकी गलतियां थी आपके साथ मांग होगी है ना एक मंच है इस मंच से मांगने का हम लोग का अधिकार है बाई जनता है और इस समय तो हम लोग तो विधान समावे भी नहीं रहेंगे कि क्या ये जो इन्रेगुलर कमचारी उनको भाज़पा कनफर्म करें कि बिल्कुल जो उनकी गलती थी जो भश्ताचारी परसानी थी क्या आप सुधा रहेंगे क्या किसान नों ने भरोसा नहीं दिया यह शहर के युवाओं ने महिलाओं ने पलट दिया सब कुछ देकि ये बहुत सारे कारण जैसे पहला कारण महिलाओं को अगिना आया दूसरा युवाओं को अगिना आया तीसरा इनके दिमाग में क्या था किसान हमको वोट दे देगा उससे हम जीच जाएंगे लेकिन इस प्लदेश के 23 साल के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि सासन के समस्त्री भाग एक साथ अंदोलन थे स्वास्ति भाग जैसे करमशारियों पर एसमा लगा के 45 करमशारियों को सेवा से मुक्त कर देते हैं तो एक-एक मुद्द्धे पे फेलनी हुए कांग्रेस हर एक मुद्दे पे फेल हुए और सिर्फ एहम में और अपने ताना साही रवाईय के कारण कि हम सिप किसान को साथ हैंगे, गाय गोबर करेंगे, गौठान करेंगे, उससे जीत जाएंगे, गौठान के नाम पर वर्मी कमपोस्ट, जिसमें अब्बे पर्शन के करता होता, वो दिये, तो बहुत सारे कारण रहे हैं, उमेज जी आपसे चाहूंगा, जैके दो सवाल निकल कर क्या है, जनता कॉंगरेस की तरफ से, एक जनता होने के नाते, एक पहला तो PSC का विशह है, इसी तोर पे PSC के विशह में जिस परकार के हालाँ 36 गड़ में बने, वो 36 गड़ के इतियास के लिए काले इतियास के तोर पर याद क किये जाएंगे, और मैं आपके इस चेनल के माध्यम से, चुकि हम सरकार में भी आ चुके हैं, हमने कमिटमेंट किया था, मैं युवाओं को विश्वास दिलाना चाहूंगा, कि जो हमने कहा था, कि हमारी सरकार बनते ही, इसमें आयोग बना करके, CM हाउस के माधदर्सन में जिसकी जाज करेंगे, और इस PSC के गड़बड घोटाले में जो लोग चलिए जो आप लोगों करेंगे, ये बहुत सारी शुबकामना है आप लोगों को, और इसमें बड़ी गंभीरता से भी काम करना हुए, क्योंकि जो कहा, वो किया, वो पिछली सरकार ने भी कहा था, औ और इस बार बहुत सारी उम्मीदों के साथ जनता ने ये मेंडेट आप लोगों को दिया है, मैं दिल्ली में सुरिया जी थे, उनको ये बहुत बहुत धन्यवाद करूँगा, आप सभी साथियों को ये बहुत बहुत धन्यवाद करूँगा, इस चर्चा में शामिल होने के अलाकि चर्चा और विशलेशर और मन्थन या पोस्ट मार्टम बड़ा लंबा चोड़ा भी होना है और कई दिन तक ये चीजे सामने आते रहेंगे हार का कारण क्या रहा 75 पार का नारा देते देते क्यों पैते इसमें कॉंग्रिस सिमट गई खास पेशकर में इतने नमस्कार प्रचेंड बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजे पी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चोहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की बुरानपुर से जीती है अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमल लाज जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक मोहन मरकाम हाने देखे बड़ेस चेहरों ने इस रहां पर हार हासिल की है राजरंद गाओं से लेकिन डॉक्टर रामान सेंग को मिली है जीत बिल्हासित राम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंभी का पूर से जिपटी सी एं टीए सिंग्डेव पीछे चल रहा है बहुत बड़ी कबर पातन से सी एम भूपेश बगेर आगे हैं जीत की ओर है वो रामपूर से नंकी राम कबर पीछे चल रहे हैं दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से पर्चे में एक बार फिर लहराया है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनिट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित बिलकुल लगाता कवरेट जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनिट पर हमने पहला रुजान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दखाया दस बड़ी बात हैं मद्द प्रदेश उमद गला की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्द प्रदेश में बीजेपी प्रचेंड बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंदर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुरानपुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगरना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीटा सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल PCC अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटो पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा फैक्टर 36 गर की दुस्ट बात है 36 गर में 54 सीटो पर बीजेपी की बलहत है प्लचंद बहुमत की ओ 36 गर में भी बीजेपी है बड़ा सीटापूर से मंत्रिया मचीद भगत आ रहे हैं कॉंडा गाउ से मोहन मरकाम हा रहे हैं बड़े इस चेहरों ने इस राम पर हार हासल की है राजरंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहां से धरम लाल कौशिक आ गे हैं बिल्कुल और अंभीकापूर से जिपटी सीए म्टीय सिंग्दे और पीछे चल रहे हैं भगवा पर्चम ये देखिये यहां पर आ गए हैं पढमान सी इमोधी हाथ सिलाते हुए ग्राफिक से जरिये ये दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लहराया है तो चुनाव मतलब News 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित बिलकुल लगाता कवरेट जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुजान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिज़र्ट दिखाया 10 बड़ी बात हैं मद्धपरदेश उमधगाना की 10 बड़ी बात हैं बुरी से सीएम शिवरास सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्धपरदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीप पर बीजेपी की बढ़त नज़र आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की बुरानपुर से जीती है अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वारा से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पीसी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का अबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं में कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर च्थिस गर की डस बात हैं 26 गर मैं 54 पर बीजेपी की बलात है प्रचंद बहुमत की ओच थीजेपी है पना सीतापूर से मंत्रिया मजीद भगत आ रहे हैं कॉंडा गाउं से मोहन मरकाम आ रहे हैं देखे बरेश चेहरों ने राम पर हार हासिल की है राजनन्द गाउं से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहास दरम लाल कौशिक आगे हैं और अम्भीका पूर से जिपटी सीम टीस सिंगदेश पीछे चल रहा है बहुत बली खबर पाटन से सीम भुपेष बगैर आ जीत के ओर है वो राम पूर से नंकिराम कवर पीछे चल रहे हैं दुर्ग से ग्रामीर दुर्ग ग्रामीर से तामर्दों साहू भी पीछे चल रहे हैं ये एक बड़े फैक्टर है जो आपके दिखा रहा है भगवा पर्चम और ये देखिए यहाँ पर आ गए है प्धारमंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक से जरीए ये दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लहरा है कि तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बचकर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखर आपको दिखाया और जारी रहेगी सुमित बिलकुल लगता कवरे जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बचकर तीन मिनट पर हमने पहला रुजान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिज़र्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्ध प्रदे प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चोहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुरानपुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का अबजा पन्ना से मंतरी ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बर काम हाने देखें बड़ेस चेहरों ने जहां पर हार हासिल की है राजनंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिल्हासर दरम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम्टी सिंग्देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ से फेक्टर है जो आहीं पी बेंट में एक बार फिर लह रहा है भगवा पर्चम और यह देखिए यहां पर आ गए हैं धार्मन सी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक से जरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह रहा है कि तो चुना बड़े बड़ेश अतीसगर राजस्तान में बीजेपी की शानदार जीत पर पिम मोदी ने दिया संदेश कार्यकरताओं को दी बधाई कहा जीत की हैट्रेक 24 की गारंटी है MP में बीजेपी की प्रचंड जीत 112 सीतों पर लहराया पर्चम, सियम शिवराज, नरेंडर सिंग तुमर, रामेश्वर, शर्मा और कृष्णा गौर की हुई जीत 37 गड़ में आगए सबी सीतों के नतीजे 54 सीतों पर बीजेपी की जीत 35 पर सिम्टी कॉंग्रेस, एक पर अन्य का कबजा MP में बीजेपी की प्रचंड जीत कई मंत्रियों की हार, हरदा से कमल पटेल समेट 6 ने गवाई सीट, ततिया से हारे नरोतम मिश्रा 36 गड़ में कई दिगजों की हार, डेपुटी सीम्टी एस सिंग देव समेट 9 मंत्री चुनावारे दीपक बैज, तामरधज, साहु ने भी गवाई सीट पीजेपी की तीन राजियों में बंपर बहुमत से सरकार बनने पर बोले केंद्रे वंत्रे अनुराग ठाकुर, पीएम मोदी की अगवाई ने प्रचंड जीत दिलाई, सब का साथ, सब का विकास पर जरता का विश्च्वास, तेलंगना में भी बढ़ा बीजेपी का वोट एमपी में कॉंग्रेस ने मानी अपनी हार PCC चीफ कमलनाथ का बयान कहा, मतदाताओं का हर फैसला है स्विकार, पीजेपी को भी दी बधाई न्यूज मतलाब न्यूज एटीन, मतगणवा के दिन जनता के साथ साथ दिगजों ने जताया न्यूज एटीन पर भरोसा, सिम शिवराज, सिंधिया, नरेंदर सिंग्तोमर साइथ, कई नेताओं ने देखा न्यूज एटीन नमस्कार, मैं हूँ आशीस त्रिपाजी आपके साथ, और ये है महा संग्राम 2023 का आखरी राउंड जो की अब हो चुका है पूरा जिसमें भारतिय जनता पार्टी ने आखरी राउंड में वो दाउं लगाया कि तीनों खाने चित हो गई कॉंग्रेस, अलाकि तेलंगाना में जीत हो गई तो इसलिए एक खाना कॉंग्रेस के पास चला गया है 2013 के बाद ये बीजेपी की सबसे बड़ी जीत में से एक है देश के दिल में प्रचंड जीत, फिर चला मोदी मैजिक, काम कर गई चानक की रणनीती, रंग लाई शिवराज की मेहनत ये जीत का जश्न है, ये ऐसी जीत है जो प्रचंड है मध्य प्रदेश में बीजेपी ने कमाल कर दिया है विधान सभाज चुनाव के नतीजों में बीजेपी की आंधी चली है आंधी भी ऐसी कि कॉंग्रेस चारों खाने चित हो गई है बीजेपी ने प्रदेश की सत्ता की चाबी पर दो बारा कबजा कर लिया है और ये जता दिया है कि प्रदेश की जनता को सबसे ज्यादार किसी पर भरोसा है तो वो बीजेपी है जीत को लेकर स्वीयम शिवराज सिंग चुहान ने प्रदेश की जनता का आभार जताया सभी वरिष्ट नेत्रत्व और कारी करता बहनों और भाईयों मैं आप सब के अनथक तरिस्रम को प्रणाम करता हूँ और प्रदान मंत्री स्रीमान नरंद्र मोदी जी देश की करोणों करोड जनता के हिरदय के हार है वोटों की गिंती के साथ ही बीज़िपी ने प्रदेश में बढ़त बनानी शुरू कर दी थी सियम शिवराज, जियोते राधित्य सिंधिया और नरेंद्र सिंग तोमर न्यूस 18 पर दिखाये जारहे नतीजों पर नजरेंग कड़ाये हुए थे दो पहर तक ये बढ़त रुज़ानों में इतनी ज्यादा बढ़ गई कि इससे तै हो गया कि प्रदेश में एक बार फिर से बीज़ेपी ही सरकार बनाईगी और इसके साथ ही पूरी पार्टी जश्न में ढूब गई चतिजी के नेत्रतव के प्रती जो जनजन का विश्वास है और जसaking से शिवराज जी की पर्फार्म एक काम हुआ है उसके आज परिणाम सबके सामने है संगठन ने जो काम कीया उसके परिणाम सबके सामने है बहुत अच्छी जीत है मद्री प्रदेश के जनता को एके सब को बढ़ाई MP में कुल मिलाकर एक बार फेड से डबल इंजन की सरकार बन चुकी है अगर शिवराज फेड से सीम बनते हैं तो ऐसा पांचवी बार होगा ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटी आज पूरे दिन आपने देखा रुज्ञानों को परिणामों में बदलते हुए लेकिन मैं आपको वो बता रहा हूँ कि ये रुज्ञान कैसे आए ये परिणाम में कैसे परिवर्तित हुए बीजेपी जो कि मध्य प्रदेश में पिछले तीन टेन्यूर से सरकार में आ रही थी 18 सालों का शासन शिवराज सिंग चोहान के नाम को ले करके कई बार चर्चा थी कि एंटी इंकमबेंसी शिवराज सिंग चोहान की सरकार को गिरा देगी सरकार हार जाएगी बीजेपी को बाहर जाना पड़ेगा फिर फिर चला मोधी मैजिक और मोधी मैजिक का कमाल देखिए कि सीटे बहुमत के आक्ड़े से बहुत आगे तक निकल गई दरसल जब प्रदान मंतुरी नरेंडर मूधी मद्यप्र देश में प्रचार करने के लिए आए तो MP के मन में मोधी मोदी के मन में MP नारे ने कमाल कर दिया और धराशाई हो गए एंटी इंकंबन्सी के फैक्टर्ज सभी मतलाताओं को आदर पुर्वक नमन करताओं मोदी मतलब जीत की गैरेंटी MP के मन में मोदी देश के दिल में मोदी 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 का जादू चला और मध्यप्रदेश की जनता ने फिर BJP पर भरोसा जताया PM मोदी पर भरोसा जताया BJP ने यहां PM मोदी के चहरे पर चुनाव लड़ा और जीत मिली है 2018 में BGP ने शिवराज के चहरे पर चुनाव लड़ा और हार गई इस बार BGP ने ऐसा नहीं किया और C.M. चहरा नहीं दिया PM मोदी की अगुवाई में चुनाव लड़ा है और जीत मिली C.M. शिवराज सिंग्चोहान ने कहा कि ये MP की मन में मोदी है और मोदी की मन में MP है उनकी प्रति असीम शद्धा और आगाद विश्वास है ये उसी का परणाम है ये MP के मन में भी है और वो देश के दिल में भी है उनके प्यार आसीरवात के कारण और उनके प्रति जनता का अगाद विश्वास और अडिक स्रिद्धा के कारण जो उन्होंने गारंटी दी जनता ने विश्वास किया मैं प्रधान मंत्री जी को प्रणाम करता हूँ मध्यप्रदेश की विधानसभा चुनाव में ब्राइंड मोधी चमका और जनता ने पीम की बातों और उनकी गैरेंटी पर भरोसा जताया पिम मोधी ने यहां 14 जन सभाय की प्रधान मंत्री मोधी के सामने सबसे बड़ी चुनावती उस सत्ता विरोधी लहर से निपटने की थी जिससे एक लंबे साशन की वज़े से शिवराज सिंग चोहान की सरकार जूच रही थी प्रधान मंत्री ने 230 सीटों वाले प्रदेश में रतलाम, सिवनी, खंडवा, सीधी, दामोह, गुना, मुरैना, सत्तना, छतरपूर, नीमच, बढ़वानी, बेतुल, सार्जापूर और जबुआ में सभाव को सम्भोधित किया इन दोर में बड़ा रोट्शो किया बीजेपी प्रदेश अध्यप्र, वीडी शर्मा ने कहा कि मध्यप्रदेश की मन में मोधी और मोधी की मन में मध्यप्रदेश इस अभियान को जनता ने अशिरवात दिया है देश के दिल में खिला कमर, लहराया लहराया, बीजेपी ने जीत का परचम जो इसके पीछे सबसे बड़ी वजय राजनीतिक विशलेशक मान रहे हैं, वो पीय मोदी का चहरा है, उनकी गैरंटी जो उन्होंने लगभग हर रैली में दोहराया, मोदी मतलब गैरंटी, उनकी वादो और उनकी दी गई गैरंटीों का असर हुआ, देश में दिल में, फिर कमल खिला, ब्यूर रपोर्ट, न्यूज 18, मत्यप्रदेश, चट्थीजगर, मोदी की विए गैरंटी है, और ऐसा नहीं है कि शिवराद सिंग चोहान के खिलाफ ही लहर चल रही थी, शिवराद सिंग चोहान के वाकपटुता, शिवराद सिंग चोहान के अगाध प्रेम, वो भी लाडली बहनों और बेटियों के प्रती, यहाँ पर एक बड़ा फैक्टर बना, अब उसके पीछे क्या कहानी है, वो आपको बताते हैं, दरसल शिवराद सिंग चोहान ने प्र लाडली बहना योजना काम कर गया और 150 से ज्यादा सभाएं उन्होंने लाडली बहनों के साथ की और लाडली बहनों ने हर कील काटे को निकाल कर दुरुस्त कर दी सत्ता शिवराद सिंग चोहान की लाडली बहना बनी गेम चेंजर चला 1250 रुपई वाला जादू ट्रम कार्ड बनी लाडली बहना बीजीपी की जीत में बड़ा योगदार बीजीपी की बड़ी जीत में लाडली बहनों का सियम शिवराज का साथ मिला और बीजीपी ने बड़ी जीत हासिल की लाडली बहना योजना ट्रम कार्ड साबित हुई इस योजना का सियम शिवराज ने चुनाओ से ठीक पहले एलान किया उन्होंने हर सभा, हर रैली, रोडशो और हर मंच पर इस योजना का जिक्र किया और फिर जब जीत के नतीजे आए तो लाडली बहना गेम चेंजर साबित हुई इस योजना की तहट महलाओं को शुरुवात में हर महीने एक हजार रुपई दिये जाने का एलान किया गया जिसे मुख्यमंत्री शिवराज ने छे महीने बाद ही बढ़ा कर बारा सो पचास रुपई प्रत महीने कर दिया था साथी सीम ने ये राशी आने वाले समय में तीन हजार रुपई तक ले जाने की बात कही सीम ने कहा कि हमारे जीत में लाडली बहना योजना का जबरदस योगदान रहा आजिरवाज दिया जो स्टे दिया उस आजिरवाज को मैं बार बार नकमस्तक होके प्रदान करता हूँ मैं कहता था जब हरती जनका पाइटी को अनुद जीत हासिल होगी लोग कहते हैं क्यों मैं इंका मेरी जानी पहना ये साथ है स्रियम शिवराज के साथ ही जोतिरादित सिंध्या ने लाडली बहना योजना को गेम चेंजर बताते हुए कहा कि इसका श्रिय शिवराज सिंग चौहान को जाता है हम से जो कहा गया करने के लिए उसी का फलस्वरूप आज ये नतीजा आपाया है स्तान्य स्तर पर हमारे बीजेपी का एक एक कारेकरता जिसने अथक प्रयास किया है हमारे बीजेपी पार्टी के हमारे अध्यक्ष बीडी शर्मा जी और सबसे महत्पून हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान जी जिनकी जन कल्यानकारी योजनाओं ने ये नतीजा भारत्य परजनता पार्टी के लिए भी लाने में एक बहुत महत्पून योगदान दी एमपी में केंद्र की योजनाओं का भी खासा प्रभाव रहा ऐसे लोगों की बड़ी संख्या है जो प्रधान मंत्री उजला योजना प्रधान मंत्री आवास योजना प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी का लाब ले रहे इतना ही नहीं बलकि मुफ्त राशन योजना के करोड़ों लाभारती मध्य प्रदेश में मौझूद है आधी आबादी का साथ मोधी सरकार की योजिनाओ का भी मध्यप्रदेश में बीजेपी की जीत के बड़े फैक्टर्स रहे बीरो रिपोर्ट न्यूज एटीन मध्यप्रदेश चातीस गड़ तो ये वो फैक्टर था जिससे शिवराज सिंग चौहान चा गए और एक बार फिर सत्ता में आ गए दरसल कुछ और फैक्टर्स की हम बात करेंगे आज के इस रिजल्ट को समझने के लिए मध्यप्रदेश जो कि भारतिय जनता पार्टी के लिए एक दूर की कोड़ी सावित हो रहा था लेकिन अच्छानक ऐसा आखरी मुमेंट पर क्या हुआ कि भारतिय जनता पार्टी ने प्रचंड महुमत हासिल किया और ये कॉंग्रेस पार्टी के लिए दूर की कौड़ी बन गया बीजेपी की प्रचंड जीत देश के दिल में लहराया भगवा कॉंग्रेस का एंपी में टूटा सपना ये जीत खास है ये जीत बड़ी है तब जब कि कुछ महिने पहले ये कहा जा रहा था कि इस बार बीजेपी के लिए चुनावी रण में जीत का सहरा बांध बाना काफी मुश्किल होगा एंटी इंकमबैंसी के साथ ही कई फैक्टर्स इसके साथ जोले जा रहे थे लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ जिसने रातो रात बीजेपी को ना सिर्फ चुनावी दौर में वापस ला दिया बलकि विधान सभा चुनाव में प्रचंड बहुमत से जीत भी दिला दी जानते हैं बीजेपी की जीत के फैक्टर सबसे पहले प्रत्याशियों का एलान भूपेंदर यादाओ को चुनाव प्रिवंधन की जिम्मदारी अमध शान ररनीती की जिम्मदारी अपने हाथों में रखी बागियों को मनाने में शाहने बड़ी भूमी के निभाई सांसुनाव और केंदरी मंत्रियों को मैदान में उतारा चुनाव इस वज़े से दिल्चस्प बन गया लाडली बहना यूजना से आधी आबादी को साधा संविदा कर्मचारियों की नाराजगी को दूर किया अलग-अलग वर्ग के लिए ऐलान किये गए हिंदुत के अजेंडे को बीजेपी ने जोर शोर से रखा आयोध्धा के राम मंदर का निर्मार का वादा भी किया ये कुछ ऐसी बात है थी जो प्रदेश में कमल को खिलाने में फिर से काम्याब रही इसके साथ कही ना कही एक बड़ा बोटर बर्ग जो है उसका एक भरोसा है और जब मूदी जी कुछ कहते हैं तो उसकी अपीर काम करती है और ये जो चुनाओ है मूदी जी के साथ साथ सिवरा सिंग चोहान को लेकर जो महिला बोटर का भरोसा है वो भी उसमें बहुत महात्पूर है और पार्टी ने जिस तरह से एक ग्रहनीटी बनाई अपने अलग अलग छेत्रों में अद्दावर नेताओं पूरता नेकि वो भी काफी कारगर से गुई वहीं बात करें कॉंग्रेस की तो कॉंग्रेस ने चुनाओं से पहले जीत के तो खूब दावे किये थे लेकिन जो नतीजे आए वो ना किवल निराश करने वाले थे बल्कि वो कई सवाल भी ख़ले कर रहे हैं कॉंग्रेस की हार के फेक्टर जान लेते हैं प्रत्याशियों के नाम के अलान में देरी इस्थानी इस्थाणी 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 इ महिला, किसान, महगाई जैसे मुद्दे को कॉंग्रेस चुनाओं में जरूर उचालती रही कई वादे भी किये लेकिन कॉंग्रेस अपने बादों को जनता को समझा पाने में काम्याब नहीं रही इसके उलट बीजेपी ने जिस तरह से चुनाओं डला और जीत भी हासिल की वो इस बात को दर्शाता है कि संगठन और चुनाओ प्रवंधन के मामदे में बीजेपी का कोई जोड नहीं है ना कोई तोड है कम से कम MP को लेकर ये बात कह ही सकते हैं बियो रिपोर्ट यूजेठी और अब बाद 36 गड़ की 36 गड़ में बहुत बड़ा उलट फेर हुआ जहां ये दावा किया जा रहा था और राजनितिक जानकार पॉलिटिकल पार्टीज के लोग भी कही न कहीं विश्वास मान कर चल रहे थे कि भुपेश बगिल फिर आएंगे कॉंग्रेस पार्टी फिर जितेगी लेकिन यहां ये क्या हुआ इस रिपोर्ट में देखिए बी जेपी की बड़ी जीत कॉंग्रेस का निकला दम 36 गड़ में खिला कमल 2018 में मिली हार का बतला बी जेपी ने पांच सालों के बाद 2023 में ले लिया जश्न मनाते कारे करताओं का जोश हाई है और हो भी क्यों ना बी जेपी ने पूरे स्वैक के साथ 36 गड़ में सत्ता की चाबी हासल की है राजनीती के ज्यादत और पंडितों ने इसे लेकर भले अनुमान नहीं लगाया था लेकिन बी जेपी के आला नेताओं को भरूसा था भरूसा नकेबल जीत का बलकि बड़ी जीत का जो मिली भी लगातार रोज आपसकुर्ट अपनी बात कह रहा था पिछले तीन चार दिनों से कि भारती जन्दापार्टी की इस पस्त बढ़त एकजिट पूल के रुजान में ही चिपा हुआ है और वो आज सत्य साबित हुआ और मैं कहता भी था कि अंधेरा छटेगा सूरज निकलेगा और कमल खिलेगा तो कमल खिल चुका है चत्तिरगड में और मत्य पदेश में और आजिस्थान में बीज़पी के आला नेता भी जीत का जश्न मनाते नजर आए और जीत के लिए जनता का धन्यवाद किया साथ ही कहा कि कौंगरेश के कुशासन से जनता को मुक्ति मिलिग जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए भारती जनता पार्टी को जिताने के लिए आम जनता को कारिकर्ताओं को मैं देश के प्रधानमंती नरेंज मोदी जी को अमिस साहा जी को और जगरप्रकास नडदा जी को ओम प्रकास माथूर जी को मनसुप मंडाविया जी को नितिन मुक्ति जिस प्रकार से राइपूर्ट सहर की जनता ने भागते इंता पाइड़ी के प्रतिव इस्वास व्यक्तिक किया पांस साल राइपूर्ट सहर विकास के नाम पर तरस्ता रहा नाम जरूर विकास था लेकिन काम नहीं कर पा है मुख्यमंत्र जी भी होने के बाद में भ कोई भी डेवलोप्मेंट का काम नहीं कर पा, सिर्फ भिष्टाचार के नए नए आयाम कैसे हो, उसमें पुरी कांग्रेस पारिटी लगी रही। लेकिन कुछ ऐसा ही करिश्मा इस बार बीजेपी के लिए जनता ने कर दिया, बीजेपी खेमे में जहां प्रचंट जीत को लेकर उत्सह है, तो वहीं कॉंग्रेस खेमे में मायूसी चाई है। तो ये था आज का निचोड मध्यप्रदेश और 36 गड़ में जो हुआ बड़ा उलट फिर उसके पीछे की कहानी हम आपको बता रहे थे। लेकिन अभी कुछ दल्टस्प आंकड़े, कुछ और खबरें, कुछ और अपडेट्स आना बाकी है, तो बने रहे हैं हमारे साथ। नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित। बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चोहान जीते, दिमनी से नरेंडर सिंग तोमर ने जीत हासिल की, बुरानपुर से जीती हैं अर्चना चितनिस, ये मतगरना की बड़ी बाते, होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है। चिंद्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल, PCC अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर BJP का कबजा, पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं, कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं, ये एक बड़ा फैक्टर, ये एक बड़ा फै पर हार हासिल की है, राजरंद गाओं से लेकिन डॉक्टर रामान सेंग को मिली है, जीत बिल्हासित राम लाल कौशिक आगे हैं, बिल्कुल, और अंबिकापुर से जिप्टी, CMT, सिंग्देव पीछे चल रहा है, बहुत बड़ी कबर, पातन से CM भुपेश बगेर आगे ह है, भगवा पर्चम, और ये देखिए, यहाँ बर आ गए है, प्धार मंसी मोदी हाथ लाते हुए, ग्राफिक्स के जरीए, ये दिखा रहा है, किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लहरा है, तो चुनाव मतलब News 18, और इसलिए हम आपको कह रहे हैं, आट बचकर 3 मिन है, जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता, सबसे पहले, आठ बचकर 3 मिनिट पर हमने पहला रुजहान दिखाया, और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया, दस बड़ी बात हैं, मद्ध प्रदेश उमद गला की दस बड़ी बात हैं, बुदरी से सीम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंदर सिंग तोमर ने जीत हासिल की, बुदरानपुर से जीती हैं, अर्चना चितनिस, ये मतगरना की बड़ी बाते, होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है, चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं, बिलकुल, PCC अध्रक्ष बैतू जीत चुके हैं, कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं, ये एक बड़ा फैक्टर, ये एक बड़ा फैक्टर, 36 गर की दुस्त बात हैं, 36 गर में 54 सीतों पर बीजेपी की बढ़त है, प्लचन्द बहुमत की ओ, 36 गर में भी बीजेपी हैं, बड़ा, सीतापूर से मंत जीत, बिलहां से धरम लाल कौशिक आगे हैं, बिल्कुल, और अंबीकापूर से जिप्टी, सीम, टीए, सिंग्देव, पीछे चल रहा हैं, बहुत बड़ी कबर, पातन से सीम, भुपेश बगेर आगे हैं, जीत की ओर है वो, रामपूर से नंकी राम कबर, पीछे चल रहे हैं, दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से तामर्दो साहू भी पीछे चल रहे हैं, ये एक बड़े फैक्टर हैं, जो आपको देखा रहा हैं, भगवा पर्चम और ये देखिए, यहाँ बड़ा आ गए हैं, प्धारमन से इमोधी हाथ लाते हुए, ग्राफिक से ज हमने आया, वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया, और आखरी नतीजे तक ये मेगा कबरेट लगातार जारी रहेगी सुमित। बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है। बीजेपी की बढ़त है। बीजेपी की बढ़त है। बीजेपी की बढ़त है। बीजेपी की बढ़त है। बीजेपी की प्रचन्द जीट 162 सीटों पर लहराया पर्चम, सियम शिवराज, नरेंद्र सिंग्तोमर, रमिश्वर, शर्मा और कृष्णा गौर की हुई जीत। 36 गड़ में आ गए सभी सीटों के नतीजे 24 सीटों पर 54 सीटों पर जीती बीजेपी, 35 पर सिम्टी कॉंग्रेस, एक पर अन्य का कब्जा। MP में बीजेपी को प्रशंड जीत कई मंत्रियों की हार, हर्दा सिक कमल पठील समेट 6 गवाई सीट, तत्या सिहारी नरुत्तमिशा। 36 गड़ में कई दिगजों की हार, डेपुटी सिम्टी सिंग दिव समेट 9 मंत्री चुनाव हारे, दिपक बैज और तांगर धज साहू ने भी गवाई सीट। मत्दाताओं को हार का फैसला, मत्दाताओं का स्विकार बीजेपी को दिवधाई। न्यूज मतलाब न्यूज एठीन, मत्गढ़ना के दिन जनता के साथ साथ दिगजों ने भी जताया न्यूज एठीन पर भरोसा सियम शिवराज, योतिरा दित्ति सिंध्या, नरेंदर सिंग्तों मर सहिद, कई नेताओं ने दिखा चैनल वादी जी का चैस्री ना थोड़ी सी धूल मेरी, भर्ती की मेरे वतन की, थोड़ी सी धूल मेवाली, दग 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 सासर, चैन में हो जूलू जूलू वो तूंती है इस बार तीन दिपावली मनानी है, तीन अब जालोर वालो आप ताली तो बजा दिये मुझे पूछा नहीं, कि कैसे तीन दिपावली अमिद भाई बताओ, मैं बता दू देखो एक दिपावली अब मना चुके, बरोबर है, मना चुके ना, दूसरी दिपावली तीन डिसेंबर को भाजपा सरकार बना कर मनानी है मनाओगे ना, और तीसरी दिपावली 22 जन्वरी को भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्टा कर कर मनानी है जहां कोंगरे से वहां लूट है, जहां कोंगरे से वहां खपला है, जहां कोंगरे से वहां घोटाला है, यह याद रखना है और जहां भार्थी अजन्ता पार्टी है जहां कमल है जहां मोदी जी है वहां विकास है वहां तेज गसी से आगे चलने का के साथ तीन राज्यों में कमाल ये है चालक के नीती की चाल चार राज्यों के नतीजों से ये साफ हो गया कि दोजार चौबीस के लिकमिस टेस्ट में भार्थी जन्ता पार्टी ने सिर्फ पूरी तरह से सफल रही बलकि बंपर जीत के साथ अगले लोक सबाचुनाव की तस्वीर भी यहां कुछ कुछ साफ होने लगी है मुदी सरकार की नीतियों प्रधान मंतरी नरेंदर मुदी की लोक प्रियता अमिट शाह के कुशल प्रबंधन के साथ साथ ग्राउन वर्क ने बीजे पी को ये बंपर जीत दिलाई है और खास तोर पर अमिट शाह ने हर चुनावी राज्य में धरातल पर फोकस किया हर मुद्ध हर समस्या को लेकर क्शित्र के प्रभारियों उनके नेताओं के साथ साथ सीधा संबाद कायम किया विपक्ष को मुद्धों पर घेरा और किसी ने खूब कहा है कि अगर चानक की की बुद्धी का इस्तेमाल करो तो किसी भी युद्ध में आप जीत जाओगे और इसी मदोलत ना सिर्फ मध्य प्रदेश में बीजेपी ने अपना गढ़ बचाया बलकि कॉंग्रेस से रजिस्थान और 36 गढ़ की दोनों ही सत्ता की कुरसी को च्छीन लिया और ये जीत प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी पर जनता के विश्वास को दिखाती है और ये जीत अमिट शाह के कुशल प्रबंधन की ताकीद है जान राज्यों की चुनावी नतीजों ने साथ कर दिया है कि जनता को कमल का खिलता फूल ही पसंद है दोहजार चुबीस के चुनावी महासंगराम से पहले इस चुनावी रण को जीतने में भारतिय जनता पार्टी के दो दिगच नेताओं ने ना सिर्फ एहम योगदान दिया बलकि दिन रात एक करके पार्टी को एक सूत्र में फिरोया और छेतने नेताओं को इस तरह से ग्राउंड ड्यूटी सौपी की विपक्ष को कोई मौका तक नहीं मिल सका केंद्य ग्रह मंत्री अमिच्षा ने पांच राज्जियों के उस चुनावी रण में ना सिर्फ हर राजी के छेते नेताओं से सीधी ट्यूनिंग रखी बलकि हर मुद्दे को लेकर बारीकी से विश्रेशण और पार्टी की नीती को साफ साफ चुनावी फाइट में लागू करने का काम किया शायद इसी का नतीजा है कि नतीजों में हर तरफ कमल खिलता दिख रहा है अपने चुनावी कैंपेंग की शुरुआत से ही अमिच्षा ने डिफेंसिब पॉलिटेक्स को दरकनार कर दिया था मध्यप्रदेश में पार्टी की सरकार थी तो इस गड़ को बचाना एक एहम लच्छ था ऐसे में अमिच्षा ने ना सिर्फ तमाम दिगजों को पार्टी लाइन के मताबिक विपक्ष पर तीखे वार करने की नीती पर काम करने को कहा बलकि खुद ग्राउंड जीरो पर उतर कर एक एक शेद्र, एक एक संभाग और एक एक मुद्दिक वो प्राथ मिक्ता दी और नतीजा सब के सामने है बीजेपी की आधी में कॉंग्रेस की जीत वाले दावे दूर दूर तक नहीं दिख रहे जनता का आशिरवाद भारतिय जनता पाटी के साथ है यह सपाश्ट हो गया है और भारतिय राजनिती में हिमाले की चोटी अगर कोई है तो वो श्री नरेंद्र मोदी जी है और यह कहना गलत नहीं होगा एक तरफ हिमाले की चोटी और दूसरी तरफ कॉंग्रेस की नियत है खोटी इसलिए उन्हें नकारा जा रहा है नरेंद्र मोदी जी ने इन दस सालों में जो परिकर्मा की पॉलिटिक्स को उसको पचाल करके परिश्रम को परड़ाम में परवर्टित करने वाले माहुल को खड़ा किया है और इसमें जनता उन्हीं के साथ है जिरो की परिकर्मा की पॉलिटिक्स से दूर परिश्रम और परड़ाम को प्राथमिक्ता देते रहे। अमिच शाह ने ना सिर्फ मध्यप्रदेश में बलकी राजस्थान और चतीस गड़ में पार्टी को जीत दिलाने की खातिर दिन रात एक एक शेतर का विशलेशड कर ग्राउंड जीरो परिस्थिती की सच्चाई को प्राथमिक्ता देते जहां कमजोरे दिखी वहां करेक्शन किये बूथ जीतों सीट जीतों के सूत्र के साथ एक एक कारकरता को आखरी वोटर तक पहुशने का लक्ष दिया और हर मुद्दे पर अमिच शाह ने मोखर होकर विरोग्यों पर तीखे वार किये भार किये जन्ता पाची की सरकार जिसमें अठारा साल में किसान दमी पिछणा अधी वाक्षी महिला हुआ हरेक के कल्यार से लिए काम किया है मुझे बताओ माताओ भाईयो बैनो अठारा साल हो गए सब को याद नहीं होगा अठारा साल पर में मंता धार की सरकार थी तब हर गाउं में बिजनी आती थी क्या रोवे के पिटी अधी थी का सीचाई की विवक्ता हुई थी क्या एक कांग्रेश पाटी ने जब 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 आचन मिलो अपने घर बरने का काम किया और भारती अजन्ता पाटी ने विकार बरने का काम इस सब के भीट जो सबसे एहम फैक्टर रहा वो था राजनीते के चाड़क के मानेजाने वाले आमिच शाह का पॉलिटिकल मानेजमेंट उमीदवारों से लेकर मुद्दों तक स्थानी समीकरण से लेकर कमजोर कड़ियों तक एक एक पहलो को वक्त रहते ना सिर्फ पहचाना गया बलकि बूस्टर डोस देने में भी देद नहीं की गई अमिच शाह ने हर एहन सीद पर खुद मोचा सभाला भले ही मध्यप्रदेश की चुनावी चुनोती हो या फिर राजस्थान करण या 36 गड़ की चुनावी लडाई अमिच शाह ने अपने प्रबंधन के जरिये सब कुछ साधा और आखिरकार जीत की दहलीज पर कमल की दस्तक हुई पर एफुपेश बगेल सरकार ना उनको अधिवासियों के कल्यान की पड़ी है ना पिछड़ा वर्क के कल्यान की पड़ी है ना गरीब के कल्यान की पड़ी है इन्होंने हजारों करोड के घोटा ले करने का कम एफुपेश बगेल सरकार ने करने का कम एफुपेश बगेल स एक-एक बूत का विशलेशन, स्थानिय मुद्दो पर फोकस, कारकरताओं तक सीधी पहुँच, आखरी बूत तक मजबूती दी अथाच परिस्णम किया, मैं मेहनत किया, मैं सभी राज्यों में जहां पर भारती जन्ता पार्टी की सरकार बन वही है, उन सब को मैं बधाई देता हूं सामान में विजए मही है, मद्यपदेश में एतिहासिक बड़त हुई है भाजपा की, राजस्तान में अनुमानित जो था लोगों को लगने लग गया था, आपके पतकार बंदू जिस पकार से बात कर रहे थे, वो सब ट्रेंट्स को पीछे छोड़ दिया और एपसुलूट जिस पकार की शामनार विजए भाजपा की हुई है और जो पदान मंती नरेंद्र मोधी जी के अलग-अलग सभाव में सपष्ट देखने को मिलता था, तेलंगाना में भी आप देखिए जिस पकार से बढ़त भाजपा की हुई है पिछी बारतों में एक सीट पे थे नरेंद्र मोधी की गयारेंटी है विकास की, मोधी की गयारेंटी पर जनता ने जो भरोसा दिखाया है भारतिय जनता पार्टी के कारिकरता होने के नाते हम जनता के प्रतीक रितगिता का भाव रखते हैं, बार बार भार भारतिय जनता पार्टी के कारिकरताओं ने डंके क की चोट पर कहा कि मोदी मैजिक रंग लाएगा आज के परिणाम उसी का प्रतीक है। की महादेव आपके बाद तो और चिपका है। साफ है कि ये जीत ना सिर्फ 2024 के चुनाओ में भारतिय जनता पार्टी को फाइदा पहुचाएगी बलकि कॉंग्रस के खिसकते जनाधार पर और जादा मुश्किले बढ़ाईगी। अमच्याने ना सिर्फ इन चुनाओ में एक मजे हुए राजनेता, एक कुशल प्रबंधक और शांदार रणनीती कार होने का सबूत दिया बलकि साफ कर दिया कि आखरी बूत तक फोकस रखने की उनकी रणनीती एक बार फिर कारगर साबित हुई है। दोहजार चौबीस में होने वाले लोग सभाचुनाव से पहले दोहजार तेईस के ये नतीजे बहुत कुछ कह रहे हैं। तीन हिंदी बेल्ट वाले राज्यों में भगवा लहर रहा है और मूदी की गैरंटी पार एक बार फिर मोहर लग ही गई समझो। चौनावी नतीजों पर मैनेजिंग एडिटर म्यूजेटीन अमीश देवगान ने केंद्रे मंत्री अरुराग ठाकुर से खास बार्शित की। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहता हूँ आपसे की ये जीत का सेहरा, ये जीत का टीका किसको। ये जीत खास है, जनता को मोदी जी पर विश्वास है, मोदी मैजिक चला है, देश में एक ही गरंटी, मोदी जी की गरंटी चल रही है। और जैसे पूरी दुनिया को भारत और भारत के नितरता पर विकास है, वैसे तीनों राजियों की जनता ने अपना विश्वास व्यक्त करके बताया है, डबल इंजन की सरकार ही चाहिए, क्योंकि लास्ट माइल डिलिवरी, जन जन के कल्यान के लिए गरीब कल्यान के लिए यही काम करते हैं, और मैं एक बात यहां पर और कहूंगा, जीत का सहरा मोदी जी के सिर जाता है, क्योंकि मोदी जी का ही चहरा था, मोदी जी पर ही जनता ने विश्वास व्यक्त किया है, मोदी जी ने ही संकर्प लिया था कि इन राजियों का कल्यान करेंगे, और गरीब कल जयानकारी योजनाओं का एक बहुत बड़ा लाब और मोदी जी का इमानदार चेहरा का बहुत बड़ा भरत्पा को मिला है। गमंडिया गटबंदन का गमंड और अहंकार चूर चूर हुआ है। गंगा जल की जूटी सौगंद खाकर का था शराब मुक्त शतिसगर करेंगे। और पूरे चुनाब में आपने देखाऊगा मेशी ना सुर था ना ताल था अपनी डफली अपना राग था और इनका कहीं ताल मिल नहीं था। आज दरकिनार करके बैटे हैं जनतनन को नकार दिया है। लेकिन हमने पहले सनातन का विरोध देखा, अब हम देख रहे हैं परवीन चकरवरती हैं, कॉंग्रेस के स्टाटिजिस्ट हैं, वो उन्होंने ट्वीट करा हैं नौर्स वर्सिस साउथ की बात लाइन ले रहे हैं। क्या आपको लगता है साउथ में तिलंगारा में कॉंग्रेस की अच्छी जीत हो रही है, सप्तर सीटो वाली जीत हो रही है, बड़ी जीत हो रही है, लेकिन नौर्स वर्सिस साउथ का डिवाइड लेके आना, क्या आपको लगता है वाजब है अनौर्ण? अमिश्य इसमें नया क्या है कॉंग्रेस की शुरू से राजनीती वही रही जो अंग्रेज करके गए बाटो और राज करो ये जाती धरम संपरदाय के नाम पर बाटते रहे खेतर के नाम पर बाटते रहे अब उत्तर और दक्षन के नाम पर बाटेंगे इनका काम ही बांटने का है. और हम सबका काम है, भारती अन्ता पार्टी का, NDA का, कि सबको जोड के चलना है. हम सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं. और ये लोग, ये जाती को लेकर आते हैं, अपने घोशना पत्र में. लेकिन जन्ता ने इनको करारा जवाब दिया है, जन्ता विकास चाहती है सूफ आशन चाहती है और अर्जियंदर मोधिजी ने ठीक कहा कि उनके लिए युवा, किसान, महिला और गरीब यही जातिया है और उनके कल्यान के लिए मोधिजी ने लगातार काम किया है जी लेकिन क्या आपको लगता है कि जो नौर्थ वर्सिस साउथ की बात करने का प्रयास हुआ है ये हानिकारक है देश के लिए क्योंकि साउथ हो नौर्थ हो मद्धे भारत हो इस्टन भारत हो है तो पूरा देशी देखिए ये जितना मर्जी प्रयास कर ले जाती धरम संपरदाय क्षेतर के नापर देश को बाटने का प्रयास करें ये कॉंग्रेस करेगी बार बार कुछ प्राप्त नहीं हो देश की जंता बहुत समझदार है बहुत भली बांती जानती है कि क्या करना है जीत तो आप लोगों की आसान होगे लेकिन मुख्य मंत्री को चुनना थोड़ा मुश्किल होगा तीनों राज्यों के अंदर मद्य प्रदेश में तो क्या शिवराज जी आएंगे राजस्तान में कौन ले किसको लाएंगे 36 गण को लेकर तो अभी काफी सारी अट के लिए लगाई जा रही है इस पर आप कुछ कहना चाहते है आप बिल्कुल चिंता ना करें मीशी जी जिम्मेदारी हम पर छोड़ दी थी हमारे विधायकों पर पार्टी के नेता पर छोड़ दी थी जनता की अपेक्षा के उनसार ही हम लोग ऐसे मुखे मंतरी बनाएंगे जो संकल्प जो लिया उसको पूरा कर सके एक सवाल राहूल गांदी का मैजिक क्या आपको लगता है तिलंगाना में चल गया है और भारत कॉंग्रेस कह रही है कि भारत जोरो यात्रा का ये जादू था जो कॉंग्रेस को 70 सीटे ब भी देखेंगे भारती अंता पार्टी का वोट शिर्ट साथ से बढ़के सीधा 15% पर जी वाता वरन तिलंगाना में भारती अंता पार्टी नहीं बी आरेस के ख़ड़ा किया उनके भ्रष्टाजार परिवारवाद को उजागर किया बेनकाब किया ये सचाई है कि हमारा वो क्यूम था उसका लाब कॉंग्रेस को मिला है लेकिन मैं इतना ही कहूंगा अगर एक जीत वो देश को बांटने का रास्ता दिखा रही है तो इससे बड़ा दुर्भाग्या क्या होगा ये जीत इसलिए नहीं कि आप देश को बांटने पे चल पड़ो जी वर्ट कप हुआ था हाली में आपको याद होगा मिशी अगर आपको याद होगा राहुर गांदी जी ने जब केरल से चुनाव जीता था तो उसके बाद उन्हें कहा था कि उत्तर के लोगों को कुछ समझ में नहीं आता है उनकी सोच सताई है इनने उस समय भी की थी जि इस अमेठी से कई वर्षों तक जीत कराते रहे उन्हीं को नीचा दिखाने का अर संबब प्रयास किया और कितना नीचा दिखाओगे उत्तर को और कितना नीचे दिखाओगे हिंदी भाशी लोगों को और कितना नीचा दिखाओगे और देश को बांटने का प्रयास करोगे ये बांटो और राजकरों की राजनीती नहीं चलेगी दो हजार चौबिस में दो हजार उन्नीस से बड़ी जीत भारती अंता पार्टी की रूपर कई ऐसा तो नहीं है कि चौबिस को लेका आप ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे आपको याद होगा 2004 से पहले 2003 में बीजेपी तीरो राज्य जीती थी लेकिन 4 में अटल जी की सरकार चली गई थी क्या वो ओवर कॉन्फिडेंस तो नहीं दिख रहा क्यों कि मैं कई नेताओं को कई मंत्रियों को सुच चका हूँ कई ये ओवर कॉन्फिडेंस तो नहीं है कई भारी न पढ़ जाए 24 में हम हर चुनाव को बड़ी गंभीरता से लेते हैं लड़ते हैं जमीन पर मेहनत करते हैं और चुनकर आने के बाद किये वाइदों को पूरा करते हैं ये कोई अहंकार नहीं मैंने यही कहा कि 2024 की जीत और बड़ी हो सुनिशित करने वाली हो जनता क्योंकि डबल इंजन की सरकार चाती है इसलिए राज्यों में बना दी है अब केंदर में भी बनाएगी पिछली बार 2018 मिन पांच राज्यों में हम नहीं जीत पाए थे तो देश को और आगे बढ़ाकर जो दस्वे नंबर से पांच्वे नंबर की अर्थ विवस्ता बनाया जिन्होंने तेरा करोड गरीबों को गरीबी रेखा से बाहर निकालने का काम किया जिन्होंने गरीब कर लियान के लिए धेरों योजना चलाई फिर एक बार मोधी सरकार ज दिया है एक संदेश दिया है देखे जितना कीचड कॉंग्रेस ने जब जब उचाला उतना कमल खिला है मोधी जी पर जितने अपशब्द और जितने बान फैंके हैं मोधी जी उतने ही निकर कर आए जनता इसको सविकार नहीं करती कि उनके द्वारा चुने के नेता पर इत जनती की अब शब्द बोले तब तब जनता नहीं जबाब दिया मोधी जी को कुछ नहीं कहना पड़ा तो कॉंग्रेस जितना नीचे गिरेगी जितने घटिया शब्दों का उपयोग करेगी मोधी जी उतने ही निकर कर आएंगे कमल उतना ही खिलता जाएगा चरी अनुराग जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुनने के लिए और आपको बहुत बहुत शुक्त कामना है एक बार फिर से इस भवे जीत के लिए आप सुनने थे अनुराग ठाकर को बात कर रहे थे मैनेजिंग एडिटर अमीश देव का न्यूस एटीन और यहां रूकर एक शोटी से ब्रेक के लिए आगे कुछ और दिल्चस्प इंटर्व्यूज, खबरें और बात्शीत का सिलसला जारी रखेंगे अचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजे पी की बढ़त नज़र आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चोहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुद्रानपुर्स जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरन शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजे पी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा फैक्टर 36 गर की दुस बात है 36 गर में 54 सीटों पर बीजे पी की बढ़ात है प्रचंद बहुमत की ओ 36 गर में भी बीजे पी है बड़ा सीटापूर से मांत्रिया मजीद भगत हा रहे हैं कॉंडा गाउ से मोहन मरकाम हा रहे हैं देखे बड़े इस चेहरों ने जहां पर हार हासिल की है राजनन्द गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहासे दरम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंभी कापूर से जिपटी सीएं लेकिन पीछे चल रहे है बहुत बली कबग पाटन से सीएं घुपेश बग है जीत के ओर है ़ो रामपुर से नंकी राम कवर पीछे चल रहे हैं दुर्ग से ग्रामीर दुर्ग ग्रामीर से तामर्दोस्ताहू भी पीछे चल रहे हैं ये एक बड़े फैक्टर है जो आपके दिखा रहा है भगवा पर्चम और ये देखिए अट बच कर 3 मिनिट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजवा爸 पर फॉन अप्सकूर ही पहला रिजर्ट दखाया दस बड़ी बात हैं मद्ध प्रदेश उमद गला की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्ध प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बहुत नजर आ रही है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पीसी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बर काम हाने देखें बड़ेस चेहरों ने जहां पर हार हासिल की है राजनंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिल्हासर दरम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम टीए सिंग देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ इफेक्टर है जो आपके बेंट में एक बार फिर लह राया है भगवा पर्चम और यह देखिए यहां पर आ गए हैं प्रधार मंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स के जरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह राया है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहे दस बरी बात हैं मध्य परदेश मध्य गला की दस बरी बात हैं बुद्री से सिएम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मध्य मद्यप्रदेश अतीसगर राजिस्थान में बीजेपी की शानदार जीत पर पीम मोदी ने दिया संदेश कारिकरताओं को दीबधाई कहा जीत की हैट्रिक 24 की गैरंटी है MP में बीजेपी की प्रचंद जीत 122 सीटों पर लहराया परचम पीम नरेंद्र मोदी सीम शिवराज नरेंद्र सिंग्तों मराविश्वर शर्मा और कृष्णा गौर को पीम ने दिबधाई 36 गर में आगए सभी सीटों के नतीजे 54 सीटों पर जीती बीजेपी 35 पर सिमट गई कॉंग्रेस एक पर अन्य का कब्जा MP में बीजेपी को प्रचंड जीत कई मंत्रियों की हार हर्दा से कमल पठील समेट छेने गवाई सीट दतिया से नरोथम मिश्रा हारे 36 गर में कई दिगजों की हार देपिटी सीम्टिय सिंग देव समेट नो मंत्री चुना भारे दीपक बैज और तामरोधर्ज साहु ने भी गवाई सीट बीजेपी की तेन राजियों में बंपर बहुमत पर बोले केंद्रिय मंत्रे अनुराग ठाकुर पियम मोदी की अगवाई में प्रचंड जीत सबका साथ सबका विकास पर जनता को दिश्वास तेलंगना में भी बढ़ा बीजेपी का वोट शेयर MP में कॉंग्रेस से मानी अपनी हार PCC चेफ कमलनात का बयान कहा मतदाताओं का हर फैसला स्विकार बीजेपी को दी बढ़ाई चुनाव मतलब न्यूजेटीन बतगरना के दिन जरता के साथ साथ दिगजों ने भी न्यूजेटीन पर जताया भरोसा सियम शिवराज जुतरादित सिंधिया नरेंदर सिंग तो मरसहित कई नेताओं ने देखा न्यूजेटीन नमस्कार मैं हूँ आश्की स्त्रीपाठी आपके साथ और न्यूजेटीन मद्यप्रदेश अतीज गर पर लगातार आज दिन भर आपको हमने दिखाई चिनाव से जड़ी बड़ी खबरें और परिणाम तक क्या रहा और अब बता दे राइपूर से एक बड़ी खबर सीम भूपेश बगहेल राजभवन पहुचे और राजपाल को इस्तीफा सौपने के लिए पहुचे सीम भूपेश बगहेल और अब चुकि जिस तरह से उनके द्वारा इस्तीफा सौपा जाएगा तो नई सरकार के गठन के लिए यहां भूपेश बगहेल को पहले इस्तीफा देना होगा मुक्हे मंतरी के पद से इस्तीफा दे चुके भूपेश बगहल अब पूर्व मुक्हे मंतरी हो गए है पूर्व मुक्हे मंतरी जो है भूपेश बगहल हार के कारणों को लेकर उन्होंने कहा कि इसकी समिक्षा की जाएगी बैटक की जाएगी और उसमें हार के कारणों को लेकर समिक्षा की जाएगी तो उनसे ये भी पूछा गया कि क्या कारण जो है वो लगते है कि जिसे इस तरह से इस बुरी तरीके से जो है वो कॉंग्रेस हा इस पर मुक्यमंदी पुपेज बगिल ने कहा कि हार के कारणों की समक्षा होगी और उसके बाद ये तै होगा कि कारण क्या है अभी थोड़ी दर पहले मुक्यमंदी पहुंचे थे और अमूमन करीबन 10 मिनट ही वो बीतर रुके और सीधे राजबॉन गये और उनके साथ बाद उन्होंने जो है वो इस्तीफा सोपर बाहर आया और बस उन्होंने यही कहा कि हार की समिक्षा की जाएगी जी लेकिन अभी इस स्तीफे को लेकर अब जो चुकि जिस तरह से स्तीफा दिया गया नई सरकार के गठन की जो प्रक्रियाब उसमें थोड़ा समय लग सकता ह और इस बारे में मुख्यमंत्री से पूर मुख्यमंत्री हो चुके हैं भुपेश बगेल लेकिन अभी भी काफी काम बाकी है अफिशली एक तरह से कहें कि तमाम चीज़ें हो जाएंगी लेकिन अभी फिलाल अगर जब तक शपत गरन नहीं हो जाता है नहीं मुख्यमंत्री का तब तक तो रहेंगे लेकिन कोई काम बतार सीम नहीं कर पाएंगे दूसरी तरह पकर हम बात करें तो पूरे इस को लेकर यह जरूरी नहीं था कि वो आज आके तुरंत ही जो है वो इस्तिपास आपते लेकिन तूरंत जैसी नतीजे पूरे साफ हुए उसके बात से हो गया था कि साड़े छे बजे मुख्यमंत्री ने राजबहुन से समय मांगा था हाला कि राज़ेपाल जो है वो कहीं गय हुए थे और उपरास्टपती यहाँ पर आई हुए थे जी लेकिन मुझे लगता है कि जो नैतिक्ता के आधार पर या जिस तरह से जो कि भुपेश बगिल वो चेहरा थे जिस चेहरे पर विश्वास था भुपेश है तो भरोसा है यह नारा चला था तो मुझे लगता है कि जो रिजल्ट आया या जरता ने जो मैंडेट दिया उस जो है वो लगातार इस नारे पर थी भुपेश है तो भरोसा है लेकिन उसके बाद अचानक से कुछ समय पहले यह नारा बदला गया और यह कहा गया भरोसी की सरकार और इस पे जो है यह कहा गया कि कॉंग्रेस जो है अब कलेक्टिव रूप से जो है वो चुनाओ लड़ र जो है और इसको लेकर आज कुमारी शैजा से भी यह पूछा गया कि क्या एक बड़ी बज़े यह भी लग सकती है कि जिस चहरे को लेकर आप 4 सालों तक के 4,5 सालों तक के सत्ता में रहें और इसको लेकर 50% करते रहें और अचानक से आपने नारा भी बदला आपने जो है य लिए भी कहा जाने लगा शुरुआती तोर पे यह बयान आते थे की मुक्यमंती भूपेज बगेल का चेहरा है और यह कई बार सवाल भी किये गए तो जारतवा पे जो मुझूदां मुक्यमंती उसके चेहरे पर चुनाओ लड़ा जारा है तो मुख्यमंत्री वो ही होंगे लेकिन उसके बाद अचानल से कॉंग्रेस बयान बदलने लगी थी और संगटन से बयान आने लगे थी कि देखिए अभी तो संगटी तुरुप से चुनाव लड़ रहे हैं और उसके बाद में हाई कमान जो फैसला करेगा वो मुख्यमंत्री की जाएगी यह नहीं कहा जा सकता कि चेहरा फेल हुआ ही है कुमारी सेलजा का बयान था उनका कहना था कि कारणों की समिक्षा की जाएगी बतोर मुख्यमंत्री पुपेज बगेले युवाओं के लिए किसानों के लिए महिलाओं के लिए और राज्जी के लिए 36 गड़ की कला सनस्कृति के लिए बहुत काम किया लेकिन हार क्यों हुई कहां पर जो है वो कॉंगरेस का जो मैनेजमेंट है वो फेल हुआ क्या कारण है कि इतने सारे जो मंत्री है वो एक जो बड़े चेहरे हैं वो धरड़ा कर हार गए कोर कमीटी के लोग हार गए और एकदम से जो ह तो इसके कार्णों की समिक्षा की जाएगी यह कुमारी शहलजा ने कहां मुख्यमंदी ने सिफ यही कहां कि भई समिक्षा की जाएगी जनादेश हमें स्विकार है और इसको लेकर बैठा कोगी तो जाहरतों आप कारेंड जो है वो समझ में आएंगे कि बीजेपी का क्या जिवूत था या पिर जो को और गोज़िवी हो गयागा था या जो इंटरनल अ मुखर्णर को मिल रही थी कि कि मैजिक नंबर तक के जो पहुचाएगा वो इस बार भी जो कजमाफी की घोशना है वो है 500 रुपे में सिलेंडर की बात कही गई थी के जी टू पीजी फ्री एजूकेशन की बात कही गई थी और बाद में जो है ग्री लक्षमी योजना भी लांच की थी कॉंग्रेस में महत गोशना पत्र के बाद में इसकी घोशना की थी लक्षमी पूजा के दिन में महतारी बंदन योजना को लोकर जो प्राम भराय जा रहे थे और उसको देखते हुए कि क्या वो डैमेज कर रहा है इसी रिपोर्ट मिली थी कि वो डैमेज कर सकता है वही बातों पर आज से गडियावाद को लेकर आप आगे बढ़े थे कल्चर पे और सारी चीजों पे लेकिन उस पर भी सफलता नहीं मिल पाई देखिए और वो तो समिच्चर करने से पता चलेगा लेकिन अभी जना देश भार्टी जनता पार्टी की मिला है और मैं उनको बढ़ाई देता हूँ चले बहुत शुक्रिया मम्ता आपका इस पूरे मामले पर जानकारी देने के लिए और वक्त हो चला फटपर अंदाज में खबरों का जीट के जश्चर में डूबे बीजेपी कारी करता दिल्ली में बीजेपी मुक्यला में जम कर हुई आतिश भासी हुपाल में महिलाओं ने सियम शिवराज का किया भी वागल इल्ली के बीजेपी कारे ले पहुँचे पियम मुदी जनता को दिया जीत के लिए धन्यवाद कारी करताओं में दिखा घजब का उच्छा मुदी है तो मुम्किन है के लगे नारे पियम मुदी ने अपने संबुधन में परिवार बाद पर साधा निशाना का ब्रश्टाचार परिवार के खिलाफ वोट ये उन दलों नेताओं की कोच इतावनी है जो ब्रश्टाचारियों के साथ हैं और ब्रश्टाचारियों को कवच देते हैं उनके खिलाफ वोट पीम मोदी ने पार्टी की नीतियों को लेकर कहा बीजेपी सिर्फ नीतियां ही नहीं बनाती, डिलिवरी भी करती है, जन्हित और राश्रहित में काम करती है, जीवन बहतर करने की योजिना बनाती है इन चुनावों में धमक तक दूर तक जाएगी पियम मुदी ने कहा कि पूरी दुनिया में इसका संदेश जाएगा भारत विकास की राह पर अग्रिसर होगा मद्रदेश में मेरी बहुमत को लेकर पियम मुदी ने कहा MP में BJP का दो दशकों से शासन BJP और भी मजबूत हुई है मैं सभी का आभार जताता हूँ युवाओं को लेकर पियम मुदी ने कहा कि युवाओं में लगातार भरोसा बढ़ा है उसके आशाएं पूरी होंगी और उसके लिए काम किया जा सकता है युवाओं जानता है कि BJP ही उनके विश्वास पर खराउद लेगी जातिवाद को लेकर पियम ने कहा कि जातियों में बांटने की कूशिश की गए BJP की योजनाव कलाब सभी को मिला हर जाती के लोग जानते हैं कि ये चुनाव हर वर्ग का है वोड काउंटिंग के बाद BJP पार्लेमेंट वोड की वैठक राज्यों के लिए तै होंगे परियवेक्षकों के नाम तीन राज्यों के लिए भेजे जाएंगे परियवेक्षक, परियवेक्षकों की मौझूद्गी में तै होंगे उसीम के नाम चिनाव में कॉंग्रेस को मिली हार के बाद मुख्यमंत्री भूपेश बगेल साड़े छे बजे पोचे राजभवन डाज़ेपाल को सौपा इस्तीफा रथिसगर में सभी सीटों के नतीजे घोशित बीजेपी बनाएगी पूर्ण बहुमत की सरकार 54 सीटों पर बीजेपी ने लहराया पर्चम 35 सीटों पर सिंटी कॉंग्रेस अन्ने की खाते में इससे फेक इंदोर के सभी 9 सीटों पर भाज़पा का कब्जा कॉंग्रेस का सूपासाफ इंदोर एक से केलाश बिजेवर गी है 47,949 वोटों से जीते इंदोर 2 से रमिश मेंदोला 10,747 वोटों से जीते मद्धिप्देश, राज़सान और 36 गर के चुनाव परिणाम को लेकर पियम मोदी का माइक्रू बलागिंग साइट एक्सपर रियक्शन पियम ने कहा परिणाम बता रहे है कि भारत की जनता का भरोसा से फ़सिफ सुशासन और विकास की राज़नीती में है 36 गर के जनजातिय गरीब और किसान बहनों भाईयों ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी में अपना विश्वास रता कर भाज़पा को प्रशन पहुमत का अशिरवाद दिया इस विशाल जीत के लिए 36 गर की जनता का भार व्यक्तिक करता हूँ जे पेनड़ा ने मध्यप्रदेश में भाज़पा की अतियासिक जीत के लिए आदरणी प्रधान मंतरी जी की नीतियों भाज़पा की विचारधारा को जनता का समर्थन और इसको प्रणाम है बीजेपी की प्रचन जीत के लिए स्यम शिवराज को बधाई जेपी नड़ा ने किया आर्ज़पीट मध्यप्रदेश अतिसगर राज़स्तान के चुनाओ परिणाबों को रेकर आहुल गांधू ने लिखा मध्यप्रदेश अतिसगर राज़स्तान का जनादेश अहम विनम्रता पूर्वक स्थिकार करते हैं तेलंगाना के लोगों को मेरा बहुत धन्यवार अंबिकापुल से टियसिंग देवहारे 157 वोटों के अंतर से हारे टियसिंग देए कॉंग्रेस ने स्विकार की अपनी हाथ पूर्व स्यम कमलनाथ ने प्रेसवारता कर बीजेपी को दीव जीत की बढ़ाई कमर्नाथ के साथ कॉंग्रेस के दिगज निता भी रही मौझूद कमर्नाथ ने कहा कि ये MP की जनता का फैसला है जनता का फैसला हम स्वीकार करते है तेलंगाना में कॉंग्रेस बहुमत की ओर 119 स्वधान सबस सीटों पर कॉंग्रेस 63 पर आगे सियम शिवराज को जीत का पूरा भरोसा जीत पर फूल देकर डाडली बहनों का जिताया भाग बुधनी से जीते सियम शिवराज सिंग चौहान जनता का जिताया भाग सियम शिवराज सिंग चौहान ने नियूज 18 पर जिताया भरोसा मतदान और नतीजों को लेकर नियूज 18 पर जिताया भरोसा साथी केंद्रे मंत्री जोतरा देती सिंधिया नरेंदर सिंग तोमर भी रहे मौजूद जीत के जश्न में डूबे बीजेपी के कारे करता दिल्ली दफ्तर में जम कर हुई आतिश बासी भुपाल में रेल मंत्री अश्विनी वैशनर ने सियम शिवराज को खिलाई मिछाई पार्टन सीट से भुपेश बगहिल ने लहराया जीत का पर्चम बीजेपी से सांसत विजेबगहिल को भारी मतों से हराए अर्दा के मतगरना स्पल पॉलिच एकनिक कॉलेज के बाहर हंगामा पॉलेस ने किया हलका बल प्रयोग भीड नितर बितर करने के लिए भाजी दाथिया मतप्रदेश अच्छ गड़ में काउंटिंग जारी मतप्रदेश अच्छ गड़ में बीजेपी की जीत हुई उमीदवारों में खुशी की लहर बिलासपुर जिले के बिलहा विधान सबा सीट से भाजपा के धर्मडाल कौशिक जीते न्यूस 18 से बोले धर्मडाल कौशिक ये 36 गड़ की जनता की जीत है और यहां रुकेंगे एक छोड़ से ब्रेक के लिए खबरों का सलसल आगे भी जारी रहेगा जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगाबाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का अबजाब पन्ना से मंतरी ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा फैक्टर 36 गर की दुस बात है 36 गर में 54 सीटों पर बीजेपी की बढ़ात है प्रचंद बहुमत की ओ 36 गर में भी बीजेपी है बड़ा सीटापूर से मांत्रिया मजीद भगत हा रहे हैं कॉंडा गाउ से मोहन मरकाम हा रहे हैं देखे बड़े इस चेहरों ने इस राम पर हार हासिल की है राजनन्द गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहासर दर्म लाल कौशिक आगे है बिलकुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीए मुपेश बगेल आगे है जीत के ओर है रामपुर सेनन्की राम कवर पीछे चल रहे हैं दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से तामर्दों साहू भी पीछे चल रहा है, ये एक बड़े फैक्टर है, जो आपको दिखा रहा है, भगवा पर्चम और ये देखिए, यहाँ पर आ गए है, पधारमंसी मोदी हाथ लाते हुए, ग्राफिक से जरीए, ये दिखा र आया, वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया, और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित, बिलकुल लगाता कवरेट जारी है, जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता, सबसे पहले, आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुजहान दिखाय और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया, दस बड़ी बात हैं, मद्ध प्रदेश उमत गरना की दस बड़ी बात हैं, बुदरी से सीम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते, मद्ध प्रदेश में बीजे पी प्रचेंद बहुमत की ओर है, 166 सीट पर बीजे पी की बढ़त नजर आ रही है, बुदरी से सीम शिवरा सिंग चोहान जीते, दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासल की, बुदान पुर से जीती हैं, अर्चना चितनिस, ये मत गरना की बड़ी बाते, होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है, चिन्वारा से कम ज़्ज चुनाओं हा रहे हैं, ये एक बड़ा फेक्टर, ये एक बड़ा फेक्टर, च्छती गर की दोस बात है, च्छती गर में 54 सीटो पर BJP की बड़त है, प्रचन्द बहुमत की ओ, छत्थिवारा से मंचीद भगत हा रहे हैं, कोड़ा गाउं से, मोहन मरकाम हा रहें, बोले इस चेहरों ने आपर हार हासिल की है, राजनंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रामान सेंग को मिली है जीत, बिलहासर राम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिपटी सीम टीय सिंग्देव पीछे चल रहा है, बहुत बली कवर, पाटन से सीम भुपेश बगेर आगे हैं, जीत के ओर है वो, राम पुर से ननकी राम कवर पीछे चल रहे हैं, दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से तामर्दोस् हैं, जो आपके बेंट में एक बार फिर लह राया है, भगवा पर्चम, और यह देखिए, यहां पर आगए हैं, प्रधार मंसी मोदी हाथ लाते हुए, ग्राफिक से जरीए, यह दिखा रहा है, इस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह राया है, तो चुनाव मतलब न अगर कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित, बिलकुल लगाता कवरेट जारी है, जब तक कि आकरी नतीजा नहीं आ जाता, सबसे पहले, आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुजहान दिखाया, और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया, दस बड़ी बात हैं, मुद्री से एम शिवरा सिंग चोहान जीते है, दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासल की, बुरानपुर्स जीती हैं, अरचना चितनिस, ये मत गरना की बड़ी बाते, घुशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है, चिन्वारा से कमला जीत चुके हैं, बि ये एक बड़ा फैक्टर 36 गर की दुस बात हैं 36 गर में 54 सीटों पर बीजेपी की बढ़ात है प्लेचंद बहुमत की ओ 36 गर में भी बीजेपी है अपना सीटापूर से मंत्रिया मजीद भगत हा रहे हैं कोंडा गाउ से मोहन मरकाम हा रहे हैं देखे बड़े इस चेहरों ने जहां पर हार हासिल की है राजनन्द गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहासर दरम लाल कौशिक आगे है बिलकुल और अंभी एंपी में बीजेपी की बंपर जीत के बाद सियम शिवराद सिंग चोहान ने बीजेपी कारे करता हूं और प्रदेश की जनता को बढ़ाई दी उन्होंने कहा कि हम जिएंगे तो जनता के लिए मरेंगे तो जनता के लिए C.C.M. ने कहा कि इस बंपर जीत के लिए हम और दोगुने उत्सा के साथ अपकाम करने के लिए जनता के बीच जाएंगे जनता को अपने साड़े नो करोड जनता के परिवार को प्रणाम करता हूँ एक असाधारन और अभूपूर्व विजय उनके आसिरवात से भारती जनता पार्टी को मिली है प्रधान मंत्री स्रीमान नरेंद्र मोदी जी के प्रति अगाद विश्वास और अटल स्रिध्धा की ये विजय है ये विजय भारती जनता पार्टी की डेवल एंजिन की सरकार में जो काम किये है मद्ध प्रदेश को समर्द और विक्सित बनाने के लिए उस विकास की विजय है ये विजय है समाच के हर वर्गे के जो कल्यान के काम किये है गरीब कल्यान, किसान कल्यान, भांजे भांजेों के कल्यान के काम और माता बहनों के ससकती करन का जो अभियान चला जिसकी एक कड़ी थी लाडली बहना योजना ये उन कामों की जीत है ये अतल विश्वास है मद्ध प्रदेश की साड़े नो करोड जनता का भारती जनता पारिटी पर भारती जनता पारिटी के कारी करता हूं का अबी मैं हिर्दे से आभाग प्रकट करता हूं देव तुल्ले कारी करता हूं ने अनठक पर इस्रम किया ये उन कारी करता हूं की विजए है ये विजए गरीबों की विजए है किसानों की विजए है मौजवानों की विजए है माता और बहनों की विजए है भांजे भांजियों की विजय है प्रधान मंत्री जी के नित्रत में डवल एंजिन की सरकार ने चमतकार किया है मैं प्रधान मंत्री जी को भी प्रणाम करता हूँ हमारे अचूक रणनीतिकार स्रीमान अमित सहाजी के प्रति मैं अपना आभार प्रिकट करता हूँ उनकी रणनीती हमारे राष्टी अध्यक्ष मानी जेटी नड़ा जी का मार्ग दर्सन हमारे चुनाओं के प्रिभारी स्री भूपेंद्र यादव जी का परिस्रम और योजना और परिवार के मुखिया की तरह आदर्नी सिप्रिकास जी का प्यार और मार्ग दर्सन अस्पनी वैस्टनब जी का स्नेहपूर्ण समर्थन और इसके साथ साथ हमारा प्रदेश का नेत्रत्व हमारे सारे नेता हम सम मिल के चुनाओं लड़े हमारे प्रदेश अध्यक्ष वीडी सर्माजी हमारे संग्ठन महामंत्री हितानंद सर्मा जी के नित्रतु में भारती जन्ता पारिटी के कारिकरता जुटे रहे अगर सच्चे मन से जन्ता की सेवा करो तो सेवा असर करती है पूरा मद्ध प्रदेश जो हमारा परिवार है उसके भाई और बहनों ने अपना परिवार समझ के अपना समझ के क्योंकि नेता और जन्ता नहीं पूरा प्रदेश परिवार हो गया उन्होंने अदभुत प्यार दिया है मैं आभारी हूँ मेरी देवी तुलिब बहनों का हम जहां जाते थे उनका प्यार उमरता था मुस्नेह से आसिरवाद देती थी और नकेवल आसिरवाद देती थी भाबुख हो जाती थी और कहती थी भाईया अपन ही जीतेंगे मेरी बहनों अपन जीत गए भांजे भांजे भांजेयों का ऐसा प्रेम मिलता था मामा मामा कहके पकारते थे तो रॉम रॉम पुलकित हो जाता था ये उन भांजे और भांजेयों के प्रेम की विजए है मैं प्रदेश के समाज के सभी वर्गों के भाई और बहनों के प्रति आभार प्रकड करता हूं धन्यवाद देता हूं कई वार मुझे लगता भी कि धन्यवाद किसको दूँ क्यों कि सब तो अपने हैं लेकिन फिर भी धन्यवाद उन्होंने विश्वास बना के रखा भारती जन्ता पार्टी पर और हमारा संकल्प है कि जान भले ही चली जाए इस विश्वास को कभी तूटने नहीं देंगे जो प्रदेश के विकास का रोड मैट हमने बनाया है हम उस पर चलकर प्रदेश को विक्सित भी करेंगे समरिदे भी बनाएंगे और जो जो वचन दिये हैं वो सारे संकल्प पत्र में हमने जो संकल्प विक्त किये हैं एक-एक संकल्प पूरा होगा क्योंकि ये गारंटी भारती जन्ता पार्टी की मोदी जी की गारंटी है हम उसको हर हालत में पूड़ा करेंगे मेरे पिय बहनों और भाईयो किन सब्दों में मैं आभार प्रकट करूँ मैं तो विनम्रता पूरबा सभी को प्रणाम करता हूँ इस संकल्प के साथ कि जीएंगे तो आपके लिए और अगर कभी मरना पड़ा तो मरेंगे भी आपके लिए तो एक भाव पूर्ण धन्यवाद मुखे मंतर शिवरा सिंग जोहान का अपने ही चिर परजित अंदाज में एक चोटे से ब्रेक के लिए हम यार रुक रहे हैं खबरों का सलसला आगे भी जारे रहे हैं और हिप्टी बेंट में एक बार फिर लह राया है भगवा पर्चम और यह देखिए यहाँ पर आगए हैं पड़ार्मन सी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक से जरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह राया है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित बिलकुल लगाता कवरेट जारी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुज़ान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्धर प्रदेश उमदगणा की दस बड़ी बात हैं भुदरी से CM शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते मद्धर प्रदेश में BJP प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीख पर BJP की बनत नज़र आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की बुरानपुर से जीती है अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पीसी सी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का अबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद पृताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ बर काम हाने देखें बड़ेस चेहरों ने जहां पर हार हासिल की है राजनंद गाउ से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिल्हासर दरम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम टीए सिंग देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ इस फेक्टर है जो आपके देखा रहा है भगवा पर्चम और यह देखिए यहां पर आ गए हैं पढ़ार मंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक से जरीए यह दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह रहा है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहे दस बड़ी बात हैं मद्परदेश उमद्गर्ना की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीयम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते मद्परदेश में बीजेपी प्रचन्द बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बहँत नजर आ रही है बुद्री से सीम शिवरा सिंग चोहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की बुरानपुर से जीती है अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद पृताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा तो ने जहां पर हार हासिल की है राजनंद गाओं से लेकर बड़ा प्रजेपी की शांदार जीत पर पीम मोधी ने दिया संदेश कार्यकरताओं को दीगी बधाई कहा जीत की हैट्रेक 24 की है गैरंटी कॉंग्रेस की हार के बाद राजभवन पहुचे सियम भुपेश बगहिल राज़िपाल को सौपाइस तीफा बोले जनादेश किया स्विकार बीजेपी को दीबधाई 36 गर में आगए सब ही सीटों के नतीजे 54 सीटों पर बीजेपी की जीत 35 पर सिम्टी कॉंग्रेस एक पर अन्यनिकिया कप्जा MP में बीजेपी की प्रचंद जीत 162 सीटों पर लहराया परचम, सियम शिदराज, नरेंद्र सिंक्तुमर, रामेश्वर, शर्मा और कृष्णा गौर की हुई जीत MP में बीजेपी को प्रचंद जीत कई मंत्रियों की हार, अरदा से कमल पठील समेट 6 ने गवाई सीट, धतिया से हारे नरुत्त मिश्च्रा 36 गढ़ में कई दिगजों की हार, डेपिटी सीम्टिय सिंग डेव समेट 9 मंत्री हारे चिनाव, दीपक वैज और तामरधर्ज साहु ने भी कवाई सीट बीजेपी के तेन दार्जियों में बंपर बहुमत पर बूले, अनुराग, ठाकोर, पियेम मोदी की अगवाई में प्रचंद जीत, सबका साथ, सबका विकास पर, जनता को विश्वास, देलंगना में भी बढ़ा बीजेपी का वोट शेयर MP में कॉंग्रेस ने मानी अपनी हार, TCC चीफ कमलनाथ का बयान कहा, मतलताओं का हर फैसला है स्विकार बीजेपी को दीबढ़ाई चिनाव मतलाब News 18, मतगरना के दिन जनता के साथ साथ दिखके जोने, जताया News 18 पर भरोसा, सियम शिवराज, सिंधिया, नरेदर सीटोमर सहित, कही नेताओं ने दिखा चैनल नमस्कार, मैं हूँ आशी स्तरी पाठी, आपके साथ और महा संगराम 2023 में, 36 गड़ में बड़ा उलट फेर हुआ, बीजेपी ने यहां दमदार जीत हासिल की है बीजेपी की बड़ी जीत कॉंग्रिस का निकला दम 36 गड़ में खिला कमल 2018 में मिली हार का बतला बीजेपी ने पांच सालों के बाद 2023 में ले लिया जश्न मनाते कारे करताओं का जोश हाई है और हो भी क्यों ना, बीजेपी ने पूरे स्वैक के साथ 36 गड़ में सत्ता की चाबी हासिल की है राजनीती के ज्यादतर पंडितों ने इसे लेकर भले अनुमान नहीं लगाया था लेकिन बीजेपी के आला नेताओं को भरूसा था भरूसा नकेबल जीत का बलकी बड़ी जीत का जो मिली भी लगातार रोज आपसकुर्ट अपनी बात कह रहा था पिछले तीन चार दिनों से कि भारती जन्दापार्टी की इस पस्त बढ़त एक्दिट पूल के रुजान में ही चिपा हुआ है और वो आज सत्य साबित हुआ और मैं कहता भी था कि अंधेरा छटेगा सूरज निकलेगा और कमल खिलेगा तो कमल खिल चुका है चत्तिरगड में और मद्यपदेश में और राजिस्थान में बीज़पी के आला नेता भी जीत का जश्न मनाते नसर आए और जीत के लिए जनता का धन्यवाद किया साथ ही कहा कि कौंगरेश के कुशासन से जनता को मुक्ती मिली और कौंगरेश के कुशासन से चत्तिरगड की जनता चुटकाडा चाहती थी और इसलिए भारती जनता पार्टि पर भरोसा किया भारती जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए भारती जनता पार्टी को जिताने के लिए आम जनता को कारिकरताओं को मैं देश के प्रधानमंती नरेंज मोदी जी को अमिस साहा जी को और जगर प्रकास नडडा जी को ओम प्रकास माथूर जी को मनसुप मंडाविया जी को न प्रश्टाचार से मुक्ति, जिस प्रकार से राइपू सहर की जनता ने भाड़ की इन्ताफ आपरडी के पतीविष्वास व्यक्तिक किया, पांच साल राइपू सहर विकास के नाम पर तरस्था रहा, नाम जरूर विकास था लेकिन काम नहीं कर पाई, मुक्ख्यो मंत्री जी बीजेपी खेमे में जहां प्रचंट जीत को लेकर उत्सह है तो वहीं कॉंग्रिस खेमे में मायूसी चाई है बीजेपी की जीत पर रमन सिंग ने जनता का भार जताया जीत के लिए पिये मोदी को इसका शेय दिया हमारे साथ इस वक्त पूर मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग है हम उनसे बात करेंगे यह जो रुजान दिख रहा है आज और अभी तक का जो रुजान दिख रहा है उसमें भारती जनता बाल्डी के पक्स में आज शत्तित गड़ में जा रहा है पूरे के पूरे मद्दान वज़ा क्या समझा रही आपको क्योंकि आपको अंडरिस्टिमेट कर दिया गए वज़ा यही है कि जो भरस्ताचार किया भुपेज बखेल ने जो जूटे वादे किया उसने भुपेज बखेल ने उसके वज़े से जंदा की मन में भुपेज की चेहरे को बदलने की इक्षा थी और आज वो बदलने का काम किया क्या लग रहे डबल इंजन की सरकारियां बन जाएगा निश्चित रुप से जो रुजान अभी दिख रहा है पांच बज़े आते आते मैं आपको स्पस कहता हूँ यह रुजान पूरी तरीके से परिडाम में दिखेगा डॉक्टर रमन सिंग की भुमिका को किस तरीके से देखते हैं चर्चा हो गई यह कि सीम बनने जा रहे है डॉक्टर रमन की भुमिका पार्टी तैय करता है विधायक देल तैय करता है मैं एक समाने कार करता हूँ मैंने भी मेहनत किया मेरे हजजारों कार करता हूँ मेहनत किया मोदी जी का आशिरुवाद मिला मोदी जी के गैरंटी मिली इसकी वज़े से हम सरकार वाना इन सफल हुए जो भी निर्णाय होगा विधायक दलका उसका हम सब मिलके क्रियानमन करेंगे किंद्री नित्रा उसे चर्चा हो रही है अब फोन आ रहे होंगे लगाता बदाई दिया रहा है सबको मैंने बदाई दिया है कहते हैं इतिहास हर बार अपने आप को दोहराता है एक बार फिर यह करिश्मा हुआ है 36 गड़ में 90 में से 71 सीटों के साथ सरकार चलाने वाली कॉंग्रिस सत्ता से बेदखल हो गई और पिछले चाओं में महस बंदरा सीटों पर सिमट जाने वाली बीजेपी एक बार फिर सूबे की सत्ता पर काबिज हो गई मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी 36 गड़ में चला मोदी मैजिक मोदी मतलब विकास की गारंटी बनी मोदी मतलब जीत की गारंटी फेल हो गया भुपेश है तो भरोसा है सूबे की सत्ता पर बीजेपी का कमजा 36 गड़ की राजनीती ने एक बार फिर 180 डिग्रे का टर्न ले लिया है प्रदेश की जनता ने पिछली बार बीजेपी को सत्ता से बेदखल कर सिंगासन हसल करने वाली कॉंग्रस से सत्ता छीन ली है एक बार फिर 36 गड़ में बीजेपी सरकार ये करश्मा हुआ है देश के सबसे बड़े सियासी चेहरे यानी मोदी मैजिक की बदौलत ये संभव हुआ है बीजेपी के चाड़क के ग्रह मंतरी अमिट शाह जेपी नड़ा की कुशल रणीती से ये संभव हुआ है बीजेपी के उस मास्टर स्ट्रोक से जिसके तहट पार्टी ने अपने केंद्रिये मंत्रियो विधानसबा चुनाव के मैदान में उतार दिया 36 गड़ में चुनावी चोसर में एक-एक विधानसबा सीथ पर बीजेपी ने ऐसी गोटिया विछाई कि कॉंग्रस के बड़े-बड़े सुर्मा धराशाही हो गए 36 गड़ के राजनीतिक सत्रंच में बीजेपी के रणनीतिकार अमिट शाह की शेह पर मोधी ने कॉंग्रस को मात दिया जिसका आभाज प्रदेश बीजेपी को बखू भी है आज 36 गड़ के लिए अभुद्पूर दिन है और मैंने लगातार रोज आपसकुर्ट अपनी बात कह रहा था पिछले तीन-चार दिनों से कि भारती जन्दापार्टी की इस पस्त बढ़त एक्जिट पोल के रुजान में ही छिपा हुआ है और वो आज सत्य साबित हुआ और मैं कहता भी था कि अंधेरा छटेगा सूरज निकलेगा और कमल खिलेगा तो कमल खिल चुका है छत्यजगड में और मद्यपदेश में और आजिस्तान में आईए एक नजर उन मुद्दों पर डाल लेते हैं जो बीजेपी को एक बार फिर से सूबे की सत्ता दिलाने चा रही है सबसे पहले प्रत्याश्यों की घोश्रा 36 गड़ में बीजेपी ने 20 उम्मीदवारों की अपनी पहली लिस्ट उस वक्त जारी कर दी थी जब चुनाव के तारीक की घोशना हुई थी 36 गड़ में बीजेपी ने गुजरात विधानसभा चुनाव वाला फॉर्मूला अपनाया जिसकी तहर तमाम प्रदेशों की पार्टी के बड़े चेहरों को बहुत पहले मैदान में उतार दिया यूपी, बिहार, जार्खट, महाराश्र और गुजरात के रणनीती कारों को 20-20 दिन का टास्क देकर 36 गड़ के कोने-कोने में भेज दिया बीच-बीच में अमिच्शा और जेपी नड़ा इन सभी छेत्रे दिगजों से फीड़ बैग लेते रहे उसी के आधार पर पार्टी ने प्रदेश में अपने चेहरों और चुनावी मुद्दे तै किये 36 गड़ में बीजेपी की जीत का सबसे बड़ा मातारी बंदन योजना जिसके तहट पार्टी ने सक्ता में आने पर प्रदेश की हर विवाहित महिला को एक-एक हजार रुपई महीना देने का वादा किया इस तरह से बीजेपी ने प्रदेश की आधी आबादी पर अपनी मजबूत पकण पड़ाई उसके बाद पार्टी के कारेकरताओं ने जमीन पर उतर कर महतारी बंदन योजना के फॉर्म भरवाए हाला कि इसको लेकर विवार भी हुआ 31 सो रुपई प्रतिकुंटल धान खरीदी बीजेपी के लिए दूसरी सबसे कारगर रणनीती साबित हुई धान के समर्थन मूले पर खरीदी का वादा जिस धान खरीदी की मुद्दी को कॉंग्रेस अपना सबसे मस्बूत हतियार मान रही थी उसे बीजेपी ने हाईजैक कर लिया चुनावी घोष्णा पत्र में पार्टी ने 31 सो रुपए प्रतिकुंटल धान खरीदी का वादा किया हालकि कॉंग्रेस ने भी बाद में 32 सो रुपए कुंटल धान खरीदी का दाव खेला लेकिन इसे पार्टी भुना नहीं पाई बीजेपी ने प्रदेश के चुनाव में एक और जो बड़ा दाव खेला वो था मोदी का चेहरा पार्टी ने कोई मुख्यमंत्री प्रजेक्ट ना कर पियम मोदी को मैदान में उतार दिया मोदी की प्रदेश में ताबड तोड रेलिया और मोदी मतलब विकास की गैरेंटी ने बाज़ी पलट्टे में बड़ी भुमे कने भाई ये बीजेपी की चुनावी रणनीती पर मोदी का भरोसा ही था कि उन्होंने अपनी आखरी तीन चुनावी रेलियों में प्रदेश की जनता को शपत ग्रहन समारों में आने का नियोता दिया ब्रश्टा चार को लेकर कॉंग्रस परवार 36 गण में बीजेपी ने आकरमक तरीके से चुनाव प्रचार किया पार्टी के हर एक नेता ने भ्रश्टा चार और कानून विवस्था को लेकर सरकार को जम कर घेरा गाई, गोबर, गोठार, कोईला और CGPAC घोटाले जैसे मुद्दो को जम कर धुनाया इस तरह से पार्टी ने प्रदेश की महिलाओ, आदिवासी के साथ युवाओ को अपनी पाले बिखिया और इस तरह से चुनावी बाजी पलट दी फिर रिपोर्ट, म्यूजी टी मद्यप्रदेश, जनता के कई दिगजों को मद्यप्रदेश की जनता ने धूल चटाई तो कई दिगजों को विधान सवा बेजा और ये जो आज का पूरा दिन रहा इस बात का गवा है यहाँ बार रुकिंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए खबरों का सिलसला आगे भी लगातार जानी है हैं धुशक है जिए चे रहे हैं जिए और यहाँ यह दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चे में एक बार फिर लहराया है तो चुनाव मतलब News 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया और आखरी नतीजे तक ये मेगara कवरेड लगातार जानी रहेगी सुमित बिलकुल लगाता कवरेड जानी है जब तक कि आखरी नतीजा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुज़ान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दखाया दस बड़ी बात हैं मद्द प्रदेश उमद गाना की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते मद्द प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीम शिवरा सिंग चोहान जीते दिमनी से नरेंदर सिंग तोमा ने जीत हासल की बुरानपुर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मतगरना की बड़ी बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल PCC अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा फैक्टर 36 गर की दुस्ट बात है 36 गर में 54 सीटों पर बीजेपी की बढ़ात है प्रचंद बहुमत की ओ 36 गर में भी बीजेपी है बढ़ा सीटापूर से मंत्रिया मचीद भगत आ रहे हैं कॉंडा गाउं से मोहन मरकाम हा रहे हैं बड़े इस चेहरों ने इस राम पर हार हासल की है राजनन्द गाउं से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहां से धरम लाल कौशिक आ गे है बिलकुल और अंभी कापूर से जिपटी सीएम टीय सिंग्देव पीछे चल रहे है बहुत बली कबर पातन से सीएम भुपेश बगेर आगे हैं जीत के और है वो राम पूर से ननकी राम कबर पीछे चल रहे हैं दुर्ग से ग्रामीर, दुर्ग ग्रामीर से तामर्दोस्ताहू भी पीछे चल रहे हैं ये एक बड़े फैक्टर है जो आपको दिखा रहा है भगवा पर्चम और ये देखिए यहाँ बर आ गए है प्धारमंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स दर ये दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चम और फिर लहरा है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीज़ा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीज़े तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेगी सुमित बिलकुल लगाता कवरेट जारी है जब तक कि आखरी नतीज़ा नहीं आ जाता सबसे पहले आठ बच कर तीन मिनट पर हमने पहला रुज़ान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्ध परदेश उमद गला की दस बड़ी बात हैं बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्ध परदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीव पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते 36 गर्मी विदान सवाचनाव के नतीजे कॉंग्रेस के लिए किसी सदमे से कम नहीं रहा कॉंग्रेस के दिव टीजेपी सीएम टीए सिंग दिव के अलावा कई मंत्री भी चुनाभार गए बीजेपी दफ्तर में जश्न है खुशियां मनाई जा रही है कारिकरता उत्सा से लबरेज है लेकिन कॉंग्रेस खेमे में सन्नाटा है चतिसगर में बीजेपी की ऐसी आंधी चली कि कॉंग्रेस के कई दिगज पानी में गोते लगाते दिखे कॉंग्रेस अध्यक्ष दीपक बैज चितरकोर्ट सीट से हार गए है सांसद होने की बावजूत कॉंग्रेस ने उनको मैदान में उता रहा था कॉंग्रेस के पूर्व प्रदीश अध्यक्ष और मंत्री मोहन मरकाम भी हार गए मरकाम को बीजपी की लता उसेंडी ने मात दी सक्ति सीच से चरंदास महन को हार का सामना करना पड़ा मंत्री मोहम्मद अग्बर चुनाव में हार गए वही कवर्दा से बीजपी के विजए शर्मा ने जीत दर्ज की है मंत्री रविंद्र चुबे चुनाव हार गए मंत्री जैसिंग अगरवार, मंत्री ताम्र ध्वज साहू, शिव डहरिया, अमरजीत भगत और गुरू रूद्र को भी हार का सामना करना पड़ा है दिकजो की लिहाद से डैमेज ज्यादा कॉंग्रिस को हुआ है लेकिन अमिद्जोगी भी चुनाव हार गए है उन्होंने सियम भुपेश बग्हेल के खिलाफ पाटन से दावेदारी पेश की थी वहीं रेणू जोगी को भी हार का सामना करना पड़ा कुल मिलाकर भूपेश बगेल के नो मंत्रियों को हार का सामना करना पड़ा और इस लिहाद से कॉंग्रिस की ये बड़ी हार है और खबरे आगे भी जारी हैं वक्त एक बहुत चोटे से ब्रेक आए जन लोटते सबसे पहला रुचान न्यूज से टीन पर आपको देख़ी अफिक आपको देखे वहनों के लानले भाईया लीडिंग टैली में नजर में कि मदपदेश में रुचानों में बीजेपी को प्रचंद बहुमत सबसे बड़ा सर्प्राइज देरा है शक्तिस गड़ वहाँ पर भी कमाल हो गया है वहाँ पर भारतिये जनता पाटी में बड़त बड़ा दी है आप हम देख रहे कि एक तो 62 सीटे रुचानों में काफी बड़ा डिफरेंस है ये सबसे पहला नतीजा न्यूज अचीव पर अर्चना चितनिस ये मतगरना की बड़ी बाते होशंगाबाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमल लाज जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक बड़ा फैक्टर चटीस गर की दुस्ट बात हैं चटीस गर में चववन सीटों पर बीजेपी की है जीत बिलहां से दर्म लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीका पुर से जिप्टी सीम्टी सिंग्देव पीछे चल रहे हैं बहुत बड़ी कबर पाटन से सीम भुपेश बगेर आगे हैं जीत की ओर है वो राम पुर से नंकी राम कबर पीछे चल रहे हैं पार्मंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स के जरीए ये दिखा रहा है किस तरह से भगवा पर्चे में एक बार फिर लहरा है कि तो चुनाव मतलब न्यूज रेटीन और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बचकर तीन मिनिट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज पर हमने पहला रुज़ान दिखाया और सबसे पहले ही पहला रिजर्ट दिखाया दस बड़ी बात हैं मद्द परदेश उमद गला की दस बड़ी बात हैं बुदरी से सीम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मद्द परदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओ बाते होशंगा बात से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिग जीत चुनाओ हारे हैं ये एक बड़ा फैक्टर एक बड़ा फैक्टर चटीज गर की दुस्पात हैं च्छतीज गर में 54 सीटों पर बीजेपी की बढ़ध है प्रचंद बहुमत कि ओ चछतीज गर में भी बीजेपी हैं बढ़ना सीतापुर से मंत्रिया मचीद भगत आ रहे हैं कोंडा गाउं से मोहन मरकाम हा रहे हैं देखे बड़े इस चेहरों ने इस राम पर हार हासल की है राजनन्द गाउं से लेकिन डॉक्टर रमान सेंग को मिली है जीत बिलहां से धरम लाल कौशिक आ गे हैं बिल्कुल और अंबिकापुर से जिपटी SaskT синг데ो पीछे चल रहे हैं बहुत बड़ी कपर लहर आया है भगवा पर्चम और ये देखिए यहाँ बर आ गए है प्डारमंसी मोधी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स के जरीए ये दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लहर आया है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुजान और जैसे ही पहला नतीजा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीजे तक ये मेगा कवरेट लगातार जारी रहेग मतलब ना की दस बड़ी बात हैं बुदरी से सीएम शिवरा सिंग चोहान भारी मतों से जीते मधर प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीट पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुद्री से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की बुरानपुर से जीती है अर्चना चितनिस ये मतगर्ना की बड़ी बाते होशंगा बाद से सीता सरण शर्मा ने जीत हासिल की है चिन्वाला से कमला जीत चुके हैं बिल्कुल पी सीसी अध्रक्ष बैतूल जिले के सभी सीटों पर बीजेपी का कबजा पन्ना से मंत्री ब्रजेंद प्रताप सिंग भी जीत चुके हैं कॉंग्रेस के कई दिगज चुनाओ हा रहे हैं ये एक बड़ा फैक्टर ये एक काम हाने देखे बड़े इस चेहरों ने आपर हार हासिल की है राजरंद गाओ से लेकिन डॉक्टर रामान सेंग को मिली है जीत बिल्हासित राम लाल कौशिक आगे हैं बिल्कुल और अंबीकापुर से जिप्टी सीम्टी सिंग्देव पीछे चल रहा है बहुत बड़ी बड़ी करें जो और हिंटी बेंट में एक बार भी लह राया है भगवा पर्चम और यह देखिए यहां पर आ गए हैं प्डारमंसी मोदी हाथ लाते हुए ग्राफिक्स के जरीए यह दिखा रहा है कि इस तरह से भगवा पर्चम एक बार फिर लह राया है तो चुनाव मतलब न्यूज 18 और इसलिए हम आपको कह रहे हैं आट बच कर तीन मिनट पर हमने आपको दिखाया था पहला रुज़ान और जैसे ही पहला नतीज़ा सामने आया वो हमने आपको सबसे पहले दिखाया और आखरी नतीज़े तक ये मेगर कवरेट लगातार जा गरना की दस बड़ी बात हैं बुदरी से सीएम शिवरा सिंग चौहान भारी मतों से जीते मध्य प्रदेश में बीजेपी प्रचेंद बहुमत की ओर है 166 सीथ पर बीजेपी की बढ़त नजर आ रही है बुदरी से सीएम शिवरा सिंग चौहान जीते दिमनी से नरेंडर सिंग तोमा ने जीत हासिल की बुदान पूर से जीती हैं अर्चना चितनिस ये मत्गरना की बड़ी एक ही बंदा काफी है जिस तरीके से प्रचंड जनादेश मिला है खोड़ प्रधानमंतरी ने ये कहा कि उम्मीज से जादा समर्थन उन्ने मिला हाला कि उन्होंने ये साफ कर दिया था कि चार जाती वर्ग उनके लिए क्या है उसमें पहला था नारी शक्ति बिल्कुल और चौबीस की गारेंटी भी है और हमारे साथ भुपाल से हमारे सायोगी प्रशान्थ में जुड़ चुके हैं आप उन्हें देख पा रहे होंगे प्रशान्थ के साथ खास मेमान में जुड़ेंगे और प्रशान्थ ओवर टियू ना शुक्रिया पढ़ना तो महा संग्राम 2023 का परिणाम अब लगबग तस्वीर पूरी तरह से साफ है और ये परिणाम बताते हैं कि आखिर जन्था ने कहां और किसे समर्थन दिया है प्रशान्थ नरिंदर मोदी को आप सुन रहे थे नरिंदर मोदी ने भी वही बातें दो रहाएं कि कैसे उम्मीद से जादा समर्थन जनता का इन राजियों में मिला है जो तीन हिंदी बेल्ट जिन राजों काम जिक्र कर रहे थे राजस्तान मद्यप्रदेश 36 गर्ड वहाँ बंपर समर्थन बंपर वोटिंग बीजेपी के फिवर में हुई और आज उसके नतीजे भी आ गए हैं हम पहलों पर चर्चा करेंगे कि आखर इसके पीछे समीकरन क्या नजर आते हैं क्या फैक्टर नजर आते हैं अलागी बहुत सारी चर्चा हैं लगाता निउस एटीन पर चल रही हैं लेकिन कुछ और मेमान हमारे साथ इस वक्त मौझूद हैं उनसे तारुफ करा दें और चर्चा को बढ़ाएंगे आगे गुर्रेज शेक साथ हमारे साथ है प्रवक्ता बीजेपी बहुत स्वागत है गुर्रेज जी आपका निउस एकीन पर और शर्मन नगेले जी हमारे साथ इस चर्चा में मौझूद है आपका भी बहुत स्वागत है वरिश्ट पत्रिकार और ये भारतिय जी समाजबादी पार्टी के राष्ट्रिय प्रवक्ता हमारे साथ इस वक्त चर्चा में मौझूद है आपका भी बहुत स्वागत है तो विरान सभा के प्रांगन से हम ये फिर से खास चर्चा आपके लिए लेकर आएं गुर्रेज शेक साब जो बात शाद मेरे जहन में भी ये सवाल था और वही बात प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी भी कह रहे हैं कि उम्मीदों से बहुत जादा बहुत बड़ा बिल्कुल ऐसा ही होता है जब आप इवांदारी से काम करते हैं पूर्ण निष्ठा के साथ रहते हैं लोगों की तकलीफों को उनके समस्याओं को अपनी मान कर चलते हैं और यो ग्राड्स रूट्स लेवल हैं उससे जुड़े रहते हैं आप हवा में नहीं रहते हैं आप जमीनी बनके रहते हैं MP में बीजेपी की बंपर जीत के बाद सियम शिवराद सिंग चोहान ने बीजेपी कारे करता हूँ और प्रदेश की जनता को बधाई दी उन्होंने कहा कि हम जिएंगे तो जनता के लिए मरेंगे तो जनता के लिए C.C.M. ने कहा कि इस बंपर जीत के लिए हम और दोगुने उत्सा के साथ अपकाम करने के लिए जनता के बीच जाएंगे जनता को अपने साड़े नो करोड जनता के परिवार को प्रणाम करता हूँ एक असाधारन और अभूत पूर्व विजए उनके आसिरवात से भारती जनता पार्टी को मिली है प्रधान मंत्री स्रीमान नरेंद्र मोदी जी के प्रति अगाद विश्वास और अटल स्रिध्धा की ये विजए है ये विजए भारती जनता पार्टी की डवल एंजिन की सरकार ने जो काम किये है मधपदेश को समर्द और विक्सित बनाने के लिए उस विकास की विजए है ये विजए है समाच के हर वर्गे के जो कल्यान के काम किये है गरीब कल्यान, किसान कल्यान, भांजे भांजियों के कल्यान के काम और माता बहनों के ससकती करण का जो अभियान चला जिसकी एक कड़ी थी लाडली बहना योजना ये उन कामों की जीत है ये अटल विस्वास है मधपदेश की साड़े नो करोड जनता का भारती जनता पार्टी पर भारती जनता पार्टी के कारी करताओं का अबी मैं हिर्दे से आभाद प्रकट करता हूँ देव तुले कारी करताओं ने अनठक पर इस्रम किया ये उन कारी करताओं की विजए है ये विजए गरीबों की विजए है किसानों की विजए है नौजवानों की विजए है माता और बहनों की विजए है भांजे भांजियों की विजय है प्रधान मंत्री जी के नित्रत में डवल एंजिन की सरकार ने चमतकार किया है मैं प्रधान मंत्री जी को भी प्रणाम करता हूँ हमारे अचूक रणनीतिकार स्रीमान अमित सहाजी के प्रति मैं अपना आभार प्रिकट करता हूँ उनकी रणनीती हमारे रास्टी अध्यक्ष मानी जेपी नड़ा जी का मार्ग दर्संद हमारे चुनाओ के प्रिभारी सिरी भूपेंद्र मध्यप्रदेश शतीसगर राजस्तान में बीजेपी की शानदार जीत पर पियम मोदी ने दिया संदेश कार्यकरताओं को दीबधाई कहा जीत की हैट्रेक 24 की है गैरंटी कॉंग्रेस की हार के बाद राजभवन पहुंचे सियम भुपेश बगहिल राज़िपाल को सौपाइस तीफा बोले जनादेश किया स्विकार बीजेपी को दीबधाई 36 गर में आगए सब ही सीटों के नतीजे 54 सीटों पर बीजेपी की जीत 35 पर सिम्टी कॉंग्रेस एक पर अन्यनिकिया कप्जा MP में बीजेपी की प्रचंड जीत 162 सीटों पर लहराया परचम, सियम शिवराज, नरेंद्र सिंक्तुमर, रामेश्वर, शर्मा और कृष्णा गौर की हुई जीत MP में बीजेपी को प्रचंड जीत कई मंत्रियों की हार, अर्दा से कमल पठेल समेट 6 ने गवाई सीट, धतिया से हारे नरुत्त मिश्ट्रा 36 गढ़ में कई दिगजों की हार, डेपिटी सीम्टिय सिंग देव समेट 9 मंत्री हारे चिनाव, दीपक वैज और तामरधर्ज साहु ने भी कवाई सीट बीजेपी के तेन दार्जियों में बंपर बहुमत पर बूले, अनुराग ठाकोर, पीएम मोदी की अगवाई में प्रचंड जीत, सबका साथ, सबका विकास पर, जनता को विश्वास, देलंगना में भी बढ़ा बीजेपी का वोर्ट शेयर एमपी में कॉंग्रेस ने मानी अपनी हार, टी सी सी चीफ कमलनाथ का बयान कहा, मतलताओं का हर फैसला है स्विकार बीजेपी को दीबढ़ाई चिनाव मतलब न्यूज एटीन, मतगड़ना के दिन जनता के साथ साथ दिखके जोने, जताया न्यूज एटीन पर भरोसा, सियम शिवराज, सिंधिया, नरेदर सीन, तोमर सहित, कही नेताओं ने दिखा चैनल नमस्कार, मैं हूँ आशी इस्तरी पाठी, आपके साथ और महा संगराम 2023 में 36 गड़ में बड़ा उलट फेर हुआ, बीजेपी ने यहां दमदार जीत हासल की है बीजेपी की बड़ी जीत कॉंग्रिस का निकला दम चातीस गड़ में खिला कमल 2018 में मिली हार का बतला बीजेपी ने 5 सालों के बाद 2023 में ले लिया जश्न मनाते कारे करताओं का जोश हाई है और हो भी क्यों ना, बीजेपी ने पूरे स्वैक के साथ 36 गड़ में सत्ता की चाबिहा से लिए